तो चैप्टर वन के हमने शुरुआत की थी यह रहा इसका ओर्विव पांच टॉपिक थे कुल्विला केस में तो चैप्टर वन का नाम था हमारा इंट्रोडक्शन टू स्ट्राटेजिक मैनेजमेंट तो फटा फट से बेटा चैट में चले आओ और बाकी बच्चों को भी बता दो आपकी क्लास शुरू हो चुकी है तो चैप्टर के और वी में देखें बेटा सबसे पहला टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू स्ट्राटेजिक मैनेजमेंट पांच टॉपिक पड़े थे हमने मीनिंग और नीचर वो स्ट्राटेजिक मैनेजमेंट पहला पॉंसेप्ट वो स्ट्राटेजिक दूसरा स्ट्राटेजिक मैनेजमेंट तीसरा जिसके अंतरकत पड़ी हमने इंपॉर्टेंस और लिमिटेशन strategic intent चोथा strategic level पांचवा तीम प्रकार के strategic level थे corporate, business और functional जिसे हमने top, middle और low कहा था तो बिटा जी मिरे को ये कहते वे कोई भी बिटा अपती शेयोक्ती नहीं हो रही है कि आपको ये अच्छे से याद है तो जड़ा मुझे बता दे चैट बॉक्स में कि आपको याद है या नहीं है आना खुली आँखों से इसको याद कर लो introduction to strategic management chapter का नाम है meaning and nature of strategic management concept of strategy, strategic management importance limitation, strategic intent, strategic level 3 corporate business and functional याद है, याद है, याद है, बहुत अच्छी बात ठीक है फिर detail में अपने इनको discuss किया था, आपको पता होगा सबसे पहले meaning and nature को किया था, management के बारे में बात किये थी, functions के बारे में बात किये थी, उसके बाद concept of strategy में हमने strategy, game plan, long range, blueprint इसको discuss किया था, यह consciously or flexibly designed होती है, integrated framework पौजूत करती है, strategy is no substitute for sound, alert and responsible management, और नहीं, यह कभी perfect, flawless और optimal हो सकती है, और afternoon, good afternoon, अंजली कह रही है, हमारे को तो याद है, बहुत अच्छी बात है बटा, याद होना ही चाहिए, बत्रसर की class में है आप, उसके बाद तीन level हमने discuss किया थे, corporate, divisional, functional, top, middle and low, उसके बाद हमने discuss किया था, strategy partly proactive है, partly reactive है, partly proactive को मतलब होता है, planned strategy, सोच समझ के बनाई ही और reactive को मतलब होता है, situation के अनुसार, कुछ उसमें adoption किया जाए, तो हमें market uncertainty और market की position को देखते वे, कुछ portion को छोड़ना पड़ता है, जिसे abundant portion of the strategy कहते हैं, कुछ नई चीज़े अपना नहीं करती है, जिसको अपन reactive या adaptive strategy कहते हैं, तो pre-planned strategy का एक portion proactive प्लस adaptive मिल के actual strategy बनती है, जो के हमने डाइग्राम में भी दिखाया था, अना, एबंडन वाला फीचर छोड़ दो, proactive वाला portion A हो गया, और दूसरा portion हमारे पास में B हो गया, दोनों मिलके actual strategy बना रहे हैं, A, B, तो strategy हो गई, partly proactive, partly reactive, strategy deliberately बनाई जाती है, सोच समझ कर, और फिर situation के according लिए उसमें changes किये जाते हैं, तो इसको हम कह सकते हैं, it is a blend of two things, यह हम कह सकते हैं, it is a stitching of proactive and reactive plan, ठीक है, complexity और uncertainty को reduce करने के लिए, catch up all example हमने दिया था, फिर importance and limitation की बात वी थी, है ना, दो फोल्ड है, strategic management का purpose, पहला हमें competitive advantage create करनी है, और दूसरा company को successfully environment में होने वाले changes के अनुसार तयार करना है, उसके बाद हमने importance में बात की थी, benefits की, benefits क्या थे हमारे, पहला benefits था, यह आपको direction provide करता है, कि आप आगे कैसे बढ़ेंगे, दूसरा यह आपको proactive बनाता है, rather than reactive, यह ए आपको face for the future तयार करता है, आपका pathfinder बनता है, यह corporate defense mechanism तयार करता है, ताकि आप अपनी mistakes और pitfall को avoid कर सके, यह longevity of business जो है, वो बनाता है, ताकि dynamic environment में हम टिके रह सके, और साथ वा था, strategic management जो है, आपको core competence develop करता है, ताकि आपकी survival और growth हो सके, इसको आपने diagram के तोर पे भी दे all of you, उसके बाद हमने limitation discuss की थी, limitation चार थी हमारी, पहला environment highly complex और turbulent होता है, इसलिए उसको समझना मुश्किल होता है, दूसरी बात, strategic management एक time consuming process है, सब काम को करने में समय लगता है, और कई बार उतना समय नहीं होता है, कि मैं strategic management का उप्योप करते वे company के लिए कुछ better सोच सके है तीसरा है, strategic management complex process के साथ costly भी है, क्योंकि time consume करता है, तो पैसा तो लगे गई हमारा costly हो जाएगा है, उसके बाद चौथा, हमें कई बार अपने competitor के responses को समझने में दिक्कत आती है, कि वो कैसे respond करेगा, तो चार तरीकी की चीज़े हो गई, पहला हो गया, environment highly complex and turbulent, दूसरा time consuming process, तीसरा costly process और चौथा, हमें उसके, हमें उसके competitor के responses को समझने में दिक्कत होती है, तो इन शार limitations को हमने इस तरीके से देखा था, complex and turbulent, time consuming, costly and difficult to estimate competitor's response, ठीक है, उसके बाद हमने strategic intent में चार चीज़े discuss की थी, vision, long range, blueprint, mission, how to do it, goals and objective, open ended or close ended attribute, चार चीज़े हमने देखी देखी त इसके बारे में, तो strategic intent एक framework provide करता है, जो आपकी pre-determined direction के तहर चल के आपको result oriented चीज़ों को अचीव करने मदद करता है, intent की शुरुआत होती है, जब हम पहले vision बनाते है, फिर mission बनाते है, उसके बाद goals and objective अचीव किया करते है, vision एक blueprint है, जो company के future की तरफ आपको ले जाता ह है, यह हमेशा futuristic हुआ करता है, mission statement होता है, वो रस्ता बताओ, पात बताओ, जिससे चल कर हम अपने vision को प्राप्त करेंगे, it is the purpose of the firm, उसके बाद goals and objective थे, यह basis of the measurement है, यह end result है, जो हमें achieve करने होते हैं, यह time based भी हुआ करते है, strategic intent जो है, आपके purpose को बताया करता है, उसके बा है, उनके ideology, philosophy, working style, over a period of time जो उनने तौर तरीके डवलप किया, उन से आया करता है, जैसे पढ़ाते हमने example दिया था, walmart का value system है, कि वो customer orientation के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, हर चीछ customer को सोच के की जाती है, इसलिए customer first उनके लिए है, हमने बताया था, आपको Microsoft का value system है, कि व बच्चा हमारी class में पढ़ रहा है, इस subject में उसके 50 में से 40 प्लस आने की गुंजाईश बनानी है, और उसी इसाफ से हम बार बार cumulative revision भी करते हैं, और आपको चीज़े याद भी कराते चले जाते हैं, value system के बारे में हमने diagram भी समझा था, strategic intent से शुरुआत होती है, पहले vision मनत पर goals और objective बना करते हैं, यह value system का part है, vision को detail में discuss किया था, vision आपको illuminate करता है, आप कहां जा रहे हैं, क्या पता करेंगे, क्या प्राप्त करेंगे, या आपकी company की direction को set करता है, क्या आप कौन सा product, कौन सा customer, कौन सा market, कौन सी technology का उपयोग करने जा रहे हैं, जैसे henry food का vision था, हर अमेरिकी garage में कार आनी चाहिए, तो I, HDFC का vision है, world class Indian bank बनना, और यह बताता है, हम कहां कौन सी direction में जा रहे हैं, LIC का है largest insurance company बनना, Apple का है, उसके Tim Cook CEO द्वारा, हम believe करते हैं, कि हम दुनिया में सबसे best product technology के बना के देंगे, ऐसा CEO Tim Cook कहना Apple के बारे में, essential क्या है vision के बारे म पपनाना पड़ता है, यह हमें enthusiasm generate करे, और clearly illuminate करे direction को, यह चार चीजे essential element of strategic vision मानी जाती है, उसके बाद हमने mission discuss किया था, what business we are in, और हम क्या करना चाहते है, mission के बता जाता है, mission क्यों होना चाहिए, उसके हमने 7 reason बता है, unanimity और purpose को बताता है, basis और standard बताता है, for allocating resources, basis for motivating है, setting the general tone for organization climate है, focal point बनाया करता है, facilitate करता है, translation of objective and goal into work structure, organization का purpose, translate करता है, ठीक है, goals में, achievement के लिए, उसके बाद हमने HDFC का, और LIC का, और Apple का mission देखा था, mission statement, जो भी mission statement बनाया है, वो precise होना चाहिए, clear होना चाहिए, feasible होना चाहिए, distinctive होना चाहिए, motivating होना चाहिए, precise, clear, feasible, distinctive और motivating और आपकी special identity से जुड़ा होना चाहिए, और आपकी चीजों को satisfy करने वाला होना चाहिए, unique होना चाहिए, Peter Drucker और Theodore Levitt के शब्दों में, अगर हम बात करें, तो हमारा mission statement, किन सवालों के जवाब दे, कि हमारा ultimate purpose क्या है, हम क्या बनना चाहते हैं, किस प्रकार की goal चाहते हैं हम कौन से business में हैं, हम accurately क्या achieve करना चाहते हैं, हमारा purpose किन तरीके के customers को serve करना है, and so on, corporate जो mission होता है, वो आपकी growth ambition को बताता है, कि firm आने वाले समय में क्या achieve करना चाहते है, future में, Peter Drucker के शब्दों में, what business we are in, ये जो है, mission statement की definition को बताया करता है, उसके बाद हमने goals और objective की ब time frame achieve किये जाते हैं, इनके लिए हम लोग target time bound set कर दिया करते है, objective दस characteristic होती है, कौन सी, ये define करते है, organization का relationship with the environment, ये facilitate करते है, achievement to mission and purpose, ये provide करते है, basis for strategic decision making, provide करते है, standard for performance appraisal, concrete और specific होते है, time frame से बंदे होते है, measurable और controllable होते है, challenging होते है, correlate करते है एक दूसरे को, और within constraint काम करने म सक्षम होते हैं, उसके बाद हमने बताया था, mission statement short term होते है, 6 महीने से 1 साल तक, और long range होते है, 2 या 3 साल से लेके 5 साल तक, 7 अलगलग area में होते हैं, ये, long term या short term हो, 7 अलगलग area में होते है, profitability, productivity, public responsibility, P3, उसके बाद E square, employee development, employee relation, उसके बाद CT, competitive position, और technical leadership, उसके बाद हमने value system की बाद की थी, 5 common element है value system के, integrity, अखंडता, trust, विश्वास, accountability, जिम्मेदारी, humility, विनम्रता, innovation, नया कुछ करने की शमता, और diversity, अलगलग शेत्रों में काम करने की agility, उसके बाद हमने बाद की थी, COVID-19 pandemic में कैसे, organization ने अपने आपको परिवर्तित करते वे, अपने value system के आधार पर market में नए product and services देने की कोशिश की, तो value system में हमने देखा intent से शुरुआत होती है, पहले vision मनता है, mission मनता है, goals और objective बना करता है, यहां HDFC का हमने पढ़ा था, 5 अलग-अलग इसकी characteristic थी, excellence in operation, customer focus, product leadership, people and sustainability, intent और value के बीच में बात की थी, तो हमने कहा था value is more और wider than the intent, intent से प्रकार के strategic levels की बात की थी, generally management team प्रकार के level पर काम करता है, top level जिसे corporate level कहा जाता है, इस पे CEO या chairman मेठा करते है, इनका काम होता है company के long term vision बनाना, उसके vision and mission बनाना, फिर होता है mid level, जिसको हम कहते है business level, यहां पे हमारे general manager बैट था, इसका काम होता है company के goals and objective को set करना, उसके बाद होता है functional level जिसको low level कहते है, जैसे manager of HR, manager of R&D, manager of project system, manager of inventory, इसका काम होता है, worker से काम करा के result को achieve करना, पहले दो level पे general manager होते हैं, लेकिन role उनके अलग-अलग हुआ करते हैं, differ करते हैं, रूल में, तो तीन level का diagram भी हमने देखा था, top level पे head office होता है, जहां पे corporate level पे हम CEO, other senior executive और board और director को बैठा देखते हैं, middle level, business level होता है, यहां divisional manager या general manager बैठते हैं, और low level हमारा functional होता है, जहां पे functional manager बैठा करते हैं, finance, HR and so on, फिर हमने इन तीन level को detail में discuss किया था, corporate top level, जो की company के CEO और group chairman दोरा चलाया जाता है, यह company की overall strategy, different product and services को लेके बनाया करते हैं, हमने example दिया था, मुकेश अम्मानी जी का, और alliance की पूरे group companies के लिए मिलके बनाएंगे corporate level strategy, group chairman है अगर अतन टाटा, टाटा group of companies के तो वो मिलके ब corporate level strategy, उसके तहित individual business के लिए बनेगी हमारी business level strategy, जैसे टाटा मोटर के लिए अलग business strategy होगी, तनिश जोयलरी के लिए अलग होगी, और टाटा memorial hospitals के लिए अलग होगी, उसके तहित हमारे पास functional level strategy होगी, जो individual department के होगी, जैसे manager of sales, manager of purchase, manager of accounting, manager of HR, manager of research and development, वो अलग अलग काम कर रहेंगे, तो यह था हमारा chapter number one, हम पढ़ रहे हैं chapter number two को, जिसका नाम है, जिसका नाम है strategic analysis external environment, जिसके अंदर छे topic हमने discuss करने है, सबसे पहले strategic analysis को, फिर strategy and business environment को, फिर understanding product and industry को, फिर industry environmental analysis को, आज हम discuss करेंगे, market और customer को और फिर discuss करेंगे competitive strategy, आज last के दो topic discuss होने है, जैसा कि हम आपको बता चुके है, दुनिया में कोई भी business vacuum में काम नहीं करता है, हर एक business एक environment में काम करता है, environment हम effect होते हैं, environment हम पे effect डालता है, environment दो प्रकार के है, internal और external, internal organization के अंदर बना होता है, अपने employees कितने है, finance क position क्या, organization का तरीका क्या है, work culture क्या है, यह internal है, यह हमारे नियंत्रण में, external में, immediate periphery के बाहर, micro होता है, और उसके beyond macro होता है, micro फिर कुछ अद्धा controllable है, macro विल्कुल controllable नहीं है, जिसमें government policy, economic condition, population, जिसको demographic कहते है, social economy condition, और political, legal environment, global environment, जैसी चीज़े आया करती है, formulation जब किया ताकि हम एक अच्छी strategy बना सकें, यह हमने discuss किया था, दो important factor होते है, situation consideration में, industry and competitive condition, और organization के अपनी strength and weakness, और market की opportunity और threat, strategic analysis एक continuous process है, जो बिना limitation के नहीं है, दो major limitation है, इसमें पहली, इसमें बहुत सारे options हमें तो उपलफ दो जाते हैं, लेकिन कौन सा best option है, यह नहीं बताया जा करता है, और यह time consuming process है, एक strategic analysis का diagram हमारे सामने था, जिसमें हमने देखाता है, external and internal analysis करते हैं, हम approachability threat का अध्यन करते हैं, और strength and weakness का करते हैं, तीन issues थे, strategy एक period of time में develop होती है, balance बनाना पढ़ता है, external and internal factor के बीच में, और risk का ध्यान रखना पढ़ता है, फिर हमने उसको समझने के लिए, एक procedural go through देखाता है, strategic analysis का, external analysis करते हैं, चार चीज़ों का ध्यान रखना पढ़ता है, customer, competitor, market और environment, internal में दो चीज़े हैं, performance और determinant, इससे हमें मिलती है, opportunity threat, strength, weakness और strategy identification करके, strategy में काम करना, कोई भी strategy हमेशा balance scorecard अप्रोच से बनती है, जहां management अपनी internal strength and weakness को देखती है resources के availability देखती है, और environment के opportunity threat को देखते में strategy का निर्मान करती है, हमारी जो strategy बनाई जाती है, वो हमें कई मायनों में मदद करती है, हमें opportunity और threat का अध्यन करके, कैसे go through करना इसमें मदद करती है, direction for growth देती है, continuous learning में help करती है, image build करने मदद करती है, competition को meet out करने मदद करती है, और यह सब कुछ हम different level of management के साथ मिलकर करते हैं, फिर हमने दो प्रकार के environment micro और macro को discuss किया था, जो की micro में खास्तोर से जो related to small immediate periphery होते हैं, specific direct और regularly impact करते हैं, उन से बना होता है, जैसे employees, existing customer, finance कैसे raise करते हैं, firm के supplier, firm कैसे operate होती है, direct competition कि इन से, ऐसे factor आ जाते हैं, macro में broader आ जा ग्लू कन जाज के शब्दों में यह factor outside the firm है, यह opportunity provide करते हैं, फिर हमने इनी factors को discuss किया था, demographic, social, cultural, political, legal, और उसके बाद हमने external macro environment में pestle analysis का discussion किया था, जो पहले pestle चार शब्दों से बना था, political, economical, social, technological, अब उसमें दो चीज़ा और जुड़ गई है, EL, E का मतलब है यहाँ प इन शेफ factors को हमने macro में analysis करते वे discuss किया था, जिसकी एक table भी हमने देखी थी different factors उसमें कैसे काम करते हैं, मैं hope करता हूँ यह सब आप घर पे पढ़ रहे होंगे और अपने हाथ से notes भी बना रहे होंगे, इसके बाद हमने पढ़ा था internationalization of business, business जब अपने देश में saturate हो जाता हैं, तो फिर हम internationalization of business करते हैं, जिसमें हम economies of scale के लिए large production को किया करते हैं, characteristic हमने पढ़ी थी global business की तीन होती हैं, यह conglormate है multiple unit का, link by common ownership, multiple unit common pool से resources को draw करते हैं, common strategy से deal होती है यह, उसके बाद हमने पढ़ा था इसमें कि strategy बनाते वे, global strategy बनाते वे, international strategy बनाते वे हमें कई चीज में रखना पड़ता है, जैसे evaluate करनी पड़ती है, global opportunity और threat को, firm के global commercial operations को, global business objective को, और साथ में distinct तरीके से कैसे हम अपने company को बता पाएं, दुनिया में, उसके बारे में, company यह ग्लोबल क्यों होती हैं, इसके कई reason बताये गए थे, पहला, first and foremost था, need to grow, बढ़ना चाहते हम, इसरा rapid shrinking of time and distance, तीसरा था domestic markets saturate हो गया है, चौता था cheaper और reliable source हमें बाहर मिल रहा है, पांच महां overseas plant लगा के हम high transportation cost को गटाते हैं, export करना चाहते हैं, organizations के तौर पे, rise of service sector भी growth को बढ़ावा देता है, internationalization में, global company बनाने में, collapse होना, trade barriers का, WTO का, get समझोते के तैद, और strategic alliance का form होन जैसे bricks, quad and so on, उसके बाद हमने बताया था, external environment को, तीन level पर देखा जाता है, multinational, regional और country, multinational environment का मतलब होता है, identify करना, anticipate करना, monitoring करना, global environment को बड़े scale, regional का मतलब होता है, जैसे हम बात करें, अपने area की, northern India, southern India, eastern India, उन critical factor को देखेंगे, country specific का मतलब, पूरे देश को देखेंगे तो सबसे छोटा होता है, यहाँ पर regional, उससे बड़ा होता है country, और सबसे बड़ा होता है multinational, यह international environment जो होता है, यह inherent part है हमारे किसी भी strategic management का global company के, उसके बाद हमने देखे थे product and industry के बारे में, कि दुनिया में हर business product बेजता है, product हो सकता है, service हो सकता है, यह tangible हो सकता है, physical terms में हो सकते हैं and so on, कुछ characteristic है, product जो है, यह तो tangible, intangible होंगे, product का एक price होगा, उसके quantity पे price decide किया जाएगा, product के कुछ feature होगे, जो customer को satisfy करने मदद करते है, product जो है, वो हमारे business का मुख्या अधार है, pivotal है, और product की useful life होती है, जतना पैसा हम पे करते हैं, उसके तहत हमें करता है, उसके बाद हमने product life cycle का एक और graph दीखा था, यह sales का time के साथ में graph है, जिसकी चार stages होती है, introduction, growth, maturity and decline, introduction and growth stage पे हम expansion and growth की strategy follow करते हैं, जबकि maturity पे हम stability and decline पे हम लोग combination strategy harvesting या retention की follow करते हैं, यह S shape करो माना जाता है, यह MCQ में exam में पूछा जाता है, फिर हमने value chain को discuss किया इसमें पांच primary activity होती है, और चार supporting activity होती है, primary activity है, inbound logistic, raw material से संबंदित, operation, production से संबंदित, outbound logistic, finish good से संबंदित, marketing and sales, कैसे customer तक अपनी बात को पहुचाए जाए, और service मता, after sales and service, चार supporting है हमारी, procurement करे हम manpower का, finance का, machine का, material का, technology, नहीं विक्सित करे हम लोग, human resource manage करे हम लो और firm का infrastructure ऐसा बनाए कि लोग अमारे पाद लगातार बैठे रहे हैं और काम करें, इसको हमने value chain analysis में discuss किया था, मैं hope करता हूँ, आपको ये कल का lecture हमारा याद होगा, जिसमें 9 activities को यहाँ पर discuss किया था, उसके बाद Michael Potter का 5 force model आता है, जो competitive environment को समझने का सबसे बढ़िया तरी जैसे जीओ के आने से पूरा टेलिकॉम बदल गया, दूसरा, bargaining power buyer जैसे टाटा अनिलम्बानी और टाटा ने और अनिलम्बानी रिलाइंस कम्मिनिकेशन ने CDM हैंडसेट के लिए Qualcomm पे royalty घटाने के लिए प्रेशर डाला, बायर्स का कॉलाबरेशन, क्योंकि भारत में ये CDM हैंडसेट बना, यूज करते थे, सिटी मोबाइल के लिए, उसके बाद हमने देखा सब्स्टिटूट परड़क्ट, जैसे पेट्रोल डीजल के सामने इस समय, electronic vehicle सब्स्टिटूट है, हो सकता है, ये किसी दिन main बन जाए, पेट्रोल डीजल या कोई alternate fuel इसका करते हैं, जैसे उपे, oil and petroleum exporting countries, ये क्या करते है, demand and supply के gap को बनाते हुए, per barrel, rate जो है अपनी तरफ से fix कर देते हैं, कभी घटा देते हैं, कभी बढ़ा देते हैं, पांच में फेक्टर है, rivalry among the existing firm, Pepsi or Coke, हमने example से आपको समझाया था, इन पांचों का collectively अध्यन करने के बाद हम द discuss कर लिया था, मैं hope करता हूँ, यहां तक सब आपको समझ में आ गया होगा, और कोई तरीके की दिक्कत है, तो हमें बताएं, उसके बाद हम discuss कर रहे थे, market attractive होता है, unattractive होता है, ये absolute चीज नहीं है, attractiveness is relative, जो आज unattractive लग रहा है, कल attractive लग सकता है, financially हमें, या market के तौर पे तो ये absolute terms में नहीं है, तो मैं hope करता हूँ, आपका revision भी हो गया होगा, और आपको चीजे भी समझ में आ गही होगी, तो अब मुझे बताएं, any problem up to this, वरना चलते हैं आज इससे आगे, और finish करते हैं इस chapter को, और फिर कल, हम कोशिश करेंगे कि आपके साथ बैठ कर, हम MCQ, इ उसके बाद chapter number 4, और अंत में chapter number 5, तो कुल बिला के 25 से 30 क्लासों में हमारा भी पूरा course होने जा रहा है, हम रोज classes को live लिया करते हैं, और इनी को हम upload करके आपको backup के तोर पे recorded board में upload कराते हैं, बहुत जल्दी हम शाम की classes शुरू करने जा रहे हैं live, 6.30 के आज पास इस classes को, तो notification के लिए आप तयार हैं, बाकी आप हमारे पास में हमेशा ही contact करने के लिए स्वतंत्र हैं, आपको हमने अपने number बता रहा है WhatsApp का, जिस पर हमारी team आप से बात करती रहेगी, और मैं बहुत जल्दी आपका एक zoom session भी प्लान करने वाला हूँ, अब दो chapter होने वाले हैं, त तो मैं जानना चाहूँगा आपको कैसा लग रहा है, टाकि उसके अनुसार हम आगे की बाकी बाते कर सकें, और अब तक आपके पास notes भी पहुंच रहे होंगे, हमारे जो हमने printed books आप तक भीजी हैं, अपने अपने books की उपलब्दता होने पर हमें कम से कम WhatsApp पे हमारे WhatsApp नमब आगे बढ़ें, ओके तो आज देखते हैं इस portion को, an assessment that industry is fundamentally attractive typically suggest that current industry participant employed strategy calculated will strengthen their position, कोई भी industry मुझे अट्रेक्टिव कब लग सकती है, जब वो मेरे लिए profitable हो, जब वो मुझे कमा के दे रही हो, वरना वो मुझे unattractive ही लगेगी, ठीके न, आपने देखा होगा, हम वो बिजनस करना पसंद करते हैं, अगर हम कई सारे बिजनस कर रहे हैं, तो हम वो बिजनस करना पसंद करेंगे, जिसमें लगातार हमें नफा होता रहे, फायदा होता रहे, धाटे के लिए हम कोई बिजनस लगातार करने नहीं चाहेंगे, किसी में फायदा हो रहा है, कि से में गाटा और गाटा लगातार चला जा रहा है तो हम गाटे वाले बिजनस को बंद कर देंगे पोट्फूल एनालिसिस भी यही कहता है कि आपकी चीज अट्राक्टिव फिनांशली ना हो तो इसे नहीं करना चाहिए तो यह चीज रिलेक्टिव टर्म्स में की जाती है फिर पैसे डालने दे पहले सोचेगा तो फिर हम क्या करेंगे नयास अपने से कुछ करने की बजाए हम मार्केट में जो अलड़ी सकस्फुल फर्म्स है जो प्रॉफिट कमा रही है उनको अपने में मिलाने की कोशिश करेंगे अगर प्राइस ठीक है ओवर दे लॉंगर टर्म स्ट्रॉंग कंपनी में कंसिडर डाइवर्सिफिकेशन इन्टो और अट्रेक्टिव बिजने और जो स्ट्रॉंग कंपनिया थी उन्होंने डाइवर्सिफाई करना पसंद किया तो यह लगातार चलता रहता है मार्केट में हमारी फिनेंशल अट्रेक्टिवनेस फाइदे की स्ट्थी लगातार बदलती रहती है यह हमेशा एक जैसी नहीं रहती है आईए इसी से संबंदित एक कंसर्ट को और पढ़ते हैं जिसका नाम है एक्सपीरियंस कर्व को कई लोग सिमिलर जो है नेचर में लर्निंग कर्व के नाम से भी जानते हैं मतलब efficiency increases as experience is gained by the worker through repetitive productive work कोई भी व्यक्ति जब लगातार एक जैसा काम करता रहता है करत करत अभ्यास आदमी perfect बनी जाता है शुरू में हो सकता है वो perfect नहीं हो लेकिन करत करत अभ्यास क्या हो जाता है perfect बन जाता है तो experience करो का बड़ा फायदा होता है अब मैं अपनी बात करो मुझे याद आता है जब मैं अपने engineering college में अपने mca के junior students को पढ़ा रहा था तो मेरी पहली class थी engineering college के बच्चों की mca के तो बड़ा court tie लगा के ऐसे सर्दी के माहौल में गया था और घर से करीब करीब दो डाई गंटे का lecture तयार करके गया था और मैंने का आज तो बस फोड़ी डालेंगे लेकन आप विश्वास करें 15 मिनिट में उस जमाने में तो ऐसे digital होते ही नहीं थे काम है ने मैं बात कर र बात करता था मतलब मैं senior होके degree ले ली थी वह और मेरे junior थे तो मुझे पंदरा मिनिट ही लगे वो जितना पढ़के आया था काम खतम हो गया अगला सूखने लगा और आज की परस्तिती में अगर हम बात करें 33 साल निकल गया 34 वा शुरू हो चुका है तो आज हम धारा असर अपने जोदपुर शेर में 50,000 सिक समाज के सिंधी समाज के पंजाबी समाज के परिवारों के जनरल सेकरेटरी हैं तो politically भी बड़ी एक्टिव है कोई भी सरकार बने हमें उनके आवशक्ता तो होती ही है उनको भी हमारी उतनी ही आवशक्ता होती है और इस समय तो जैस हमारी वह इसमें आप देख रहे हैं MLA बनके चाचुके हैं हम मेर अपनी खुद की जिता के लाया करते हैं और इवन सांसद महोद है तो हमारे जोदपुर से आते हैं जो केंदर में जल शक्ति मंत्री भी है गजंदर सिंगी शिखावत परमित्र हैं और युनिवर्सिटी के हम फोन करते हैं तो पहले ही बार में उनका फोन पिक होता है चाहे मैं केंदरी मंत्री जी जल शक्ति मंत्री जी गजंदर सिंग जी को फोन करूं तो यह क्या दर्शात है कि आज हमें कोई भी काम करने के लिए किसी कृता मुह देखने के आवशक्ता निक पड़ता लेकिन क् 33-35 साल education sector में, social life में धार्मिक संगठनों में party के लिए काम करते वे इतना समय हो गया है कि अब बत्रसर की वो इस्ति है कि अगर सरकार बन रही है तो सरकार में भी कुछ विधायक जिनके साथ मैं रोद उठता बैठता हूँ वो आज जो है हमारे राज्तान की विधान सबके मतलब कम से कम पांच नाम तो मैं गिनास सकता हूँ जिनके साथ मेरा उठना बैठना है तो आप सोचें 200 लोगों के हमारी विधान सबके हैं पांच जो MLA है जिनके साथ आपके बत्रसर का उठना बैठना है क्या ये डीवन से हो गया बिल्कुल नहीं इसके लिए मुझे भी एक experience कर लर्निंग कर लेना पड़ा तो आप समझे नहीं था क्योंकि लंबा चोड़ा अनुभव तो और आज की तारीक में बात करें तो सबसे दुनिया के लोग प्रिय नेता मोदी जी ऐसे कैसे बने उनको कोई प्रीवेश अनुभाव तुन नहीं था 2002 में अचानकि उनको संगटन से लाके अटिल बेरी वास पही ने जो है वो मुक्य मंत्री बना दिया गुजरात का कोई prior experience नहीं था लेकिन करत करत अभ्यास 12-13 साल उन्होंने जो है वो समाला गुजरात को और अब समाल रहे हैं वो देश को तो जो उनको experience हुआ है उसका फायदा आज देश को मिल रहा है तो हम यह कह रहे है experience करने के बाद में आप ज़्यादा लाबदायक हो जाये करते हैं क्योंकि आप आपको पता होता है कहां मैं cost को बचा सकता हूँ कहां problem होने को बचा सकता हूँ तो जब आपके बाद experience होता है unit cost decline करती है क्योंकि आप वो तरीके खोज लेते हो कि मैं पैसा कैसे बचा सकता हूँ firm accurate experience in terms of cumulative volume of production ठीक है we learn as we grow जैसे हम काम करते जाते हैं वैसे हम सीखते जाते हैं हम यह नहीं कह रहे हैं कि जब आप काम कर रहे होते तो आप से गलतियां नहीं होंगी गलतियां होंगी आप सीखोगे मेरे शब्दों में अगर मैं बात करूँ तो मेरे लिए इस शब्द कि इस शब्द का यह अब्रिवेशन है मेरे लिए इसका मतलब है first attempt in learning मतलब मैंने यह काम पहली बार किया और मैं इससे कुछ सीखा तीक है मैं हमेशा का करता हूं दूद के फटने से वही लोग परेशान हुआ करते हैं जिनको उससे पनीर या मावा बनाना नहीं आया करता है अरो दूद फट गया दूद फट गया नुकसान हो गया कोई नुकसान नहीं हुआ आज मज़ा आ गया है आज घर पे बैट बनावा मावा खाएंगे आज घर पे बनेवी पनीर खाएंगे आपने देखा हो गया यह बड़े-बड़े मिठाई की दुकान वाले हो रोग तो आपको क्या चिंता होने लगी है आगर आपके घर पे दूद फट गया है तो कोई बात नहीं प्रभू की इच्छा है आज आप दूद की बजाएं इससे पनीर या मावे का सेवन करें इसलिए हर चीज को एक अवसर के तौर पे लेना चाहिए और बत्रसर ने तो अपने जि चले और अगर आपकी चीज हो गई बहुत बढ़ी है नहीं हुई तो इससे जो एक्सपीरेंस मिला के यह करने से सफलता नहीं मिलती अगली बार इसको दोहराएंगे और कोशिश करेंगे कि यह गलतियां हमसे नहीं दोहराएंगे बात नहीं समझ में तो यह बैने पिट है ह काम करने का तरीका प्रड़क्की री डिजाइन और राकी सबुषीज़ एक्सपीरेंस कर्ब के कुछ फीचर नहीं होते है पहला फीचर क्या होता है बिजनस और्गनायजसेशन ग्रो करती है तो हमारा एकस्पीरेंस भी ग्रों करता है तो जैसे बतरा सर क्यात है और अब 34 साल शुरू हो गया बत्रासर के experience का 68 attempt के experience के साथ है अब मुझे बताओ ये चीछ जो बत्रासर के पास है इसको कोई मुझसे चीन सकता है क्या या कोई मेरे बराबर immediately आ सकता है क्या कि कल को कोई पढ़की से ने पढ़ाना शुरू कर दिया या जैसे कोई पहले FM का teacher था औ उसने का हो हो यह तो मेरा subject हो के FM SM अब SMB में पढ़ाऊंगा तो आप खुद बताओ जिसने SM कभी नहीं पढ़ाया और जिसने SM लगातार पढ़ाया है दोनों के पढ़ाई के तरीके में फरक होगा कि नहीं होगा एक नया नया MBBS डॉक्टर बनके अभी आया है और एक दशक से दशकों से मेडिकल सेवाएं दे रहा है क्या दोनों डॉक्टर बराबर हो जाएंगे क्या एक नया नया जो FM पढ़के SM पढ़ाना शुरू है नया MBBS डॉक्टर है क्या वो एक पुराने सीमियर डॉक्टर के बराबर सुईधाएं दे पाएगा आपको क्या उसे पता है कि किस पेपर में किस तरीके से चीज़े आती है उसके लिए तो केवल पैसा कमाने का जलिया हो सकता है कि चूंकि मेरा FM का कॉर्स बिखता है तो बच्चा जो है वो भ्रहम में आके या मेरी मार्केटिंग स्किल के तहत SM भी ले लेगा मुर से और हो सकता है कुछ बच्चे ले भी ले उसमें कोई बुराई नहीं है लेकिन क्या उसका फाइदा स्टूडेंट को मिलेगा नहीं मिलेगा क्योंकि SM में एक्सपर्टीज चाहिए जो लर्निंग करव का एडवांटेज है जो केस सिनारियो को डिल करने का तरीका है पेपर सेटर एक्जामेनर की तरह बताने क जिन्दगी में घटित होते हैं उनसे चीज़ें तुरंट समझ में आती है तो इसलिए मैं कहा हूँ इफ यू आर नॉट नॉट टेकिंग क्लासेस फ्रॉम हेर दैन यू आर मिसिंग सो मैने तिंग्स क्योंकि वह चीज़ें आपको कोई और शायद ही दे पाएगा वह लर्न पर वह ओफर कर रहे हैं हम टिक नहीं पाएंगे अच्छा लार्द और सक्सेस्फुल ऑपरेशन जो होते हैं वह हमारे और्गनाइजेशन के एक्सपिरेंस कर्व से आता है जो सफलतम कंपनियों को आप देखेंगे भी न तो उनके सफलता के पीछे उनका कहीं न कहीं एक्स देखो पहले इतनी थी पहले मेरा प्रड़क्शन था पीवन तो मेरी कॉस्ट थी सीवन ज्यादा थी फिर मेरा प्रड़क्शन बढ़के हो गया पीटू प्रड़क्शन में बहुत ज्यादा हो गया तो मेरी कॉस्ट घटके हो गई सीटू तो पीवन इस ग्रेटर देन करता है पर यूनिट कॉस्ट हमारी कम होती चली जाती है चलिए तो नेक्स टॉपिक पर बात करते हैं आज हमने बात कर ली अठ्रेक्टिवनेस और अन्ट्रेक्टिवनेस की और साथ पर बात कर ली experience करों की नेक्स टॉपिक है हमारा value creation अब मुझे बताओ value creation का का मतलब क्या होता है वैल्यू क्रियेशन का मतलब होता है कस्तमर के मन में आपके प्रड़क्ट और सर्विसेस को ले के एक ऐसी बात घर बठाओ कि उनको लगे कि इस प्राइस में यह चीज मिल रही है शायद ही हमें कोई दे पाएगा हमें value for money मिल रहा है जो हम पैसा दे रहे हैं शायद उससे भी जादा सुविधा है उससे भी जादा अच्छे प्रड़क्त अच्छे फीचर्स हमें इसमें मिल रहे हैं आप जैसे आपको पता होगा पारले जी किसी जमाने में बड़ा भी दिया करता था पैकेट हमें फिर मार्केट में competition हुआ तो एक रुपए के भी वो ले के है लेकिन क्या उसने rapper में कोई कमी की सेम टाइप कर विस्किट की मातरा कम कर दी लोगों के एक रुपए में भी चार बिस्किट मिलते थे सुबह चाह साथ में उसको खा लेते थे तो उनका दिन बन जाता था बताओ अब यह क्या केलाएगा value for money केलाएगा ना अपने को तो सुबह गए एक रुपए के 4 बिस्किट ले लिए अपने चाहे ले लिए अपने 10 रुपए की station पे और चाहर बिस्किट लगा के सुबह का नाश्ता कर दीए अपने स्विसस्ता नाश्ता क्या बनेगा और हम घर पे भी अपने आधी रहे में सुबह चाय बिस्किट के साथ नाश्टा करने के तो बताओ पारले कंपनी ने अपने प्रड़क्ट इस तरीके का परिवर्तन करके लोगों को क्या दिया है वैले फॉर मनी और इससे एक नया ग्रहक वर्क भी तैयार कर दिया जो ट्रैवल करता था सुबह सुबह अपने घर पे नहीं होता था उनको भी नाश्टे के लिए पारले जी की जरुत है तो हमने छोटे पैकेट्स में को निकाल दिया इसी तरीके मैं बात करूं हमारी क्लास आपको अभी तक 2500 रुपीज पर बहुत जल्दी हम हजार का आकड़ा चूने जा रहे हैं शायद आज अभी थोड़े देर में मुझे टीम यह खुशकबरी दे देगी तो आप हमारे स्टिटस पर भी देख लेंगे हम एक हजार स्टूडेंट को 2500 रुपीज पर यह क्लास जो है वो दे चुके हैं जो भारत भर में बच्चे हम से पढ़ रहे हैं और हम फिर इसकी प्राइस को अब नॉर्मल प्राइस 5000 पर ले जाएंगे लेकिन अभी जो प्राइस पर आपको चीज मिल रही है क्या आपको हमार वर्चिल टेस्ट आपका शुरू करने जा रहा है यूनिट वाई और इसके साथ साथ एक्जाम के दिनों में MTP, RTP और प्रिवेस एर कुश्चन के साथ मैरतन सेशन भी आएंगे अब इतने प्रेसे में इतनी सारी चीज़े कौन देता है बताओ क्या कहलाएगा यह हजार का आकड़ा वस चूने ही वाले हैं कभी भी यह खुशकवरी हमारे पास में आ सकती है टीम मुझे बता देगी तो इसी क्लास में नहीं करतेंगे वरना आप हमारे स्टेटस को रोज देखा ही करते हैं तो हमारे स्टेटस को चाए WhatsApp पे हो चाए आप Facebook पे हो उसे देख पाएंगे कि हमने हजार के आकड़े को छू लिया है तो कॉंसेप्ट और वाल्यू क्रियेशन वाज इंट्रियूस प्राइमरली फॉर प्रोवाइडिंग प्रॉड़क्स एंड सर्विसे तो दे कस्तमर विद मोर वर्थ मतलब वैल्यू क्रियेशन का कंसर्ट सीधा-सीधा कस्तमर को ज़्यादा वर्थ देने से वैल्यू इज मैजर्ड वै प्रोड़क्ट फीचर्स कि आपको क्या-क्या प्रोड़क्ट में मिल रहे हैं क्वालिटी उसकी कैसी है उपलब दता कैसी है डियूरबिलिटी कब तक चलेगा वह परफॉर्मस उसकी कैसी है और कस्तमर उस से ज्यादा की सुष है अगरम उन्नें Sumerate तो उसी अपन कहते हैं वैल्यू क्रियेशन वैल्यू क्रियेशन का मतलब जो जितना पैसामने चार्ज किया उससे ज्यादा अपने उनको सुविधाएं दे दी जैसे कई बार बच्चे कहा करते हैं हमारी क्लासेज में सर एक ही दिल है कितनी बार जीतोगे लॉट्स ऑफ लव वन थाउजन टाइम टैन थाउजन टाइम लव ये उनके मन से जो उदभा उदगार निकल रहे हैं उनका कारण यही है कि उनको लगता है इतना एक्सपीरियंस और इतनी कम कॉस्ट में हमें उपलब्द हो रहा है कलरफुल नोट्स मिल रहे हैं जिनको पढ से रखे हैं उसके पीछे के सिनारिय उसके पीछे डिस्क्रिप्शन है और खूब सारे प्रैक्टिस के लिए बहुत सारी चीजा और करवा ही जाएंगे आने वाले टाइम में तो इन सब चीजों को देखते वे आपके मन से ऐसे उदगार निकलते हैं इस पैसे में इस से और ये पैन बनाते हैं इसकी बनाने की कॉस्ट है हमारी 1000 रुपीज करो में ये पैन बनता है यह कॉस्ट है मेरी और मैं ऐसे बेच रहा हूँ 15 100 रुपे में ठीक है तो firm का margin कितना हो गया है 500 रुपए 500 रुपए का मेरा margin है ठीक है अब ये पैन्जों में 1500 रुपए में दे रहा हूं लोग इसके लिए मुझे 2000 रुपए भी देने के लिए तयार है मतलब मिल नहीं रहा है वो कहते है 1500 नहीं 2000 में भी कोई दे देगा तो मैं देने के लि खरीदना चाहते हैं तो overall profitable band कितना हो गया हमारा 1000 रुपए का band हो गया हमारा 1000 रुपए का margin पे अपन माल को निकाल सकते है 500 से 1000 के बीच में वैरी कर सकता है बात आई के सब को समझ में कि मेरे इस pen का price 1000 रुपए मैं इसको market में 1500 रुपए में बेच रहा हूं तो मेरा margin 500 पहले हमको दे दो तो हम 500 रुपए का surplus इसके उपर मान के चलते हैं कि 1500 के दो अजार में बेचें तो हमारा overall profitable pricing band 1000 रुपए का बन गया जो की 2000-1000 से बन रहा है बात आई कैं सब को समझ में क्लियर है के नहीं है बताओ पताईए बताईए बताईए आर यू गेटिंग में पॉइंट और नॉट किया इस एक्जामपल से आपको बात समझ में आ रही है जड़ा चैट बाक्स में मुझे बताएं कि अ see none कोई दिक्ट नहीं है आगे बढ़ते हैं तो हम क्या कह सकते हैं- value creation के बारे में- we can say that the value creation is an activity or performance by the firm to create value that increases the worth of the goods and services business process or even the whole business तो क्या करती है, value creation जो है, अपने आप में एक activity है, या एक performance है, जो की company की value को increase करती है, लोगों की नजरों में, बात आई के सब को समझ में, तो ultimately this concept gives business a competitive advantage, हम दूसरों से आगे हैं, industry में, और हमें above average return मिल लेंगे, इससे हमें above average return मिलेंगे, अब जो ये competitive advantage आपको मिल रही है, उससे आपको मिलेगी superior profitability, जिसके पास market में दूसरों से हो competitive advantage, उससे आपको मिलेगी superior profitability, और ये profitability depend करती है, तीन factors के उपर, कौन से तीन factors, value customer places on the company product, पहला, क्या value customer लगा रहा है आपकी, ठीक है, क्या value लगा रहा है आपकी वो, 2000 रुपे, क्या price है, 1500 रुपे, क्या cost है, 500 रुपे, या 1000 रुपे मानो, 1000 की मेरी cost है, 1500 रुपे की मेरी price है, और 2000 रुपे की मान, लोग value मान रहे हैं, मतलब, 1000 में मुझे घर में पढ़ रही है, 15 सुर में बेच रहा हूँ, लेकिन लोग कहता है, यह चीछ, 15 सुरी 2000 में भी खरीदने जैसी है, तो लोगों के मन में, मेरी price से ज़्यादा value है, कि जिस price में में दे रहा हूँ, लोगों को लगता है, इससे तो ज़्यादा क्या मिल सकता है, इसकी value इससे ज़्यादा है, मार्केट में कई जगा आप जाया करते हैं, और कहीं अपने को खाने पीने को बढ़ी आसा stall, या सड़क के किनारे कुछ मिल जाया करता है, मौनिंग आर में नाश्टे के लिए ना दिल्ली में चले जाओ, या कई किसी शेर में चले जाओ, सुबह नाश्टे के लिए कई तरीकी चीज़े मिल जाती है, छोले बटोरे मिल जाते हैं, छोले बुल्चे मिल जाते हैं, या कोई और तरीकी की चीज़ मिल जाती है, और वो price ले रहा होता है, 80 रुपे, 100 रुपे, खार के आप हाँ चाट लेते हो, तो आप क्या कहते हो, अरे यारी अगर 1200 रुपे मिल रहा होता ना, तो भी मैं लेना पसंद करता, मतलब उसकी value बढ़ गी, उसने जो price आप से ली, वो कम थी, उसकी cost उससे भी कम है, लेकिन आप उसको ज़्यादा valuable मानते हो, क्योंकि उसने जो feature आपको दिये, उसने जो attribute आपको दिये, उसने जो खुशी आपको दी, उसने जो experience आपको दिया, उससे आपको लगता है कि इसकी value जो offer की जारी है, उससे ज़्यादा है, और ऐसा ही हाल, आपको हमारी classes का भी मिलेगा, जितना आपने पेकिया, उससे ज़्यादा हम अपनी तरफ से आपको देने की कोशिश, हर बार हर exam में करने की कोशिश करते हैं, और अभी आप देखना, जन्वरी में जब result आई जाएंगे, आपके C intermediate के, देखना कितने सारे बच्चे हमारे old course में, यह ससम का subject बहुत bumper नंबरों से pass करेंगे, बकाय दे, उन student के साथ में, एक छोटा सा, हम लोग जो है, लाई उनके साथ में, जूम पर जुड़के, और आपको भी बुलाएंगे उसमें, दे वैल्यू कस्टमर प्लेसे ऑन दे प्रड़क्ट रिफलेक्ट दे यूटिलिटी, जो कस्टमर वैल्यू प्रड़क्ट के उपर लगा रहा है, वो उसकी यूटिलिटी को बताता है, जो उसकी परफॉर्मेंस डिजाइन या पॉइंट ऑफ सेल या आफ्र सेल सर्विस सपोर्ट से हमें मिला करती है, मतलब जैसे बत्रा सरका साथ केवल एक्जाम तक नहीं, एक्जाम के बाद भी है, एक्जाम तक तो हम साथ हैं, लेकिन एक्जाम के बाद भी बच्चे हम से जुड़े रहते हैं guidance के लिए, तो चार्टर अकाउंटेंस की कॉर्स में guidance भी बड़ी जरूरी होती है, motivation बड़ा जरूरी होता है, तो जब तक आप चार्टर नहीं बन जाते है, तब तक भी और एक रहते हैं, उनके लिए उपलफ्द रहते हैं उन्ने गौइड Wales को मिला कर करती है और उन्हें सटिस्वाई करता है कि हाँ कोई एक सीनियर हमारे साथ है कि जब मदद पढ़ने पर या मदद का हाथ बढ़ाने पर अगर हम मांगेंगे तो बत्रा सर हमेशा अवेलेबल होंगे और ऐसी इस्तिती में हमें मदद मिल पाएगी अभी कुछ दिन पुराणी बात बता रहा हूं मैं एक बच्ची का फोन आया मेरे पास में के सर मैं आपसे पड़ी वी हूं और आपकी एक हल्प चाहिए मैंने का बोलो बेटा बोले मेरा भाई घर से चला गया है आप उसके फोन को सर्वेलांस पे लगा के मुझे बताईये का है मैं बेटा एक काम मैं बिना पॉलिक पुलिस की परमीशन के नहीं कर पाऊंगा क्योंकि यह इंडियन टेलिफोन एक्ट में किसी प्राइवेट पार्टी को बिना पुलिस परमीशन के या करना जो है वो एक तरीके से अपराद माना जाता है तो मैंने का आप पुलिस में जाएं वहां कम्प्लेन लिखा हैं वहां काम नहीं होता है तो उस जगे में आपकी मदद कर सकता हूँ पुलिस से बात करके और मुझे वापस फोन आया के सरव मने पुलिस ठाने में हूँ यह थोड़ा सा आना कानी कर रहे हैं तो मैंने वहां पे जो रापने ड़्छान बात की उन्हें इन ए जो है डी आई जी है Mr. Kapoor वो मेरे बहुत अच्छे कहना चाहिए मिलने वालों में है तो जुरुत पढ़ने पर उनका भी हम इस्तिमाल कर लिया करते हैं ऐसे किसी तरीके की प्राब्लम और कामों को करने के लिए तो आपके बत्रा सर अपने आप में बड़े रिसोर्स पुल और इंफ्लूएंचल है जुरुत पढ़ने पर वो बच्चों की जहां एक सई तरीके की हेल्प होती है उसमें हेल्प कर सकते हैं ऐसा नहीं गर के जगड़ों में बत्रा सर को खीज लो है न सर की इसको निप्टा दो गोगा मेडी की तरह ऐसा नहीं करते बत्रा सकती है कहां कहीं आपकी प्रॉब्लम हो गई है तो वहां आपकी हैल्प कर सकते हैं लेकिन वो एक एथिकल होनी चाहिए तरीके का काम जहां आपको किसी प्रॉब्लम सो निकालना हो सकता है वरना दो लोगों के बीच में क्या चल रहा है उसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है चलिए आगे बढ़ते हैं पर Companies are ultimately aiming to achieve sustainable competitive advantage which enables them to succeed in the long run Michael Potter ने किया कहा कि company can generate competitive advantage in two different ways या तो आप अपने product में इतना अंतर ले आओ कोई आप जैसा ना बने तो ऐसा बन गया Apple इतना अलग कर दिया है कि आप कोई Apple जैसा बना नहीं पाता है और दूसरा या तो आप सबसे सस्ते आजाओ Price advantage कर लो तो वो हो गया Chinese Chinese ने कहा कि हर माल सस्ता कर दिया है उन जैसा कोई हो नहीं पाता है तो या तो आप Apple American जैसे बन जाओ कि आप जैसा कोई बना नहीं सके या आप सबसे सस्ते बन जाओ Chinese की तरह है कि कोई आप जीता सस्ता दे नहीं सके इन दो बेसेस पर याप सर्वाइब कर सकते हो मार्केट में इसके लावा कोई तीसर तरीका बचता नहीं है ठीक है बड़े मार्केट भी यह बड़े मार्केट के छोटे मार्केट के लेक और होता है जिसको अपन फोकस मार्केटिंग या फोकस भी कहा करते है नीश भी कहा करते है वो एक अलग तरीका है जिसको चप्टर नंबर चार में अपन डिसकस करेंगे तो according to potter, potter के accordingly differentiation का मतलब होता है वो capability जो consumer को superior और special value प्रोवाइड करती है special feature प्रोवाइड करती है special value प्रोवाइड करती है differentiation के तहर जो कोई और नहीं दे सकता तो differentiation जो होती है वो higher price चार्ज करती है अपने product and services की और उसके profit भी higher होते है higher price होता है और higher profits होते है यह जो उपर वाला differentiation का तरीका हमने बताया है या cost advantage का तरीका बताया है हमने यह different organization के लिए अलगलत तरीके से काम किया करता है potter कहते हैं हमारी value chain जितनी अच्छी होगी हमारे functions और हमारे काम उतने ही अच्छी होगे तो कुल मिला के जो आपने पीछे value chain पढ़ा था जिसमें पांच primary और चार supporting activity थी value chain analysis provides the excellent tool value chain analysis पांच primary चार supporting वाला examine the origin of competitive advantage आपको है या नहीं है two different statistical important group activities namely primary activity पांच supporting activity चार can help to comprehend the potential resources के हम कितना दूसरों से आगे है इट इस बेसिकली दे वैल्यू कस्टमर वांट टू पे मैंदब 1500 की चीज़ को 2000 भी पे करना चाहता है over and above the price 2000 रुपय पे कर रहा है वो मुझे जबकि price है मेरा केवल 1500 रुपय over and above मुझे ज़्यादा देना चाहता है वो जैसे कई बार अपन किसी होटल रेस्टोरेंट में वेटर की सर्विसे से खुश होके over and above टिप दे के आ जाया करते हैं वो एक कल्चर की तरह टिप नहीं देना बत्रसर उनमें से नहीं है मुझे सर्विसे पसंद नहीं आती हैं तो मैं जाके बिल्कुल विरोध दर्ज कराके आता हूं काउंटर पे आज आपकी सर्विसे गटिया थी और जोड़ से बोलता हूं ताकि सब लोग सुनें परपस यह होता है कि अगली बार जब मैं आऊं तो मैं वोकल आदमी उत्रण बोल दूँगा अगली बार वो अपने मैं आने रेस्टोरेंट खुला था बहुत पुरणी बात कर रहा हूं आज से 18-20 साल पहले ऑन दरॉक्स करके मैं अपने कुछ मित्रों के साथ में वहां गया था और आपको मालूम है होटल रेस्टोरेंट वाले अकसर ऐसा किया करते हैं आपको भी सागा कर रहा हूं आपको मैं भी चेक करता हूं तो उस दिन जो बना था उसको मैंने चेक या लगे मुझे पे नहीं करना था पर मेरी आदत है तो आन दरॉक्स पर बैट है वह सारे बिल को मने चेक किया मालूम बढ़ा कुछ चीज हमने मंगा ही नहीं जोड दिया वेटर को बुलाया और मैने जिए आइटमी नहीं मंगा है हमने जोड कैसी दिये तुमने अब वो एक दूसरी की शकले देखे क्योंकि उनको लगता था चल जाएगा कोई देखता नहीं होगा हाना कई वार ऐसा होता है वाइफरंट गर्फरंट जाते हैं या कोई ऐसा फीमेल मित्र के साथ जाया करता है तब सब को सुना ना है कि सब सावदा ना जाये उसके बाद कोई तुम्हरकत नहीं करो और विश्वास करो कि उसके बाद वैसे सीधे वे उसके बाद मेरे कई बार जाना हुआ हुआ मेरे जाते ही दो लोग तो attentive हो जाया करते थे सेवा में मेरे के सर के सेवा में कमी नहीं रहेंगे क्योंकि आज में बड़ा vocal है तुरंद बोल दिया करता है और उसके बाद मेरे साथ कभी इनों ने दिक्कत नहीं की अब दूसरे लोग जो समझदार नहीं रखेंगे इस तरीके कि उनके साथ अक्सर ऐसा होता है ऐसा आप अगर उधार पे किरने का समान लेते हैं तो वो किरने का व्यापारी भी आपके बिल में दो एक चीज़ एक्स्टर जोड़ देता है जैसे आपने एक जड़ू मंगाया तो दो जड़ू लिख देगा आपने एक किलो चीनी मंगाई और महीन बरबाद बिल बेज रहा है उसा दो किलो लिख दी चावल के जगए दो किलो चावल लिख दी है ऐसा वो भी किया करते हैं उनको मालों में कोई पकड़े का नहीं पकड़ लेंगे तो महां मांग लें गलती होगी जिससे माल लेते हैं जो हमारे पैसे की हमें वैल्यू देता है सलाह देता है तो हम क्या करेंगे सारी दुकाने छोड़के उसके बाद जाना पसंद करेंगे कि यह आदमी करेक्टर का ठीक है ethical values का है एक वैसा जदा नहीं लेता है चीज अच्छी दिया करता है हम देखे याने देखें बिल ठीक आता है value for money है तो यह जो पैसे मांग रहा है उससे जदा भी देने के लिए तया रहा है चीज इसी से मंगव दो दिन वेट कर लेंगे यह उसके दिमाग में हमने अपनी value create की है तो वो कभी हमारे को छोड़ के नहीं जाएगा तो एक customer loyalty develop होती है value देने से customer loyalty का मतलब होता है brand से जुड़ गया वो अब आपको छोड़ के नहीं जाएगा अगर आप नहीं दे पा रहे है तो थोड़े दिन इंतजार करेगा पर लेगा वो आप से तो ऐसे आप value create करें customer के माइंड में अपने product and services को लेखे तो cost से जादा price से जादा हम उसको मानते हैं और यह जो हमने उसके दिमाग में create किया है एक चीज को उसको हम कहते है value चली अगले topic को discuss करते है market and customer मैं hope कर रहा हूँ आपको सब चीजे बड़ी interesting लग रही होंगी real life से जुड़ी भी लग रही होंगी बत्तरह सर के experience से सीखने में आपको मदद मिल दी होगी class आपके लिए enjoyable है memorable है और साथ साथ में knowledgeable तो है ही जड़ा chat box में मुझे बताएं क्या वाकई आपको ऐसा लग रहा है या नहीं लग रहा है चलिए see none तो आगे बढ़ता है market and customer market किसको कहते है market का मतलब एक ऐसा place जहां खरीदने और बेचने वाले खटे होते हैं जैसे सुबह सुबह हम सबजी खरीदने के लिए vegetable और fruit market में जाते हैं जाते हैं वहां सारे सबजी और fruit बेचने वाले होते हैं और हमारे जैसे सुबह सुबह वहां जाके खरीदार इखटे होते हैं तो बेचने वाले और खरीदने वाले जहां इखटे होते हैं एक बेच रहा है खरीद रहा है ऐसे कई लोग जहां इखटे होते हैं उसको क्या कहते है अपन खाने पीने से संबंदी मिल जाएगे तो यह food market है यह हमारा जो है वो कपड़े का market है यह हमारा footwear का market है तो market मतलब एक ऐसा place जहां interested party है खरीदान और बेचने वाले इखटे होके deal किया करते हैं एक market is a place for interested party जिसमें buyer और seller seller दो लोग आ जाते हैं मार्केट जो है एक ऐसा place है जहां buyer और seller इखटे होते हैं where items and services can be exchanged for a price एक प्राइस पर मैं माल देता हूं और आप मुझे पैसा देते हैं the market might be physical दुकान हो सकती है such as departmental store where the people engage या फिर virtual हो सकती है website हो सकती है app हो सकता है जैसे online market जहां buyer physically meet नहीं करते टेक्नोजी के मादियम से deal करते जैसे यह class है virtual हो रही है मैं आपके सामने नहीं हूँ मैं एक app के मादियम से आपको अपनी class से पहुचा रहो आप चाहे तो live हम से पढ़े या आपने समय पर इसे recorded mode पे देख लाए तो यह physical भी हो सकता है और virtual भी हो सकता है term market can be applied to wide range of context जैसे stock exchange जहां securities trade होती है वो भी अपने आप मार्केट है ठीक है इसी तरीके दे वेजिटेबल मार्केट है ठीक है जहां पे फ्रूट फल फ्रूट बेचे जाता है फार्मर्स द्वारा इसी तरीके दे global oil market है ओपे की country उसे चलाते है जहां पे हमारे पास जो है तेल को खरीदा और बेचा जाता है तो market एक ऐसा place हो गया जहां business किया जाता है और लोगों को product and services दी जाती है इसके लिए हमें करनी पड़ती है एक ची फंक्शन जिसका नाम है marketing marketing का मतलब होता है वो operation जिनमें research होता है designing pricing promotion transportation होता है जिसके माध्यम से हम अपनी बात को customer तक प promotion तो marketing करने के लिए और पीज की समझ होने चाहिए product का मतलब यह product physical से नहीं है services भी हो सकती है product price place promotion product price place promotion जैसे हमारा product क्या है SM classes हमारा product क्या है SM classes price क्या है अभी 5000 है अभी 5000 होने वाला है अभी 5000 होने वाला है 2000 से 5000 अभी हो जाएगा कुछ ही समय में हो जाएगा class खतम होते होते हो जाएगा यह गंटे बाद हो जाएगा पर आज हो जाएगा मुझे लग रहा है हम on the word जो फिनिशिंग है एक यह दो order आते हैं हम अजार कांकड़ा चूने वाला है place कहां मिलता है आपको यह मिला करता है आपको आप पर promotion का तरीका क्या है हम classes में promotion करते हैं हम YouTube पे करते हैं हम लोग Facebook पे करते हैं हम लोग Insta पे करते हैं मतलब social media में कर रहा है अच्छा इसके अलावा हम चाहें तो newspaper में कर सकते हैं हम प्रिंट मीडिया में कर सकते हैं टेलिवीजन पर कर सकते हैं तो promotion के तरीके हो गए तो हमारा product क्या हो गया है SM की class है price क्या हो गया पांच जार रुपे मान के चलो place क्या है एप के उपर मिल रहा है promotion के तरीके क्या है ये तने सारे बात आई के समझ में तो marketing करते वे आपका four piece क्या है वो समझना बड़ा जरूरी है क्योंकि ये four piece आपकी चीजों को market में तेजी से ले जाने में मदद करते हैं आपका product क्या सर्विस क्या है आपका price क्या है किस place पे मिलेगा physical दुकान में मिले publicity करोगे या अख़वारों में pamplit विछवाओगे या classes में बताओगे YouTube पे काओगे Facebook पे बोलोगे Instagram में बोलोगे टेलिग्रम चैनल पे बोलोगे निउस पेपर में दोगे print मीडिया में जाओगे या फिर आप टेलिवीजन पे बात करोगे अल्टाइजमेंट के बाद्यम से यह सब promotion के तरीके हैं बात आई के सब को समझवें is it clear is it clear is it clear बोलोगे हाँ बोलोगे हाँ बोलोगे हाँ तो यह होगे 4P product place price promotion यह चार तरीके के marketing activities जो होती हैं वही आपके market में स्थापित होने के लिए जरूरी है delivering the best customer experience and establishing maintaining and growing relationship with the customer यह main aim है marketing है marketing का मतलब होता है customer तक अपने product and service की जानकर upload कराना और उसे खरीदने के लिए मजबूर कर देना और इसके बाद वो इतना से satisfy हो जाए कि दूसरे लोगों को भी हमारे product के बारे में कहें जैसे आप सब अगर हमारी class से satisfy होते हैं तो आप सब हमारे ब्रेंडम में सेटर साथ दूसरे लोगों को कह सकते हैं कि वही पहले 5000 में कोर्स मिलता था लेकिन इसकी वैल्यू 5000 कि अब भी 5000 में मिल रहा है तो आपके लिए बुरा नहीं आप ले सकते हैं हम satisfied है तो ऐसा कहने से आपके कहने से बताओ क्या दूसरे लोग उसे नहीं क्योंकि वह आप पे जदा विश्वास करते हैं ब्रेंड लोयल्टिक पे जदा विश्वास करते हैं अपनी बात को कस्टमर तक पहुंचाने में प्रॉडक्ट ओर्येंटेशन तो देता हैं अपना से लेना देना होता है कि अच्छा होना चाहिए और्टी ना भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है उसकी next production oriented जितने business होते हैं उन्हें हम low price के product रखना चाहेंगे sales oriented जो होते हैं उन्हें हम चाहेंगे कि हम advertisement पे पैसा खर्च करें ताकि हमारी बात customer तक पहुंच सके जो customer या market oriented approach होती है उसमें priorities हमारी कुछ अलग हो जाया करती है वो customer के प्रतिभव़ा करती है यहां हमें opportunities customer दिया करते है customer centric business जो होता है वो continuously learn करना, customers की जरौतों को समझना, present scenario को देखना इन सब चीजों को customer centric approach का नाम दिया करते हैं जिसमें customer ही सब चीजों के मूल में होता है customer क्या चाहता है, customer कौन सा price accept करेगा customer की cost क्या आनी चाहिए कस्तिमर को क्या फीचर देने चाहिए कस्तिमर किससे खुष हो जाएगा ऐसी सब बाते हम लोग किया करता है कस्तिमर और मार्क epsilon activity के तौर पे अब यहांपे हम बात कर रहे है कस्तिमर की आपको ध्यान होना चीने एक कस्तिमर होता है कंजूमर होता है कस्तमर वो होता है जो चीजे तो खरीदता है लेकिन खुद उपयोग नहीं करता लेकिन कंजुमर वो होता है जो खुद भी खरीदता है खुद भी उपयोग करता है तो उपयोग करने वाला ultimately consumer है, खरीदने वाला consumer भी हो सकता है, customer भी हो सकता है, एक customer क्या है, यह person हो सकता है, यह business हो सकता है, that buys the product and services for another organization, दूसरों के लिए खरीदा है, customers are important because they provide revenue and organization cannot exist without them, तो customer अगर होंगे तो आपका revenue बनेगा, customer होंगे तो organization exist करेगा, किसी के कोई customer ही नहीं है, तो बताओ फिर वो exist करके करेगा, दुकान खोली एक भी गराक नहीं आया, और ऐसा एक साल तर चलता रहा, तो फिर दुकान बंद करना ही उचित है, जब एक साल में भी दुकान रोज बैठते हैं, एक राक नहीं घुसता तुमारे यहां पे, इसका मतलब लोग तुमारे product को पसंद नहीं करते, तुमारे communication के तरीकों को पसंद नहीं करते, वो तुमारे यहां आना ही नहीं चाहते, तो जबरदस्ति हम कितने लोगों को ले आएंगे, तो customer की वज़े से ही सब अपनी भी काम नहीं करेगे, all business compete for customer, either by aggressively marketing their product, और lowering their prices, to boost the customer base, the term customer and consumer are practically synonymous, लेकिन इनका उपयोग, एक तिन distinction के साथ किया जाता है, individual or businesses, जो consume करते हैं, या product को utilize करते हैं, उसको तो हम कहेंगे, consumers, customers are the purchase of the product and services, in the economy and they might exist as a consumer or only customer, अगर वो किसी और के लिए खरीद रहे हैं, खुद उपयोग नहीं कर रहे हैं, तो वो customer है, लेकिन वो खरीद के खुद उपयोग कर रहे हैं, तो consumer कहलाएंगे, इतना अंतर है, अगर मैं दूसरे के लिए खरीद लेता हूँ, तो मैं customer हो गया, मैं अपने छोट जाते हैं, जैसे age group के साफ से, race के साफ से, gender के साफ से, जाते है, authenticity के साफ से, economic level के साफ से, geographical region के साफ से, इन्हें बाटा जाता है, customer जो profile होता है, वो हमें कई तरीके की जानकरिया दिया करता है, जैसे, buyer कितने है, seller कितने है, distributor कितने है, salesman कितने है, manager कितने है, retailer कितने है, और इसके अलावा, यह सारी जानकरी जब हम मिल जाती है, तो हम, decide करते हैं, कमें कौन सा product and service लाना चाहिए, customer के लिए, successful business constantly monitor करती है, behavior of existing and prospective customer जो पविश्य में हमारे से चीजे लेंगे, अब आता है, customer का behavior कैसा होता है, customer का behavior होता है, move beyond the identification of customer to explain how they purchase product, it examine the element like shopping of frequency, product preferences and participation, या perception of marketing, sales and service offering, हम जो लोगों के दिमाग में भर रहे हैं, marketing के तौर पे, वो कितना उसको समझ पा रहे हैं, कितना उसको ले रहे हैं, कितना उसको accept कर रहे हैं, यह सब कुछ चीजे हैं, हमारी marketing skill पर depend करती हैं, understanding these details allow businesses to communicate with the customer in the effective manner, understanding the behavior of customer, establishes effective marketing, provide customer and services that meet and retain the customer for repeated sales, अगर customer आप से satisfy रहा, तो अगली बार भी माल आपका खरीदेगा, नहीं तो आप से कुछ नहीं लेगा, आईए, अब हम बात करते हैं, consumer behavior की, हमने अंतर बता है, customer वो होता है, जो product and service ले तो लेता है, लेकिन खुद उपयोग नहीं करता है, लेकिन consumer वो होता है, जो लेता भी खुद है, और उपयोग भी खुद करता है, भारत का market consumer driven है, लोग खुदी खरीद रहे हैं, खुदी उ oriented है, वहाँ बड़े लोग, अपने घर के छोटे लोगों के लिए, बच्चों के लिए, चीजों को खरीदा करते हैं, वहाँ पे directly छोटे बच्चे उन चीजों को कम खरीद रहे हैं, तो Indian market जो है, वो young population वाला है, इसलिए चाइनीज जो है, old population वाला है, इसलिए वो कौन सा ह customer oriented market है, और दुनिया में companyों के लिए consumer driven environment जो होता है, वो अच्छा होता है, क्योंकि वहाँ उनकी sales जदा होती है, profit margin जदा होते हैं, अब हम बात करते है consumer behavior की, consumer behavior को influence किया जाता है कई चीजों से, इसमें से तीन conceptual domain हमारे को यहाँ दिखाई दे रहे हैं, पहला, external influences क्या आती है हमारे को, internal influences क्या है और decision making कैसे होता है, external influences जो होती है, जैसे advertisement है, peer recommendations है, social norms है, direct impact on the sociology और internal processes है, तो इन पर, इन से हम पर प्रवाव पढ़ता है, advertisement दे कि मन लल चाता है, लेना चाहिए कि ने लेना चाहिए, किसी नहीं हमने का मैं खरीद ला है, मुझे ठीक लग रहा है, आप भी ले ले, तो हम पर फरक पढ़ता है, psychologically हमें लगता है, सब लोग ले रहे हैं, तो मुझे भी आप ले ही लेना चाहिए, तो यह सब चीज़े होते हैं, जो customer के decision making को effect करते हैं, consumer के behavior को influence करते हैं, और internal external influences की तरह motivate करने में हमारी बज़त किया करते हैं, यह हमें internally resources उपलब्द कराते हैं, तीसरा है decision making, एक rational consumer जो सोचता समझता है, as decision maker would seek information about the potential decision, तो जो हमारे decision making होती है, वो बड़ी सोच समझ की की जाती है, और हमारे decision maker ज व्यक्ति होना चाहिए, इसलिए हम उसके लिए सूजवान व्यक्ति को लेंगे ताकि decision making हमारी गलत ना होने पाए, अब stages क्या है decision making process में, क्या stages है, आप एक course SM का खरीदने जा रहे हो, इसको दिमाग में रखे चला याद करने की कोशिश करें, stages of decision making क्या हो सकती है हमारी, number one, problem को identify करो, कि नए course का SM पढ़ना है, और मुझे उसके लिए अच्छा teacher चाहिए, यह हमारी problem है, ठीक है, new course, SM teacher, कि मैं किस से पढ़ू, यह मेरी problem है, problem recognize की, हमने अपनी desire company को बताई, number two, research for desirable alternative, हमें क्या करो, problem recognition के बाद में alternative बताओ, जिन से यह problem solve हो सकती है, ताकि हमें पता चले, कि यह ठीक है, यह कोई और ठीक है, उसके बाद तीसरा, seeking information on the available alternative, seeking information as available on alternative, इससे हमें उनके pros and cons को समझने मदद मिलेगी, और चाता होता है, make a final choice, और तब जाके आमन्त में final choice, बनाते हैं, तो अजय साब problem recognition है, आपको एक SM का नया course खरीद रहे हैं, आपने X teacher, Y teacher, Z teacher और बत्रा सर, इन सब को YouTube पे उनके वीडियोज को देखा, अब आपने क्या किया, देखा, सारे teachers के क्या कमी है, कि कोई बिल्कुल नया है, यह new है, यह पहले cable FM पढ़ाता था, जबरदसी SM पढ़ाने लग गया, यह सारे subject पढ़ाता है, इसने का चलो, मैं यह भी और बत्रा सर है, जो cable SM पढ़ाते हैं, और वो ही हमका core subject है, तो आपने क्या किया है, सबसे suitable information collect कर दी, और उसके बाद आपने जानकर एकत्रित की, मुझे pass कोन करवा सकता है, तो आपको यह की नाम सामने है, बत्रा सर है, जो examiner है, paper setter है, और उनके notes दूसरों से पहले तहीं जा रहे है, colorful books, उपलब्द है, जिसमें highlight किया गया है, क्या आपको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इसलिए final choice आप 12 सर के लिया करते हैं, तो आपने practical उधारन से इसको समझने की कोशिश की, जो आपको अभी हमने decision making process के तोर पे समझाया, foundation में अपन economics में पढ़ा करते थे, कुछ product frequently purchase किया जाते हैं, जैसे दाल, चावल, चीनी, toothpaste, नमग, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं, जो इन frequently purchase होते हैं, जैसे car लेना, घर खरीदना, diamond jewelry लेना, यह कभी कभार होती, रोज मर्णा की जिंदगी में नहीं होती, तो frequent वाले decision अलग प्रकार से ले जाते हैं, अलग mindset से ले जाते हैं, जो infrequent product होते हैं, उनके decision लेते हैं, हमारा mindset अलग होता है, और उनके लिए हमारी सोच अलग होती है, the behavior of making decision happens very frequently, ठीक है, कुछ frequent purchases हैं, कुछ infrequent purchases हैं, लेकिन दोनों के लिए mindset अलग-अलग होता है, the process is extremely valid when purchasing a car, television or refrigerator in contrast to purchase of ice cream and soft drink, तो soft drink और अगर ice cream ले रहे हैं, तो आप अलग तरीके से deal करेंगे, लेकिन जब आप car ले रहे हैं, television ले रहे हैं, refrigerator ले रहे हैं, घर ले रहे हैं, विदेशात्रा कर रहे हैं, तब आपका decision making का तरीका थोड़ अथा अलग हो सकता है, आईए, last topic की तरव ले चलता हूँ मैं आपको, competitive strategy, ऐसी strategy, जो market में competition का अध्यन करके, competitors का अध्यन करके बनाई जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, competitive strategy, तो competitive strategy और those strategies, जो की market में competitors को ध्यान में रखके बनाई जाती है, अब market में competitor कौन है, जो same और similar type के product and services आपको offer कर रहे हैं, और market में कोई भी market जो है, वो monopoly का नहीं है, everywhere there is a oligopoly, एक से ज़्यादा player है, तो competition होगा, competition को आप avoid नहीं कर सकते, it is non-avoidable, competition is a fundamental attribute of economic system and business, कि हर चीज के एक से ज़्यादा player होते है, ये एक सदा सत्य वाली बात होगी, it is frequently connected with small and large organization, business compete करते हैं with each other for the same set of resources and customer, तो जितने भी business होते हैं, वो same customer के लिए, same idea के लिए, same product के लिए, same price के लिए जगड़रे होते हैं, तो हम किसको दे, ये depend करता है कि कौन किस तरीके से चीजों को market कर रहा है, offer कर रहा है, within an industry, competition is frequently increased with a wider goal of attaining and achieving higher quality services or superior goods that firm may manufacture or develop, बात आई समझ में, the competitive strategy of a business is concerned with how to compete in the business environment and in which organization operates, तो competitive strategy जो होती है वो हमें बताती है कैसे हमें compete करना चाहिए, कैसे organization में अंदर हमें रहना चाहिए, इन सब की जानकारी हमें competitive strategy से मिल जाती है, in other words, competitive strategy define how the firm expect to create and sustain a competitive advantage over the competitor, having a competitive advantage over the competitor means being more profitable in the long run, तो अगर आप ज़्यादा competitive है तो आप ज़्यादा profitable होंगे, क्योंकि लोग आपको लेना पसंद करेंगे क्योंकि आप competitor के मुकाबले better value दे रहे हैं longer run में, the competitive strategy of the firm within the certain business field it analyzed using two criteria, ठीक है, कौन से है, कौन से दो criteria है, the creation of competitive advantage and protection of competitive advantage, पहला competitive advantage बनना और दूसरा competitive advantage की competitive advantage की protection करना कि वो लगातार हमारे पास बनी रहे, ऐसा नहीं हो जाए competitive advantage हम बहुत जल्दी खोद है, जो हमारे पास unique चीज थी वो हमारा competitor या दूसरे competitor copy करके अपना बना रहे है, तो अब हम सब common platform पे हो गए, अब हमारी competitive advantage कुछ नहीं है क्योंकि हम सब लोग एक जैसे काम कर रहे है, जो हमारे पास में कि इंडस्टी और competitive analysis जो होता है, उसका process अब हमें डिसकस करना है, तो हम अगर कोई strategy बनाना चाहते हैं तो उसका in-depth knowledge हमें होना चाहिए, इवन दो competitive pressure in various industries are never precisely the same, हर industry में अलग अलग type के pressure आया करते हैं, the competitiveness of the process works similarly enough to use a common analytical framework in gauging the nature of the intensity and competitive forces, तो common जो हमारा framework के वो यह कहता है कि आप जितने प्रकार की intensity है rivalry की उसको gauge करो नापो और उसके साथ-साथ competitive forces की integrity के उपर जो है नदर में डालो क्योंकि इससे problem create हो सकती है, Michael Potter का जो five force model होता है, वो competition को समझने में मारी मदद कर सकता है, it is powerful tool for systematically diagnosing, यह systematically diagnose करने में मदद करता है, the main competitive pressure in the market and assessing how wrong and important each one is, not only it is widely used for the technique of competition analysis, but also relatively easy to understand and apply to, मतलब अगर Michael Potter का सिधानत आपने अपना है, जिसमें आपने new entrant की threat को देखा, buyers की collaboration को देखा, suppliers को देखा, substitute का देखा, rivals का देखा, सब को जब आपने देख लिया तो फिर आपको पता चल जाता है इससे powerful tool नहीं है हमारे पास में, जिसे हम diagnostically access कर सकेंगे हमारे काम ठीक चल रहा है या नहीं कर चल रहा है और उसी से हम अपने आपको दूसरों के मुकाबले better position पर कर पाएंगे, आई अब हम बात करते हैं कि इंपर्टन टॉपिक की जिसका नाह में competitive landscape competitive landscape का मतलब क्या होता है एक ऐसा business analysis का तरीका competitive landscape is nothing but business analysis method which identifies competitor either direct or indirect competitive landscape is about identifying and understanding the competition and in the same time it permits the comprehensive dimension of their vision and mission core value is a niche marketing strengths and weaknesses तो हमें हर तरीकी की जानकारी अपने competitor के मुकाबले इस competitive landscape बिखटी करनी है ताकि उसके मुकाबले के कदम हम आगे रहें understanding competitive landscape required competent intelligence mcq में सवाल आता है understanding of competitive landscape required application of competitive intelligence तो आपको इसमें अपने बुद्धी का इस्तेमाल करना है आपने competitive intelligence का उप्योग करना है कि आज के इस चीज को आप कैसे समझ रहे हैं आपके competitor कौन है उनकी schemes क्या है उनके product and services क्या है उनमें खुबी क्या है उनमें खामी क्या है क्या आप ये product लेना पसंद करेंगे अगर लेंगे तो इसमें क्या चीज़े होनी चाहिए इस तरीकी की कोई चीज अगर हम उसे पूछते हैं तो the firm competition allows it to access competitor's suggestion and weaknesses in the marketplace and help to choose and implement effective strategies thus it will improve its competitive advantage and understand the competitive landscape is important to build the competitive advantage तो अगर आप competitive landscape को समझ गया है depth में तो आपको मिलेगी competitive advantage बात आई के सब को समझ में अब आओ पांच step में समझते हैं competitive landscape actually है क्या there are five steps to it जो की competitive landscape में हमें पढ़ने होंगे तो आईए इन पांच step को देखते हैं competitive landscape में पुराने course में इन steps के उपर भी exam में सवाल पूछा गया important आईए steps to understand the competitive landscape कि इसमें सबसे पहला फेक्टर है identify the competitor अब जैसे मैं बात करता हूं में हमारा जो कि वो है पतंजली अब यह अपने competitor को identify तो इसके competitor कौन है हिंदुस्तान यूनिलिवर लिमिटेट है हमदर्द डाबर देखें और इसी तरीकी की कंपनिया जो आयरविदिक तरीके से काम करती है तो पहला होता है कि हम अपने company के मुकाबले competitor को समझें तो पहला step होता है competitor landscape में identify करो हमारी industry में कौन ऐसे लोग है जो same और similar type के product and services दिया करते हैं तो पतंजली के कौन हो गई है पतंजली के हो गई है यह सारे के सारे competitors मतलब मेरे जैसे product and services दिने वाले लोग कौन है वो क्यालाएंगे मेरे competitor यह direct वाले भी हो सकते हैं इन direct वाले भी हो सकते हैं तो यहाँ पर question क्या पूछेंगे who are the competitor and how big are they वो कितने बड़े है मतलब मेरे मुकाबले वो ठहर सकते हैं या नहीं ठहर सकते हैं second यह था पहला अब आएगा second second है understand the competition अब आप क्या करो understand करो मतलब उनके product and services क्या है इनको समझो आपने एक बार competitor identify कर दिया अब आप क्या करो उनके product and services के बारे में जानकर इकत्रित करो इसके लिए market research करो internet देखो newspaper पड़ो social media पे देखो various other type के sources से इनके बारे में जानकर इकत्रित करो और पता लगाओ उनके product and services क्या है यहाँ पे है कौन कौन competitor है और यहाँ पे हैं उनके product and services क्या है तो आप पतंजली 54 देता है तो डाबर भी देता है हमदर्द भी देता है तो आपको पता चलेगा मेरे जैसे ही similar product and services यह offer करते हैं अब तीसरा आता है determine their strength उनकी strength क्या है आप यह जान लो आप पतंजली के सामने अगर इनकी strength की बात करो तो पतंजली से पुराना है actual पुराना है हमदर्द पुराना है डाबर पुराना है तो इनकी strength क्या है कि they are old companies कि इनके सामने old companies है लोगों का इन पर परोसा है तो what are the strength of the competitor और हम उनके मुकाबले टिक पाएंगे कि नी टिक पाएंगे उन जैसी product and services दे पाएंगे कि नी दे पाएंगे marketing हमारी उन तक पहुंचने की कैसी है अगर हम इन सब के बारे में proper data कर लेते हैं तो फिर मान के चलो competitor की strength को जानने में हमें देर नहीं लगने वाली है तो यह company पतंजली के मुकाबले प बढ़ रही है तो company चाहिए ऐलोपेथी की हो आयर्वेड की हो आपस में दूसरे की competition में लेकिन हमारी strength यह है कि आयर्वेडिक बेस product में इतनी बड़ी company पतंजली जैसी कोई और दूसरी होने न पाई जिसके पास various range of products है अब यहां पर क्या question पूछोगे यहां question पूछोगे कि आपकी company की financial position क्या और उनकी competitor की क्या है आपके पास क्या price or cost advantage है उनके पास क्या है वो आगे क्या करने वाले हैं आप क्या करने वाले हो distribution network आपका क्या है उनका क्या है और इसके साथ साथ human resource की strength उनकी कैसी है कि लंबे समय तक उनके पास में यह लोग टिके रहेंगे या न सब्सक्राइब को समझ बहें इस इट क्लियर टो अल अफ यू बोलो जी हां बोलो जी हां बोलो जी हां तो हमने competitive landscape में तीन स्टेप में समझने कुशिश किये पहला identify the customer हमारा customer कौन है दूसरा understand the competitors मतलब competitor के product and services क्या है next determine the strength of the competition strength क्या है अगले की जहां पर हमने company के बारे में सारी जानकरी जुटा लिए अब बात करते हैं अपन चौथे की पूट अल इन्फरमेशन तुगेदर अब इस्टेजिस को डिसीशन पर पहुंचने से पहले सारी जानकरी को खटा करना होता है और अपने यहां से उसके लिए एक inference ड्रॉ करना पड़ता है not offering what the firm can do to fill the gap the strategist can also know the area which need to be strengthened by the firm तो हमें जब सारी जानकरी मिल जाती है हमारे competitor कौन है उनकी product and services क्या है उनकी strength क्या है उनकी weakness क्या है यह पांच माई इसके इलावा एक चौथा और होता है यह strength की बात किये तो चौथे में अपन weakness की भी बात करेंगे है कि डिटर्माइन कि तवीकनेस कि डिफ्रेंद वीकनेस आफ दे कॉंपिटिटर उसकी वीकनेस के बारे में भी हमें पता होना चाहिए तो हमें जैसे strength बता होने चाहिए वैसे उनकी वीकनेस बता होने चाहिए उसके बात सारी information को इखटा करके इस लाइम लाइट में देखेंगे कि अब बताओ हमारे competitor कौन है उनके product and service क्या है उनकी strength क्या है उनकी weakness क्या है अब सारी जानकर ही कोई खटा रखके बताओ what will the business do with this information क्या ऐसी परिस्तती में हम लाव ले पाएंगे profit ले पाएंगे what improvement does the firm need to make हमें क्या करना चाहिए था कि हम number one बने how can the firm exploit the weakness of the competitor हमारे competitor में जो कमी उसका फायदा हम कैसे उठा सकते इन सब चीजों के बारे में जवाब हम यहां पर ढूंडेंगे तो competitive बंद पैक भी आया करते है टेटरा पैक जिनको अब उनका करते हैं ताजे फलो के रस भी आते हैं तो यह सारे competitive पैचा नहीं है दूसरा उनकी product and services क्या यह भी जान लो और उसके बाद तीसरा step आया करता है उनकी strength जानो चौतरा step आया करता है उनकी weakness जानो और इस तरीके से यहां पे कारवाई हुआ करती है फिर सारी information को एक साथ रखो और देखो अब क्या इस परिस्तिती में हमें सामने जाना चाहिए और और जानकरी देनी चाहिए या हमें नहीं जाना चाह चाहिए और फिर जब advantage की स्तती बने तब हमें भी मार्केट में उतरना चाहिए बात आई के सबको समझ में तो हम सबसे पहले देखेंगे इंडिस्टी information का business क्या करें दूसरा दूसरा advantage जिसमें यह होगा कि improvement कैसे करें और तीसरा कैसे हम अपने competitor के weakness को exploit करें आजो next बात करते है key factor for the competitive success जिसको KSF कहते है key success factor के नाम से भी बुकारते है हर industry का अपना एक KSF होता है हर industry का अपना एक KSF होता है key success factor okay these are those things that mostly affect the industry and members ability to prosper in marketplace the particular strategy element attribute resources competence intelligence and business product outcome the shell yes spell the difference between profit and loss and ultimately between competition surface or the failure KSF आपको बचा लेगा ऐसी परिस्तिति में क्योंकि KSF क्या करता है आपका आपकी उस industry में आपके दूसरे competitor से आपको अलग बना देता है जैसे बत्रह सर अपने इस education industry में अपने experience के बलबूते दूसरों से अलग है अपने practical life experience के basis classes पे अलग है पत्रह सर जो examiner paper setter है वो उनको दूसरों से अलग बनाता है पत्रह सर जो वर्चुल टेस्क लेते हैं और copy check करके presentation skill सुदारते हैं वो बत्रह सर को दूसरों से अलग बनाता है अब यह चीज़े जो बत्रह सर के पास है कोई कुछ चाते भी copy नहीं कर सकता पहली बात तो 33-34 साल का experience को चुरा के तो आता नहीं है या मार्केट से अपन कुछ पैसे दे के खरिद्लिया ऐसा आता नहीं है उतना समय आपको इंडस्री में बताना पड़ेगा नंबर दो उनको कोरे मतलब नहीं है आपके क्या दिक्कत है कमी आपसे संपर्क नहीं साथ сказать क्या बी यह रीवक्स्फर कि कुस स sum सब्सक्रिक में अलग बनाया करती है यह हमारा की KSF है, in the industry must pay close attention to them, key success factor are the requirement of the industry success, और इन सब को इखटा रखा जाए, तो company से financially strong हो जाती है, और competitively successful हो जाती है, बात आई के सब को समझ में, तो KSF क्या हो गया, बत्रा सरका experience, ठीक है, इसके अलावा paper setter होना, examiner, life experience, subject consultancy, ये बत्रा सर की KSF है, जो बत्रा सर को दूसरों से लग करते हैं, कुछ चाते वे भी इनको copy नहीं कर सकता, और इसलिए बत्रा सर दूसरों से आगए है, subject पर, the answer of three questions है, identify the key success factor, तो तीन सवाल है, जो आपको पूछना है, key success factor industry का जानने के लिए, पहला, on what basis do customer choose between the competing brand or the seller, मतलब, कौन से attribute है, जो sales के लिए मजबूर करते हैं, ठीक है, यह दूसरा है, यह तो है पहला, यह है दूसरा, और तीसरा क्या है, what resources and competitive capability does a seller need to have to be competitively successful, क्या उसमें अलग होना चाहिए, जो उसको अलग करें, तो पहला क्या है, पहला क्या है, on what basis customer choose the competing brand, क्या आधार है, चुनने का, दूसरा, कौन से product के attribute है, जो उसको दूसरे से अलग करता है, और तीसरा, कौन सी resources और capabilities हैं, जो केवल आपके पास हैं, बाकी sellers के पास नहीं मिलेंगी, इसका आधार पर ही, हम लोग क्या करते हैं, बनाया करते हैं इसके लिए एक अलग से characteristic का feature जिसको अपन केस नाम से भी जानते हैं, मतलब अगर 12 सर को आप चुनेंगे तो experience के लिए चुनेंगे, 14 सर को आप चुनेंगे तो चुनेंगे उनके नालेज्स के लिए, 14 सर को आप चुनेंगे‌ट तो पत्रासर जो है वो दिखने में attractive लगते हैं इसलिए नहीं चुनेंगे कि पत्रासर बहुत rich है इसलिए नहीं चुनेंगे कि पत्रासर जो है इस subject को जो है वो बड़े interesting गानों के तरीके से पड़ाते हैं इसलिए चुनते हैं कि उसमें होता है कुछ KSF key success factor what does it take for the seller to achieve a sustainable competitive advantage something जो दूसरे नहीं कर सके हैं तो उसके लिए KSF develop करना पड़ता है जैसे April manufacturing कपड़े की manufacturing में KSF are the appealing designs and color combination अगर आप कपड़ा बेचना चाहते हो तो design appealing होनी चाहिए और color combination मन को भाए जासा होना चाहिए तन पे लगे तो मन को भाए किसी को पहना वाओ तो अच्छा लगे तन मन दोनों को भाना चाहिए तो बायर का interest जनेगा generate होगा low cost manufacturing से efficiency बढ़ाएंगे और अपने profit margin को बढ़ाएंगे misdiagnosing the industries factor critical to long term success इससे क्या हो जाता है company की strategy को गलट direction में जाता है तो अगर आपने केसफ का चुनाव सही डंक से किया तो आपकी हो जाएगी बल्ले बल्ले और अगर आपने गलत तरीके से हो जाए तो आपकी हो जाएगी थल्ले थल्ले तो successful होने के लिए आपको केसफ का चुनाव बड़े समझधारी से करना पड़ेगा मैं एक और धान से समझाता हूँ अगर मुझे mobile phone खरीदना है तो mobile phone का की success factor क्या है उसके product features उसकी price उसकी brand यही देखके हम लेते हैं कि उसमें feature क्या क्या मिलते हैं जो दूसरा नहीं दे सकता है आच्छा उसक चीजें देखके और उसकी brand क्या है कोई मैं नहीं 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 कंपनी को नहीं लूँगा जो अल्रडी मार्केट में स्थापित हैं उनको लेना पसंद करूँगा तो यह सब चीजें आपके case of का निर्वान करें मैं laptop लेने गया तो मैंने क्या देखा मुझे अच्छा हो जाएगा या कोई और हो जाएगा आई प्यम हो जाएगा यह सब बाते बात में लेकिन पहले हम क्या देखते हैं मेरी requirement को पूरा करने वाली चीजे होनी चीजे इतना बड़ा processor और इतनी बड़ी घैम तो इसमें आनी ही चाहिए बात आईगे समझ में अगर मैं इसको अपने इसको रिवाइज कर लेते हैं फिर चलते आज इससे आगे आज होप है चेप्टर का यह concept वाला portion हम लोग पूरा कर लेंगे तो चेप्टर तीन का नाम है strategic analysis खास तोर से internal environment चेप्टर नमबर वन था introduction to strategic management चेप्टर नमबर दो था strategic analysis external environment जो ब्यांड आर control है political है legal है social है cultural है global environment है and so on technology है अब हम इसमें बात करेंगे internal factors की जैसे आपके employees है आपके काम करने का तरीका है work ethics है culture है structure है hierarchy है responsibility है आप लोगों के बीच में काम करने का तरीका है cohesion है synchronization है coordination है synergy है इन सब चीजों को हम internal environment में देखा करते हैं तो आईए देखते हैं क्या-क्या पढ़ने जा रहा है इस chapter में हम लोग पांच main topic हमें देखने को मिलते है इस chapter में सबसे पहले topic का नाम है key stakeholder किसी भी organization में जो भी काम करने वाले लोग होते हैं उनका कुछ interest होता है उनका कुछ power होता है और वो organization में कुछ impact डाला करते हैं इसको हम समझ सकते हैं mandalo matrix के माध्यम से जो कि चार स्थतियों को बताती है high power और high interest वाले लोग जो होते हैं उन से लेके low power और low interest के लोग किस तरीके दे बेहव करते हैं और उनका organization में क्या रोल होता है फिर हमने strategic drivers को पढ़ा जिसके तहर चार चीजे पढ़ी industry क्या होती है और market क्या होता है इंडस्ट्री का मतलब होता है एक particular commodity product या services को produce करने वाली company है जैसे automobile industry तो automobile को बनाने वाली company है तो मारूती आजाएगा इसमें Tata आजाएगा इसमें General Motors आजाएगा इसमें Ford आजाएगा इसमें Fox वेगन आजाएगा इसमें तो यह कहलाएंगी automobile industry इसी तरीके दे टेलिकॉम industry तो जैसे जीयो हो गया जैसे airtel होगा बोड़ाफोन idea हो गया बेसे नहीं हो गया एक प्रकार के product and service देने वाले और फिर होता है market मार्केट का मतलब होता है जहां बहुत सारे buyers और sellers हमारी खट्टे होते है तो एक होते है जो इनको माल पेचना होता है एक होते है जिनको माल खरीदना होता है इन दोनों से मिलके बनता है हमारा market अब यह market local हो सकता है national हो सकता है international हो सकता है उसके बाद आते हैं customers customer वो लोग होते है थो प्रड़क को पर्चेस करते हैं लेकिन खुद हमें हर organization कहीं न कहीं goods and services आपको produce करके देती हैं जिसे हम product and services के नाम से जानते हैं जैसे बत्रा सर आपको बत्रा classes के तौर पे ये strategic management का course दे रहे हैं जो अभी हम लोग 2500 की rate पे आपको अप्लब्ड करवा रहे हैं घर पे door step पे आपके colored notes पहुच रहे हैं unlimited view के साथ May 2026 या जो भ हमने पढ़े थे channels channel मतलब होता है वो तरीका distribution का जो आप तक product and services को पहुचाता है तो हमने देखा था sales channel होते है product channel होते है and so on तो channel distribution system जिसके मादियम से चीज़ा आप तक पहुंचती है उसके बाद हम देखेंगे core competence को core competence का मतलब क्या होता है core competence का मतलब होता है आप में कुछ खास है अभी अपने आप में एक skill नहीं होती it is a combination of several skills तो आपका experience है आपके काम करने का तरीका है आपके work cultures के हिस्से हो सकते हैं आपके past experiences हो सकते हैं जिन से मिलके बनता है यह हमारा core competence यह core competence जो है यह आपकी unique selling point भी कहलाती है जिसके आधार पर आपको मिलती है competitive advantage जो अगला strength, weakness, opportunity and threat strength and weakness जो है यह दो internal factor है और opportunity और threat दो external factor कहलाते हैं तो हम internal से external चार factors का अध्यन करते हैं पहले internal बाद में external तो इसको अपन short analysis का नाम दिया करते हैं यह एक planning tool है यह planning tool है जो कि हमें इन चार स्थतियों को compare करके इस स्थतियों के बारे में जानकरे देता है इसको बाद म चलके हम लोग अपने हिसाब से utilize कर सकते हैं इसके बाद हमने पढ़ना शुरू कहा था पॉर्टर माइकल पॉर्टर महा गुरू साब बतरा सर के भी जो गुरू है उनके द्वारा दी गई general strategy तीन प्रकार की strategy है cost leadership हो होती है जो सबसे सस्ता माल को जो है बना के बेचा करती ह मार्केट के अंदर mcdonald का हमने उदारन देखा था टैकेथलन ग्रूप का देखा था और हम जानते हैं कई तरीके के Chinese प्रड़क्ट आते हैं जो कि mobile शित्र में भी सबसे सस्ते प्रड़क को बेचते हैं उसके बाद हमने पढ़ा था differentiation differentiation मतलब सबसे सस्ते के सामने हम लोग अ मार्केट के लिए होता है बड़े मार्केट के लिए होता है वहीं अगर मार्केट आपका सफिशन साइच का है अलाग यह छोटा होता है उनके मुकाबले लेकिन इसमें इनफ पोटेंशल होता है मार्जन होता है तो लोग इस मार्केट को भी focus market या नीश मार्केट या concentrated market के तोर पर इस्तिमाल करते हैं जैसे rolls-royce हमने का था गाड़िया हर एक नीख खरीता है या limited edition watch आती है हमारी तो यह सारी चीजें हम focus के तहर देखने जा रहे हैं तो overall हमारा यह unit है मैं hope करता हूँ आपको यह unit याद हो चुका होगा हमने कई बार इसको revise किया है आज में उस detail के revision में नहीं जाने वाला क्योंकि हमने कई बार उसको किया है अब हम केवल और केवल जनरिक strategies जो कि last topic हमारा उसको देखने जा रहे हैं so I am giving you two minutes सभी लोग खुली आखों से इस chapter के और इसको याद कर लो इसका नाम है chapter number 3 strategic analysis internal environment इसके अंदर 5 topic हैं सबसे पहला key stakeholder जिसके अंदर ह competence उसके बाद short analysis और अंत में है Michael Potter की जनरिक strategy जो है cost leadership differentiation and focus तो take some time and grab it दिमाग में बिठालो इसको ताकि हमेशा के लिए आपको याद हुजाए जैसे पहले दूचेप्टर हमने याद किये हैं उसके और इसके तोर पे chapter number 1 introduction to strategic management and chapter number 2 strategic analysis external environment और ये है chapter 3 strategic analysis internal environment तो फटा फट से याद कर ले इसको तो चलें आगे सभी में याद कर दिया तो आईए शुरू करते हैं माइकल पॉटर की generic strategies को cost leadership हमने कर discuss किया था आज quickly उसको revise करते हैं फिर differentiation और focus पे चलेंगे समय बचा तो हमारे पास में आज हमें लिने हैं MCQ तो हम कर डिसकस कर रहे थे strategic analysis internal environment माइकल पॉटर की generic strategy के बारे में तीन तरीकी की generic strategy होती है जिनको हमने कल पड़ा था इन नामों से cost leader, differentiation, focus या जिसको हम कहते हैं niche माइकल पॉटर के accordingly competitive advantage को gain करने के तीन तरीके हैं जिनके नाम है cost leadership, differentiation और focus पॉटर जिनने generic strategy भी कहते हैं, basic strategy भी कहते हैं क्योंकि यह किसी भी type के size of business पे लागू की जा सकती है चाहिए वो profit making हो या not for profit making हो cost leadership किसको कहते हैं उन कंपनियों को कहते हैं who are producing standardized product at low cost per unit जो price sensitive market के लिए होती है मतलब standardized product बनाती हो wastage नहीं के बराबर होती हो और साथ में वो price sensitive हो जैसे ओपो वीवो हमने बताया था यह market में सबसे सस्ते phone समाते हैं चाहिना के तो यह standardized product है price sensitive market के लिए है low cost per unit है इनकी cost दूसरा differentiation यह product and services बनाते हैं जो unique होते हैं differentiated होते हैं कुछ अलग होता है और इसके लिए premium charge किया करते हैं यह price sensitive market में काम करते हैं और तीसरे होते हैं focus जो small groups of customer के लिए काम करते हैं और उनके specific taste के लिए काम करते हैं जैसे micromax, alcatel आपको ऐसे कई हमने और चीजों के बारे में जान करें दी थी पॉर्टर ने कहा है जो strategy होती है यह larger firms के लिए भी है और short के लिए भी है larger firms generally adopt करती है cost leadership और differentiation छोटी firms जो होती है वो small use करती है focus strategy चुतर के आधार पर भी आप इसको समझ सकते हो competitive scope क्या है broad target achieve करती है cost leadership और differentiation narrow target में काम करती है focus और focus में भी दो है focus cost leadership और focus differentiation बात आरी सब को समझ में clear है clear है clear है okay उसके बाद हमने कहा था cost leadership की खासियत क्या है इसके keywords क्या है cost leadership का मतलब low cost competitive strategy broad mass market के लिए काम करती है जो production किया जाता है यहाँ पे वो cost reduction method पर काम किया करता है overhead cost reduce होती है हमारे wastage कम होते है limited perks होते है हर चीज cost reduction के तौर पे utilize की जाती है तो आप lower cost रखें आप cost leader बनेंगे price charge कम करें आप low cost leader हो जाएंगे लेकिन फिर भी आप satisfactory profit earn करने चाहिए जैसे mcdonald की बात करें उसके अपने fast food chains में उसने अपने product को इस तरीके से बनाया है successfully कि वो low cost strategy के कारण अपने product की cost को कम रख पा रहा है और फिर भी profit earn कर पा रहा है ऐसे ही एक और ग्रूप है sports में decathlon group जो की mega sports store लगाये में हैं low cost leadership के कारण दुनिया बर में उसके product पहुचाने जाते हैं हमने chapter नमर चार में पढ़ा था forward integration, backward integration, horizontal integration और भी कई तरीके ते concentry, concordant उन सब को करने का purpose यह होता है कि हम किसी तरीके से अपने में R&D, innovation लाएं और हम cost leadership को attend करें, economies of scale को attend करें और यहां आपका experience भी बहुत बड़ा matter करता है क्योंकि आप अपनी capacity को इससे full utilize करना सीखते हैं supplier और हमारे distributor के बीच के linkage आपको advantage प्रोवाइड करते हैं अगर आप low cost producer बनना चाहते हैं तो आपका market price sensitive buyers का होना चाहिए और वहाँ पर differentiation के बहुत ज़्यादा तरीके उपलब्द नहीं होने चाहिए तो यह आपको बड़ा suit करेगा basic idea क्या है यहाँ पर जब आप cost leader बनते हैं तो हमें under price करना अपने competitor को उनसे सस्ते में माल बेचना है और इस तरीके चाहिए हम अपना market share बढ़ाया करते हैं और competitor बन के market में उत्रा करते हैं एक successful जो cost leader होता है उसकी efficiency high होती है उसकी overhead cost low होती है limited perks होते है intolerable of waste होता है इसके लावा wide span of control होते हैं और cost contentment rewards होते हैं मतलब जो cost में cutting करके देगा उसको हम क्या करेंगे इनाम देंगे तो अगर ऐसा आप काम कर रहे हैं तो जिन्दगी भर आप cost leadership attend कर पाएंगे बड़ी आसानी से कर पाएंगे बिना दिक्कत के कर पाएंगे उसके बाद था क्या risk है अगर कुछ advantage होती है तो किसी के साथ कुछ disadvantage भी जरूर जूरी होती है तो अगर disadvantage पहले disadvantage की बात करूँ तो वो यह है कि अगर आप cost leader है और लगातार बने वे हैं तो आपके competitor आपकी नकल कर सकते है imitate कर सकते हैं आपको इससे सभी लोगों ने अगर अपनी cost में cutting करना शुरू किया तो overall industry का profit भी कम होना शुरू हो जाएगा मैंने कल example दिया था air ड़केन एक ऐसी airline सी जिसने metro के बीच में 500 रुपे में flight शुरू की थी और उसकी देखा देखी सभी airlines ने भी अपनी flightों की cost में कमी की और उसके कारण overall profitability of the airline industry down आ गई और ultimately air ड़केन दिवा लिया हो गई उसका काम तमाम हो गया इसलिए ये सबसे बड़ी दिक्कत है हमारे को के profit down आ जाते हैं हमारे हैं इसके अलावा technological breakthroughs होते हैं जैसे आजकल AI का प्रियोग होता है artificial intelligence उससे हमारी strategy ineffective हो सकती है हमारा काम करने का तरीका production method सब चीज़े ineffective हो सकती है तो ये दूसरा बड़ा disadvantage है limitation है कैसे प्राप्त करेंगे how to achieve the cost leadership पहला forecasting of the demand मता आपको पता हो नचीए सालवर में कितने product मैं बेच पाऊंगा उसकी पहले सी में अगर estimation कर लेते हो तो accordingly मैं raw material procure कर लूँगा सस्ते में production कर लूँगा मैं समय रहते वे और उसका warehouse or distribution करते अच्छा पैसा कमा लूँगा तो forecasting करनी आनी चीए demand की number two optimum utilization of resources resources का भरपूर उपियोग होगा तो naturally आप per unit cost को कम कर पाएंगे तीसरा economy तो उसके large scale production करो तो per unit cost अपने आप कम हो जाएगे standardization of product मतलब दुनिया में एक जैसा product आना जी है mcdonald की बात कर लो mcdonald के burger कहीं भी खाओ आप एक जैसी taste के है एक जैसे ही बने वे होता है इंडिया में खाओ, UK में खाओ US में खाओ, मैंने हर जगे खाया कोई फरक नहीं है, ये के जैसा ही taste है कोई फरक नहीं पढ़ता है इसमें और इससे wastage भी कम होता है invest in cost saving technology ऐसी technology का प्रियोग करो जिससे cost में कमी आती है और इसके साथ साथ जब तक संभव है differentiation को avoid करो तो अगर आप resist करो के differentiation को तो लंबे समय तक आप cost leader बने रहोगे advantage क्या है cost leader अगर आप बनते हो तो अगर ए cost leader बने वे हो तो आप profitable बने रहते हो, सबसे बड़ा advantage तो आपको ये मिलता है अब बात आती है जो Michael Potter के 5 forces थे rivals, buyer, supplier, new entrance, substitute ये आप पे cost leader होने पर क्या प्रभाव डालते है या इनका आप पे क्या प्रभाव बढ़ता है number one, rivals rivals कभी भी आपसे price war नहीं करता है क्योंकि आप सबसे कम cost पे माल को produce करते हो तो आपसे price war करके कोई क्या प्राप्त कर लेगा इसलिए price war नहीं किया जाता है rival द्वारा आपके द्वारा और इससे आप बने रहते हैं profitable, buyers buyer आपको छोड़के कभी नहीं जाता है क्योंकि आपसे सबस्ता कोई देने वाला ही नहीं है इसलिए buyer आपको कभी छोड़के नहीं जाता है supplier supplier को इतना बड़ा माल purchase करने वाला कोई और मिलता नहीं है इसलिए आप अगर prices को कम जदा भी कर लेता है तो आप absorb करना जानते हैं उस उस शौक को new entrant के लिए entry barrier है क्योंकि इस scale पर कोई काम करता नहीं अगर आएगा तो उसके लिए बहुत मुश्किल होगा इतने बड़े large sum के साथ enter करना और last substitute substitute जो है low cost leader जो होता है उसका कोई substitute होना मुश्किल होता है तो ये वी एक entry barrier बन गया तो cost leader होते ही Michael Potter के 5 forces से भी आप अपने आपको immune कर लेते हो उनका भी कोई प्रभाव आप तक नहीं पड़ता है अब आता आती है disadvantage क्या cost leader होने की सबसे पहला है लंबे समय तक cost leader आप बने नहीं रह सकते बहुत जल्दी आपके cost leadership की शमताओं को imitate करके कोई ने कोई और cost leader बन जाएगा number two आप केवल तभी succeed कर सकते हैं जब higher sales volume को achieve करें और number three cost low जो है आप रखते हैं तो वो कैसे रख सकते हैं आप अपने हर चीज में कटवती करो आप advertisement में कटवती करो market research में कटवती करो आप जो है वो long expensive तरीके से जो मत चलो तो लगातार ऐसा करते रहोगे तो market से भी out हो जाओगे लोग जानना पेचानना भूर जाएंगे क्योंकि आपके add नहीं आते हैं तो ये एक और दुविदा का कारण दिक्कत का कारण हो सकते हैं आपके लिए इसके अलाबा टेक्नोलोजिकल अगर advancement आ गया है AI का प्रयोग होने लगे artificial intelligence तो फिर आने वाले समय में दिक्कत है मैं आगको बता रहा हूँ मेरी बात आज याद कर लो AI आने वाले समय में driver की नौकरी खा जाएगी self driving cars आ जाएगे ये हमारे जो हैं वो कई जगे नेविगेशन में जो equipment काम आते हैं उसकी ज़रूद को खतम कर देगा translator की ज़रूद नहीं रहने वाले Google translator साथ चुके हमारे पास में कई और तरीके के jobs जो पहले आदमी किया करता था आज वो हमारे artificial intelligence software hardware मिलके कर लेंगे आपकी हमें बिल्कुल ज़रूद नहीं रहने वाली है तो आप सोच ले technological breakthrough कैसे किसी company को कैसे किसी cost leader को market से wipe out कर सकते है गायब कर सकते हैं तो इतना आप अपने पड़ा था मैं hope करता हूँ फिर से मैंने revise करा दिया है आपको कोई दिक्कत नहीं होगी if you have anything आप chat box खुला है फड़ा फड़ा से अपनी problem लिख के पूछ ले वरना हम चलते हैं से आगे तो चलिए बच्चों को कोई दिक्कत नहीं है ऐसा प्रतीत होता है हम चलते हैं अगली strategy के तरफ जिसका नाम है differentiation differentiation strategy की बात करते हैं आईए differentiation का मतलब होता है अपने product में कुछ ऐसी uniqueness डवलप करो कि लोग cost leader के सामने आपका product खरीदने की कोशिश करें क्योंकि cost leader अपनी कम cost के कारण आपको अपनी तरफ आकरशित करता है तो आप उसके सामने cost leader तो हो नहीं सकते आप उससे कम cost पे जा नहीं सकते हैं तो अपने product में कोई ऐसा product feature ले आओ कोई ऐसी खासित ले आओ जिसकी वज़े से low कम cost का product छोड़के आपको ज़्यादा पैसा दे के भी आपका product खरीदना चाहें जैसे market में apple के साथ होता है apple जब भी अपने नहीं product launch करता है आपने देखा हुआ store के बाहर रात बर लाइने लग जाती है और खूलते सुब़े product पानी की तरह बिका करता है तो उसने सस्ते Chinese product के सामने भी अपने important बनाई वी है because of differentiation differentiation वो एक गुण है एक कारण है जिसकी वज़े से broad mass market में आपका product cost leader के सामने टिकावा है क्योंकि वो price insensitive buyers को अपनी तरफ खींचता है appeal करता है भारत की सड़कों पर आज भी आप चले जाओगे तो पांच में से दो गाड़िया मारूती की मिलेगी लेकिन इसी सड़क पे आपको एक विदेशी गाड़ी भी चलती नज़िर आएगी अब वो general motor के हो सकती है, food के हो सकती है, Toyota के हो सकती है, Hyundai के हो सकती है, Honda के हो सकती है, ordi के हो सकती है, Bentley की हो सकती है को 5 में से एक गाड़ी तो उनकी भी है नगा ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जो कहते हैं हमारे को आम गाड़ी नहीं चाहिए जो सब के पास है. हमें कुछ खास चाहिए. जिसके लिए हम एक्स्ट्रा प्रीमियम भी देने के लिए तयार हैं, तो वो ऐसी लग्जरी गाड़ीों की तरफ भी अपना रुख करते हैं. ये भी बड़े मार्केट के लिए, ये भी बड़े मार्केट के लिए. और इन्वल्स दे क्रियेशन और प्रोड़क्ट और सर्वीस धाट इस परसीवड बाय दे कस्टमर एज यूनीक. कस्टमर की नजरों में क्या है वो यूनीक है. उसमें ऐसे यूनीकनेस के कुछ के से डिजाइंड है. ब्रैंड इमेज उसकी कुछ अलग है जैसे अपल की है. फीचर उसमें ज्यादा है. टेकनोलोजी उसमें एडवांस है. डीलर नेटवर्क उसका बहुत बढ़िया है. कस्टमर सर्विस उसकी दूसरों से अच्छी है. कोई न कोई कारण होना चाहिए. डिफरेंसेशन का. प्रोड़क डिजाइन एक कारण हो सकता है. ब्रैंड इमेज एक कारण हो सकती है. फीचरल एडवांस का एक कारण हो सकता है. टेकनोलोजी में नयापन एडवांसमें एक कारण हो सकता है. डीलर नेटवर्क एक कारण हो सकता है. कस्टमर सर्विस एकारण तो हम देखने कई सारे कारणों के वज़े से differentiation आ सकता है इन में से कोई एक कारण भी काफी होगा differentiation लाने के लिए Because of the differentiation the business can charge a premium for the product अगर हम लोग differentiate कर पाए तो हम charge कर सकते हैं premium ज़्यादा पैसा ले सकते हैं market से और लोग खुशी-खुशी देते हैं क्योंकि इसमें कुछ खास है इसमें कुछ अलग है For example, Domino's Pizza सुनाओगा आपने इसके बारे में Have been offering home delivery within 30 minutes or the order is free It is a unique selling point that differentiation from its rival तो Domino's कहता है कि मेरा पीजा order करने के बाद मैं 30 minutes के अंदर आपको घर पे deliver कर दूँगा नहीं दिया तो मेरी तरफ से यह आपको free है कोई जमाने में परेश रावल का एकायड आता था टीवी पे order करता है वो और कहता है अब तो मैं इतनी दूर बैठा हूँ कि deliver नहीं होगा और तीसवा मिनिट होता है कि दरवाजे पे घंटी बजती है डोमिनोज वाला हाजिर होता है आज भी पीजा खरीद के खाना पड़ेगा free नहीं मिलेगा क्योंकि डोमिनोज 30 मिनिट के अंदर delivery करता है वो अपने point को reiterate करते हैं उस एड़ के मादगर्म से तो purpose क्या है कुछ uniqueness और इसके कारण डोमिनोज दूसरे लोगों के मुकाबले ज़्यादा चार्ज करता है क्योंकि वो deliver करता है within 30 मिनिट which is a unique point in comparison to other पीजा कंपनीज differentiation does not guarantee competitive advantage हाँ ये एक अच्छा point है समझ लो कि differentiation आपने कर लिया तो इसका मतलब guarantee नहीं है कि आप succeed कर गए क्योंकि differentiation कर देने के बाद लोगों को पसंद भी आना चाहिए कि आपने जो differentiate किया वो उनको पसंद आ रहा है उनके काम की है आप ऐसा differentiation ले आओ जो लोगों के काम का ही नहीं हो है ना differentiation है पर लोगों के काम का नहीं है परसीव नहीं करते है वो कि यह differentiated है तो आपके differentiation आप अपने पास रखो लोगों की नजरों में बेकार है तो differentiation कर लेना ही success की guarantee नहीं होता है competitive advantage की guarantee नहीं होता है especially if a standard product sufficiently meet the customer need और if the rapid imitation by the competitor is possible तो फिर यह बेकार का differentiation है लोग जल्दी से आपका uniqueness अपना लेते हैं लोगों की नजरों में वो sufficient नहीं है तो ऐसा differentiation काम का भी नहीं है durable product protected by a barrier to quick imitation by the competitor area is better तो आप ऐसे product बनाओ जो एक तो लंबे समय तक चलते हो durable हो और दूसरा quick imitation से बचे वे हो कोई भी easily उनकी नकल न कर सके successful differentiation can mean greater product flexibility greater compatibility, lower cost improved service, less maintenance greater convenience and more feature तो अगर आप चाहते हैं कि differentiation करें तो differentiation करने का माद़ flexibility ज़्यादा लानी पड़ेगी प्रड़क के अंदर greater compatibility लोगों को फियोग में लानी पड़ेगी cost को हमें कम रखना पड़ेगा services को improve करना पड़ेगा maintenance cost को कम करना पड़ेगा convenience को, लोगों की सुविदा को बढ़ाना पड़ेगा ज़ाद से ज़ादा feature देने पड़ेगे तभी आप अपने में कुछ uniqueness ला पाएंगे product development is an example of strategy that offer the advantage of differentiation तो नए-नए product market में बनाना नए-ने product market में बनाना product development एक ऐसा ही तरीका है जो की आपको देता है product differentiation advantage differentiation strategy should be pursued only after careful study of buyer's need and preferences बिना उसकी बात को सोचे समझे अगर हम differentiation में जाएंगे तो नतीजा नहीं आएगा हमें buyer की need को अच्छे से समझना पड़ेगा उसको incorporate करेंगे क्या cost आएगी वैसा product लोग खरीदना चाहेंगे इसका कोई एक prototype बना के test कर लिया जाए फिर कही market में उतरा जाए तो इसका फाइदा मिल सकता है to determine the feasibility of incorporating one or more of the differentiating feature into the unique product the customer desired attribute must be there तो customer desirable attribute होने चाहिए customer को देखने से लगना चाहिए कि मैं इस चीज को लेने आया हूँ वो इसमें उपलब्द है तो immediately purchase कर लेगा लेकिन अगर उसको लगता है मेरा desired product feature तो इसमें है ही नहीं कोई समझावे उसे तब उसे पता चल रहा है तो वो जो perceived नहीं है जो दिखनी रहा है ऐसे के प्रती हम लोग थोड़ा सा उदासीन हो जाते हैं लेने के प्रती इच्छा नहीं रखते हैं अगर हम successful differentiation कर पाए तो हम ज़्यादा price चार्ज कर सकते हैं लोग देने के लिए भी तैयार है for its product and to gain customer loyalty because consumer में become strongly attached to the differentiated product तो जो apple के brand apple के brand followers हैं वो apple के product लेते हैं जब भी कोई नया product आता है special features that differentiate one product can include superior service spare part availability हम दूसरों से ज़्यादा अच्छी सुईधा देते हैं हमार पास spare part हमें हमेशा उपलफ देते हैं आपका खराब हो जाता है तो replace करके देते हैं engineering design हमारी अच्छी है product performance better है useful life है लब में समय तक चलती है gas mileage अगर कोई automobile है तो आप कम gas पे ज़्यादा mileage चल पाते हैं और use करना उसको आसान है ऐसे कई कारण हो सकते हैं जो आपको दूसरों से differentiate करते हैं और इस वज़े से आप market में पाते हैं competitive advantage और लोग इस uniqueness के कारण आपको देते हैं premium ऐसा ज़्यादा देते हैं ताकि आप इस product को ज़्यादा अच्छे से उप्योग करें और उसके लिए वो ज़्यादा पैसा खर्च करने के लिए भी तयार है क्या बात आ रही है सब को समझ में is it clear to all of you हम पढ़ रहे हैं second strategy differentiation strategy तो is it clear to all of you बताइए हमने detail में बता दी कैसे cost leader के सामने differentiation किया जा सकता है क्या गुण होने चाहिए कैसे किया जाना चाहिए let us see this in coming pages also तो आगे और हम बात करेंगे इसी differentiation strategy के how to achieve it कैसा इसका advantage है कैसा इसका limitation and so on तो चलिए है आईए बढ़ते हैं इससे आगे differentiation strategic और थोड़े detail में समझते है a risk associated with pursuing a differentiation strategy is that unique product may not be valued high enough by the customer to justify the higher price आपने का यह मेरा product अलग है लेकिन customer को भी लगना चाहिए कि वाकर यह product अलग है और उसके लिए जितना पैसा यह charge कर रहे है उतना मुझे इसको देना चाहिए तो उसकी नजर में भी यह क्या होना चाहिए unique होना चाहिए तो unique product customer की नजर में भी unique होना चाहिए जिसके लिए पैसा charge करने के लिए या देने के लिए तयार हो अगर कस्तमर की नजरों में आप unique नहीं हो उसको यह product feature कोई खास नहीं लगता है जिसके लिए पैसा देना चाहता है तो वो differentiation को छोड़के cost leadership की तरफ मुड़ जाएगा और वो cost leadership अला product की खरीदेगा Another risk of pursuing the differentiation strategy is that competitor may develop ways to copy the differentiating features quickly अगर आपका feature ऐसा है कि आसानी से copy हो जाता है तो आपके competitor आपकी इस differentiating feature को compete करने से compete करने के लिए तुरंत imitate करेंगे copy करेंगे Firms must find durable sources of uniqueness that cannot be imitated quickly और cheaply by the rival firms तो rival firms दोरा आसानी से imitate ना हो ऐसा हमें करना चाहिए For example Amazon Prime offer delivery within two hours अमेरिका में Amazon Prime क्या करता है दो गंटे के अंदर द्रोन के मादियम से delivery देने लग गया अब ये कैसा feature है जो हरें के लिए copy करना impossible है क्योंकि ऐसी technology उनके पास नहीं है ऐसी infrastructure उनके पास नहीं है This is quite difficult to imitate by the rival and thus it is differentiating factor helps to lead the market इसले Amazon Prime अभी भी number one बनावा है अमेरिका में क्योंकि वो जो delivery दे रहा है द्रोन के मादियम से दो गंटे में कोई चाहते में भी उसे copy नहीं कर पा रहे है इतना बड़ा infrastructure और ऐसी चीज़े वो खुद नहीं ला पा रहे है बात आई के सब पर समझ में तो यहां हमने क्या पड़ा रिस्क पो पड़ा क्या रिस्क है इमिटेट कर लेते हैं कोई लोग दूसरा लोगों की नजरों में जो uniqueness आप कह रहे हैं वो uniqueness है ही नहीं तो उनकी नजरों में जब वो uniqueness नहीं है तो आपको product क्यों खरीदेगा और क्यों आपको एक premium price देगा तो यह कुछ अंतर हैं कुछ दिक्कते हैं जो हमने इसके बारे में समझी risk associated with differentiation strategy आईए अब बात करते हैं basis of differentiation क्या कारण है हमारे differentiation के there are several basis for differentiation तीन कारण हम बताते हैं पहला product में अंतर कर लो दूसरा pricing में अंतर कर लो तीसरा organization के काम करने के तरीके में अंतर कर लो आप तीन जगे differentiation ला सकते हो या तो आप product ही एक unique layout को ऐसा देता नहीं है दूसरा pricing इतनी कर लो कि आप अलग उसकी price दिखे आपको और तीसरा organization के काम करने का तरीके इतना unique कर लो कि वो अलग से नजर आने लगे तो तीन तरीके हैं differentiation के product, price और organization, PPO तो पहला है product, product क्या होता है? product मतलब कोई एक ऐसा goods and services जिससे हम अपने कोई काम को कर सके है company can have advantage over the competitor, तो ऐसे नए-नए innovative product निकालो, जिसकी वज़े से आपके product customer को बहुत ही useful साबित हो और वो उसका उपयोग करें, however, the pursuit of new product offering can be costly, research and development के कारण, as well as production and marketing भी costly हो सकती है, क्योंकि यह नए तरीके से करना पड़ेगा, the pay of power can be great as customer flocked among the most to have the new product, लेकिन customer उस नए product को लेता है, क्योंकि पहला लेने वाला वो बंदा बंता है, और यह हमारे में एक थोड़ा सा, कहना चीए, खिचाव होता है, जैसे कई लोग होता है, पहला दिन, पहला शो, जो मुवी का देख किया ना, और कई सालों से उनके चला रहा है, अपने फेवरेट जो है, आर्टिस्ट का, वो पहले दिन पहला शो देखते हैं, तो यह जो फ़स्ट कस्तमर होने का होता है, यह अलगी होता है अपने अबगे, तो कई लोग कहते है, एपल का स्टोर खुलत है, तो पहला कस्तमर मैं था रात को खड़ा हो गयते लाइन में, सुबह खुला तो सबसे पहले मैंने उसे परचेस के अपने हाथ में लिया, तो यह जो एक क्रेज है, यह आपको डिफरेंशेशन स्ट्रेजी में कामयाब बना सकता है, तो एपल आईफोन एक ऐसा तरीका है जो प्रड़क को यूनिक बनाता है, इनोवेटिव बनाता है, जिसके कारण लोग इस प्रड़क को फर्स्ट प्रड़क के तौर पे, यह पहले व्यक्ति के तौर पे उप्योग लेना चाहता है, और इसलिए वो इसे खरीदा करते हैं, दूसरा है प्राइसिंग फैक्टर, Pricing आ मतलब, it fluctuate based upon the supply and demand and may also be influenced by the customer ideal value for the product, market में demand क्या है, market में supply क्या है, लोग कितना चाहते हैं, इन सब चीजों पर यह निरभर करता है, Companies that differentiate based on product price can either determine to offer the lowest price or can attempt to establish superiority through the higher prices, तो companies that differentiate कर लेती हैं, वो higher price charge कर लेती है in comparison to उन लोगों के जो lower price charge करते हैं, जैसे Apple का iPhone जो होता है वो dominant करता है smartphone को segment by charging higher prices for the product तो Apple का जो iPhone है वो आपका क्या करेगा higher price को charge करेगा दूसरों के मुकावले क्योंकि premium है ऐसा product बनाए है हमने design ऐसी बनाए है feature ऐसे दिये है कि हम उसका premium भी charge करें तो लोग देने के लिए तयार रहा करते हैं बात आई के सब को समझे है आईए अब तीसरी बात करते है organization organization differentiation is yet another form of differentiation maximizing the power of brand or using the specific advantage organization processes can be instrumental to the company success location advantage, name recognition customer loyalty all provide additional way of company differentiation from the competition तो आप company के तौर पे अपने आपको brand के तौर पे स्थापित करो तो क्या हो जाता है इससे आप market पे दूसरों से better जाने जाते हो अब आपके पाद location के advantage हो सकती है आपके organization जाए इस्तित है वहाँ पे सब चीज़े नजदीक है customer भी आपको नजदीक मिल जाता है raw material भी नजदीक मिल जाता है इसके अलावा name लोग पहचानते है आपका customer आप से जड़ावा loyal आपके पास में यह कुछ और additional चीज़े हैं जो आपके organization को दूसरी organization से uniquely पहचानने में मदद करती है तो हमने तीन तरीके देखे जैसे apple जो है उसने build किये customer loyalty को apple के जो customers होते हैं अपन apple fanboy और fan girls के नाम से भी जानते हैं तो हमने देखा तीन अलग अलग तरीके there are three different bases by which we can have differentiation either we do it in the product जैसे apple का iPhone we do it in the pricing जैसे apple ने किया है and organization जैसे locational advantage के तौर पे या name recognition के तौर पे loyalty के तौर पे या additional benefit के तौर पे आप अपने में विक्सित कर सकते हैं तो हमारे पास में differentiation के तीन तरीके हैं product में differentiation लाओ pricing में differentiation लाओ या फिर आप organization के काम करने के तरीके में differentiation लाओ बात आई के सब को समझ में तो हमने तीन तरीके देखे differentiation के product price and organization I hope ये भी आपको समझ में आया होगा जितने कीवर्ड आपको बताए जा रहा है वो अलग से लिख लो फिर उनके मदद से आप सेंटेंसे बना के अपने नोट्स बना लेना देखें और नोट्स का आप हमसे वाट्स अप नंबर पे चेक भी करवा सकते है क्लियर है क्लियर है क्लियर है अच्छाली है सभी को क्लियर है आगे बढ़ते हैं हम लोग Achieving differentiation strategy कैसे प्राप्त किया जाएसे इसको How to achieve it How to achieve the differentiation strategy To achieve the differentiation Following things can be adopted Offer the utility to the customer and match the product with their taste and preferences Customer क्या चाता है उसकी taste और preferences को जानो Customer की demand को जानो Simple बात क्या है Customer की demand को जानो जिसने customer की demand समझ लही वो differentiation तुरंद अच्छीव कर लेगा Number two Elevate or improve the performance आप rapid innovation करो Rapid product innovation करो नहीं चीज़े ले क्या हो Taking the step for enhancing the brand image and brand value अपनी image को बहतर साबित करने के लिए अपनी image को बनाये रखने के लिए आप कुछ ऐसा करें जिससे लोग आपकी तरफ आकरशी तो जाए लला ही तो जाए और आपका product खरीदने की कोशिश करें Fixing the product price based on the unique features इसके लावा आप क्या करो Unique features के कारण अपने product में अपने prices को कुछ unique बनाये रखने की कोशिश करें Fixing करें उसकी और चार्ज बले premium कर ले तो हम देख रहे हैं कई तरीके से हम differentiation अचीव कर सकते हैं पहला customer की demand को पहले से ही समझ लेना उसकी taste and preferences को जान लेना ताकि वैसा बनाये जा सके सकसस की guarantee है नमबर टू अपनी performance को elevate करना improve करना दूसरों से better बनाना तीसरा high quality की product देना जिससे customer को खरीटने से satisfaction हो चौथा product में rapid innovation लाना पांचमा product की brand image और brand value को enhance करते चले जाना लोगों को लगना चाहिए कि वो इसे जुड़के अपने आपको खुश नसीब मान रहे है और नमबर छे fixing product price based on the unique feature आप उन्हें unique feature का अधार पर इसमें price को बढ़ाते चले जाए better करते चले जाए fix करते चले जाए तो छे तरीके हमने बताए how to achieve the differentiation पहला customer की taste and preference को जाना दूसरा performance को elevate करना तीसरा services for satisfaction of the buyer करना और next rapid innovation करना product में next brand image of brand value को enhance करना और last fixing product price based on the unique features बात आई के सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear बोलजी हाँ, बोलजी हाँ, बोलजी हाँ तमी बोलता नती इसके बाद हम discuss करने वाले हैं advantage of differentiation strategy फाइदा क्या मिलता है अगर आप differentiation strategy को pursue करें तो what is the advantage of pursuing differentiation strategy differentiation strategy आपको unique बनाती है, जिस कारण market में आप बने रहते हैं profitable बने रहते हैं और Michael Potter की जो five forces है rivalry है, buyer है, supplier है आपके entrant है इन से भी आपको immune करता है जैसे अपने cost leader को देखा था a differentiation strategy can help the organization to remain profitable even rivalry, new entrants, supplier, substitute and buyers power तो इन से हमको immune रखता है, profitable बनाया रखता है कैसे? आईए, पहले बात करते है rival rival आपको कुछ नहीं भी काड़ सकता क्योंकि आप में जो unique differentiating feature है वो आपके अलावा कोई दे नहीं पा रहा है आपका rival भी नहीं दे पा रहा है तो आप से जो लोग जुड़े हैं, वो brand loyalty से जुड़े हैं इसलिए आपके rival के पास कभी नहीं जाते brand loyalty act as a safeguard against the competition तो rivalry कुछ नहीं भी गाड़ सकती क्योंकि brand loyalty हमसे जुड़ी होने के कारण customer हमको छोड़के नहीं जाता है it means that customer will have less sensitivity to price increases क्योंकि firm का customer satisfied है उसके features के कारण तो rival हमारे कुछ नहीं भी गाड़ सकता है क्योंकि लोग हमसे brand loyalty से जुड़े हैं number two buyer खरीदार कहीं और जाता नहीं है क्योंकि जो उसको feature चाहिए वो हम ही देते हैं हमारे अलावा कहीं और कोई देता नहीं है तो हमको छोड़के जाये का का they do not negotiate for price as they get special feature तो वो negotiate नहीं करते हैं क्योंकि उनको जो product feature मिल रहा वो हम दे रहे हमारे कोई और दे नहीं रहा है supplier कुछ नहीं बिगाड़ सकता हमारा because differentiator charge a premium price जिससे अगर supplier अपने cost of supplies में बढ़ोतरी भी कर ले तो वो absorb हो जाता है चुकि हम premium price charge करते हैं additional price charge करते हैं तो अगर supplier कहीं cost of supplies में बढ़ोतरी भी करता है तो हमारी जो additional cost charge की भी है उसमें compensate हो जाती है तो supplier की बढ़े बे पैसों से supplier की cost of supply बढ़ने से हमारे पे कोई फरक नहीं पढ़ता है next है entrant नहीं आने वाले लोग innovative features are the expensive offer ठीक है so new entrants are generally avoid these features तो उनके लिए entry barrier होगा so it is tough for them to provide the same product with a special feature तो उनके लिए tough हो गया उनके लिए entry barrier हो गया इसलिए नए लोग ऐसे feature के साथ नहीं आते हैं तो फिर वो compete भी नहीं कर पाते next है substitute substitute product cannot replace differentiated product which have high brand value and enjoy customer loyalty तो हमारे जो substitute product है वो कभी भी हमें replace नहीं कर पाते हैं क्योंकि पहली बात हम product unique दे रहें दूसरी बात brand loyalty से जुड़े हैं तीसरी बात customer हमसे loyalty के साथ जुड़ावा है इसलिए वो कभी हमें छोड़के नहीं जाता है तो हमारी advantage यह है differentiation में कि हम अपने product को इतना unique बना चुके है कि लोग हमें छोड़के जाना पसंद नहीं करते है उसमें brand loyalty भी एक factor हो सकता है product का differentiation feature भी एक उन हो सकता है premium price जो हम charge कर रहे है वो भी उसे अपनी तरह ट्रैक्ट कर रहा है तो चाहे rival हो, buyer हो, supplier हो, enter and substitute हो इन सब से हम immune हैं इन सब से हम immune हैं बात आई कैं सब को समझ में तो समझ ले advantage of differentiation strategy हमने आपको सभी में key points बता दी हैं keywords को याद रख के आप अपने sentences बना सकते हैं जैसे पहले में brand loyalty हो गया दूसरे में do not negotiate हो गया तीसरे में absorb higher cost लो supply हो गया चौते में tough हो गया entry barrier हो गया और पांचवे में हो गया cannot replace high brand value and enjoy customer loyalty तो सभी के keywords हमको पता है अगर keyword हमको पता है तो फिर इसको score करना आसान है आप आसानी से लिख पाएंगे बात आ रही है सब को समझ में is it clear to all of you चलिए सभी लोग समझ रहे हैं इस बात को अगे बढ़ते हैं पर disadvantage क्या differentiation strategy का पहला disadvantage है in the long term uniqueness is difficult to sustain मतलब आपके competitor भी uniqueness अपना लेते हैं तो sustain नहीं कर पाते हैं आप लंबे समय तक uniqueness को क्योंकि दूसरे आपकी uniqueness को अपना कर आप जैसे बन जाते हैं number two charging too high a price for a differentiated feature may cause the customer to switch off to another alternative अगर आप लगातार high price charge कर रहे हैं तो हम दूसरे पे switch off कर जाएंगे हम दूसरा alternate पे चले जाएंगे जैसे लगातार iPhone अगर ऐसी charge करता रहा तो लोग क्या करेंगे iPhone के substitute को तलाश के उस पर shift हो जाएंगे number three differentiation fails to work if its basis is something that is not valued by the customer मतलब आपने का product differentiated है customer की नजर में नहीं है तो वो इसका premium आपको देने के लिए तयार नहीं है home delivery of package snacks in 30 minutes would not even be a differentiator as a consumer won't value such an offer वो कहता है मैं टाइम ही टाइम है 30 की जगे एक गंटे में आतूँ मैं एक गंटा पहले order करता हूँ मेरे पास एक गंटे बाद में दे जाना भूग लगी जब मेरे को मैं काऊँगा तो 30 minute में आना हो सकता कईयों के लिए valued feature नहीं हो तो इसके लिए वो premium आपको देंगे जरूरी नहीं है तो हमने तीन कारण बताया है पहला uniqueness लंबे समय तक sustain करना मुश्किल है लोग आपकी ये चीज़ को नकल कर लेते हैं number two high price लगातार charge करना लोगों को मजबूर करता है कि वो आप से चिटक के दूर चले जाए substitute प्रडक्टों की तलाश करें और तीसरा differentiation तब fail हो जाएगा काम करना जब basis हमारा जो है वो customer की value में नजरों में value नहीं करता हो जैसे 30 minutes में पीजा डिलिवर करना अगले के लिए value नहीं करता तो आपका additional charge नहीं देगा बात आई सब को समझ में तो आपने दो strategy डिस्कुस कर ली है माइकल पॉडर की जनरी की strategy में पहला cost leadership broad market के लिए सबसे सस्ता बेचना और दूसरा उसी सस्ते के सामने product में uniqueness लाते वे product को high premium पे बेचना पहला था cost leader दूसरा differentiation अब हम आगे हैं तीसरी strategy के तरफ जिसका नाम है focus small market segment के लिए लेकिन ये भी इतना enough होता है कि इससे profit निकाला जा सकता है पहलो झाल झाल तो आईए शुरू करते हैं अब अपन फोकस को तीसरी स्ट्राटेजी को तो आईए बात करते हैं फोकस की स्मॉल मार्केट सेग्मेंट की स्कीम की फोकस स्ट्राटेजी चोटा है लेकिन सफिशन्ट है जिसमें बढ़ने की संभावन अची है अगर बड़े प्लेयर इसमें आना नहीं चाहते हैं उनके लिए आना इसमें जरूरी नहीं है तब यह सक्सीड करेगा अगर बड़े फोकस स्ट्राटेजी के लिए मार्केट सफिशन्ट साइज का होना चाहिए होता चोटा ही है बड़े मार्केट जितना बड़ा नहीं होता है sufficient size का होता है बढ़ने की growth potentiality बहुत होती है इसके अंदर और तीसरा बड़े player इसकी तरफ नहीं आते हैं तभी ये focus strategy successful है वरना ये successful नहीं है strategy such as market penetration जिसमें हम market में गहरे उतर के ज़्यादा share प्राप्ट करते हैं new product for existing customer बनाते हैं या market development new product for new customer होता है offer substantial focusing advantage तो market penetration market development ऐसे कुछ तरीके हैं जो focus strategy द्वारा अपनाए जाते हैं mid-size की और large firms can effectively pursue the focus based strategy only in conjunction with differentiation और cost leadership based strategy दुनिया में focus strategy अगर आप लागू करना चाहोगे तो उसके दो ही तरीके हैं एक तरीका है इस छोटे market segment में जो आपने market पकड़ा है focus वाला concentrated market इस market में इस market में आप cost leader बनें इस market में overall नहीं इस market में या फिर इस market में जो focus आपने पकड़ा है उसमें आप differentiation करें तो focus दो तरीके से focus cost leadership या focus differentiation अकेला focus नहीं आता है focus दो तरीके से लागू होता है वो जो sufficient market आपने पकड़ा है, छोटा market आपने पकड़ा है, उसी market में आप, उसी market में, overall market की बात प्यों रही है, उसी market में आप सबसे सस्ते बनेगा, overall में जो सबसे सस्ता बनेगा वो cost leader है, लेकिन इस छोटे market में, sufficient side में अगर आप सबसे सस्ते हैं तो आप focus cost leader है, overall market में आप का unique feature है तो आप differentiated है लेकिन इस छोटे market में आपका product unique है छोटे market में आपका product unique है तो आप focus differentiation है बात रही समझ में तो यहां पे छोटे और बड़े market की बात हो रही है अगर overall market में आप सबसे सस्ते हैं तो आप cost leader है overall market में आपका product unique है तो आप differentiation है लेकिन इस छोटे sufficient size के market में आप सबसे सस्ते हैं तो आप focus cost leader है इस छोटे sufficient market में अगर आपका product differentiated है तो आप focus differentiation है बात आरीए के समझ में clear है कि नहीं है बताओ जी clear है कि नहीं है clear है clear है clear है clear है तो focus strategy सबको समझ में आ रही है sufficient size का market होना चाहिए good growth potential होना चाहिए और ये crucial नहीं होना चाहिए other major competitor के लिए market penetration, market development substantial focusing advantage के साथ बढ़ाए जा सकते है size, bid size हो, large firms हो अगर वो focus strategy परसू करेंगी तो दो ही तरीके हैं उसके focus cost leadership or focus differentiation all firms in the essence follow a differentiation strategy because only one firm can differentiate itself with the lowest cost the remaining firms in the industry must find other ways to differentiate their product तो basically market में टिके रहने के लिए हम में कुछ न कुछ uniqueness को लाने ही पड़ेगी तो और ओर आल देखा जाए तो हर company differentiated basis पे ही दूसरों से अलग होके जी रही है या चल रही है market में focus strategy are most effective focus strategy सबसे effective कब होती है when consumers have distinctive preferences जब consumer की preferences कुछ अलग है और requirements and when the rival firms are not attempting to specialize the same target segment और आपकी rival firms उसको करना नहीं चाहती है तो यह most effective कब होगा जब consumer की preferences इतनी अलग हैं कि उसको आपके अलबा आपकी company के अलबा आपकी rival फार्म की इस 스ंट बें नहीं जाना हमारे को और आप हैं तो लगातार उन लोगों की इस्छा पुरती कर रहे हैं तो आपके राइवल आना नहीं चाहते है और आप उसकी इस्छा पुरती कर रहे हैं तो आप हो जाएंगे focus शुक नहीं है, वो कहते हैं इस फील्ड पे नहीं जाना हमारे को, और आप हैं तो लगातार उन लोगों की इच्छा पूर्ति कर रहे हैं, तो आपके राइवल आना नहीं चाहते हैं और आप उसकी इच्छा पूर्ति कर रहे हैं, तो आप वो जाएंगे focus differentiation वाले या focus cost leader वाले risk of pursuing the focus strategy include the possibility of numerous competitors recognizing the successful focus strategy and imitating it or the consumer preferences may drift towards the product attribute desired by the market as a whole तो दो वज़े से risk आती है हमारे को पहला पहली risk यह है कि लोग imitate करके अपना लें आपका यह गुण तो वो भी आप जैसे होगे और दूसरा consumer की जो preferences हैं वो drift होगे मतलब जो पहले थी अब नहीं है वो अब नहीं है तो अब नहीं होने के कारण क्या है जो आप focus strategy अपनाए वे थे वो आप काम नहीं कर पा रही है वो काम नहीं कर पा रही है An organization using a focus strategy में concentrate on a particular group of customers geographical market और a particular product line segment in order to serve well defined but narrow market better than the competitor who serve a broader market For example Ferrari sports car अब यह Ferrari की जो sports car है यह सस्ती नहीं है बहुत महेंगी है तो यह product differentiation में आएंगी हमारे तो focus differentiation strategy के तोर पे लोग इनको खरीदना पसंद करेंगे इसको कोई भी focus cost leadership के तोर पे नहीं देखता है इसको हम देखते हैं focus differentiation Ferrari cars जो sports car है वो unique feature है जो unique तरीके की style के लोग इसको लेते है sports utility vehicle लेने वाले लोग लेते हैं तो वो इसे खरीदेंगे आईए अब बात करते हैं focus cost leadership की focus cost leadership focus cost leadership strategy require competing based on the price to the target in narrow market focus cost जो होता है वो compete किस पे करता है price पे करता है और narrow market को target करता है जो market focus cost को दिया गया है उसी market पे वो सबसे सस्ता होने की कोशिश करता है a firm that follow this strategy does not necessarily charge the lowest price in the industry instead it charges the low prices related to other firms that compete within the target market तो ये सबसे सस्ता नहीं होता overall industry में अगर ये overall industry में सबसे सस्ता होता तो फिर ये focus बनी रहता है ये सिधा cost leader में चला जाता है लेकिन ये अपने इस segment में दूसरे के मुकावले दूसरी company के मुकावले सस्ता है इसलिए उस segment में ये क्या कहला हैगा ये कहला हैगा focus cost leader ठीक है बात अरे हैं कि सबको समझे में एक गली मुले का नेता होता है और एक देश का नेता होता है और एक दुनिया का global leader होता है बात समझ रहे हैं तो नेता तो सब है लेकिन एक गली मुले का है focus वाला उसकी बस दौड़ वहीं तक है एक देश का है उसकी देश वहीं तक है एक global leader है तो जो दुनिया के पंचैती करता है, दुनिया की problem solve करता है, दुनिया की problem solve कराना मदद करता है, तो जो सब पूरे मार्केट को ध्यान में रख रहा है, वो cost leader हो जाएगा, लेकिन जो इस segment में सबसे सस्ता है, वो focus cost leader होगा, बात अरी कि नियारी सब को समझ में, चली, मैं एक example समझाता हूं 1996 की बात होगी मैं पहली बार United States of America USA गया था पहली बार गया था तो naturally यहां से जब अपने जाते हैं न बहुत सारी चीजें लोग अपनों कह देते हैं यह देखना वो देखना वो देखना तो मुझे कहा गया था लास वेगास देख्या ना जो की कैसीनो का शहर है वहां का तो लास वेगास एक कैसीनो का शहर है मुझे कहा था बाई रोड मैं भी निकला देखने के लिए वहाँ पे मैंने क्या देखा रोड साइड पे जो है वो मैकडोनल्स के और बहुत सारे दूसरे के आउटलेट्स बने वे थे तेक अवेज वाले मतलब आप गाड़ी रोको बनवाओ खरीद और चलो रुकने की विवस्ता नहीं है उनके पास में और वो टेक अवेज में जो चीज दे रहे थे वो मार्केट में जो दूसरे बैट के खाने वाली जगे से उससे सस्ते दे रहे थे मतलब सेम प्राइस में थोड़ा सा ज़्यादा बर्गर या पीजा या दूसरी चीज़ आपको आफर की जा रहे थी परपस क्या था उनका कि जो ये आने जाने वाले लोग हैं उनको इस प्राइस पे ज़्यादा वैल्यू देनी चाहिए हमारे को तो फोकस कॉस लिडर्शिप होगे कि इस सेगमेंट में मतलब जो टेक अवेज वाले हैं जो रोड साइड चल के आ रहे हैं आ रहे और जा रहे हैं उस सेगमेंट एरिया में हर एक नहीं यूँ तो आप शेर के अंदर चले जाओगे तो वहाँ भी रेस्टोरेंट है मैकड़नल्ड के वहाँ ये प्राइस नहीं मिलेगा आपको वहाँ इतनी कॉंटिटी नहीं मिलेगा आपको लेकिन जो ट्रैवल करके आ रहा है रोड साइड से आ रहा है टेक अवेज पे खड़ा है वहाँ रुपता नहीं है लेके चला जाया करता है इससे उस मैकड़नल्ड को बहुत जादा बड़े एरिया की जरूत नहीं है कि बैट के लोगों को खिलावे वो वो केवल पैक करता है आपको दे के रवान हो जाता है तो उसका समय और पैसा दोनों बच्चत होती है तो ऐसे में वो क्या कर रहा है बड़े पीजा बर्गर को भी कम प्राइस चार्ज कर रहा था तो उस सेग्मेंट में जो टेक अवईज वाले हैं जो मुमेंट वाले एक रहाक हैं उस सेग्मेंट एरिया में वो सबसे सस्ता है तो ये एक एक एक्जाम्पल है किसका focus cost leadership का ये बत्रा सर्ण ने खुद देखा वेटा आप चाहो तो इसको लिख सकते हो MacD Offer Cheap Cheap मलब सस्ता Burgers and other items for takeaways तो ये US में वो offer करते हैं और मैंने ऐसे देखा और अब तो बेरकाल जैसी कई चीजे हर जगे उपलब्द भी होने लग गई हैं तो ये उसे cost leader बनाता है takeaways की श्रिणी में takeaways की श्रिणी में वो सबसे सस्ता माल offer कर रहा है लोगों का और लोगों के उसे लेना भी पसंद करते हैं Firms that compete based on the price and target and narrow market follow a focus cost leadership strategy तो इसके लिए narrow market segment होना चाहिए और आप उस segment में सबसे सस्ते होने चाहिए जैसे मैंने का MACD offer cheap burger and other items for takeaways ठीक है takeaways में ऐसा करता है वो तो ऐसा कोई Indian भी कर सकता है अपने restaurant में के roadside जब आप जा रहे हो suppose करो आप जैपर से दिल्ली की तरफ जा रहे हो roadside को ढ़ाबा आता है ढ़ाबे पे बैटने की सुईदा नहीं है पैक करा हो और आप लेके चलो readyment थाली दे सकता है वो आपको कुछ दे सकता है और आपसे वो पैसे कम चार्ट कर सकता है तो ऐसे takeaways में क्या हो takeaways मा market narrow है और ऐसे takeaways में वो आपको दे रहा है सबसे सस्ता तो overall सस्ते में सस्ता नहीं है वो takeaways में सस्ता है इसलिए मुसको कहेंगे focus cost leadership बात आरी ही समझ में तो segment हमारा कौन सा है हमें यह समझना पढ़ेगा clear है clear है clear है अब बात करते है focus differentiation की focus में अपने product को differentiate करना इस narrow market segment में focus differentiation a focus differentiation strategy require offering uniqueness of features that fulfill the demand of a narrow market तो इसकी बात खास बात क्या है यह offer कर रहा है uniqueness of feature लेकिन किस के लिए demand of narrow market large market नहीं है large market में जो पूरा करेगा वो differentiation कहलाएगा लेकिन narrow market में uniqueness जो offer करता है वो क्या कहलाएगा focus differentiation कहलाएगा similar to focus low cost strategy narrow markets are defined in different ways and different settings some firm using a focus differentiation strategy concentrate their effort on a particular sales channel जैसे केवल internet पी बीचेंगे such as selling over the internet only तो आपको मालूम होगा boat boat के जो headphones है वो बिखा करते हैं केवल internet पे flip card amazon पे बिखते हैं तो यह focus differentiation हो गया ना माल तो मैं केवल और केवल बेचूँगा तो ऑनलाइन ही बेचूँगा बाके और कहीं नहीं बेचूँगा मैं तो boat के जो हमारे headphones हैं वो ऐसे बिखते हैं other target particular demographic groups है ना के मैं northern इंडिया में बेचूँगा southern इंडिया में बेचूँगा eastern इंडिया में बेचूँगा western इंडिया में बेचूँगा firms that compete based on uniqueness and target a narrow market are following a focus differentiation strategy for example rolls royale sales limited number of high end custom built cars अब यह बहुत महेंगे होती हैं और केवल कुछ समय के लिए आती हैं rolls royale की anniversary आई तो उन्होंना offer कर दिया हाना ऐससे वो लेके आते हैं इसी तरिके ज़र Rolex की गड़िया आती है Rolex भी अपनी महेंगी महेंगी गड़िया limited edition में निकाला करता है तो यह सब example किसके कहला हैंगे focus differentiation कुछ समय के लिए आया करते हैं बात आ रही है सब को समझ में तो हमने example दे दिया आपको differentiation के rolls royale भी example हो सकता है Rolex की गड़ियां भी example हो सकती है Rolex watches achieve कैसे करें focus strategy को to achieve the focus cost leadership or differentiation following strategy could be adopted क्या adopt करेंगे देखें हम पहला selecting the specific niches niches का मतलब होता है narrow group narrow target group which are not covered by the cost leader and differentiators बड़े वाले इसको cover नहीं कर रहे हैं और आप उस market segment में enter कर रहे हैं तो आपको वो छोटे market पकड़ने पड़ेंगे niches या concentration पकड़ने पड़ेंगे creating superior skill for catering such niche market आप उनको बेटर तरीकी से serve कर सकें ऐसी अपने में सुईधा लानी पड़ेगे generating high efficiency मतलब input to output ratio बढ़िया बनाना पड़ेगा wastage कम करनी पड़ेगे developing innovative ways आपको अपने में innovation लाना पड़ेगा innovative ways लाने पड़ेगे ताकि chain अच्छे से बन पाए advantage क्या है focus strategy की आप premium price चार्ज कर सकते है organization में जब आप उने product and services को इतने unique तरीके से ला सकते है so you can charge premium price दूसरा due to tremendous expertise in the goods and services the organization following the focus strategy offer rival and new entrant में finally difficult to compete तो आपके पास जो इतना experience है शेत्र का वो rivals और new entrant को आपके शेत्र में आने से रोकता है आने से क्या करता है रोकता है बात आईगे सब को समझ में तो advantage ये मिलती है कि हम premium price चार्ज कर सकते है differentiating feature के कारण और दूसरा जो इस शेत्र में हमारा experience है वो किसी भी नए बंदे को आने से रोकता है entry barrier create करता है उस rival को compete करने से रोकता है तो ये वो ही बात है जो हमने पीशे भी पढ़ी थी cost leader or differentiation के अंतरगर फरक केवले इतना है वो बड़े market segment को आई करते है इनका market narrow होता है targeted होता है niche होता है focus होता है disadvantages क्या है focus की आईए disadvantages की बात करते हैं the firm lacking in distinctive competences may not be able to pursue the focus अगर आप में कुछ distinctive competence नहीं है आप में कुछ अलग नहीं है तो आप इस area में क्यों आए नहीं आना चाहिए due to limited demand of product and service cost are high क्योंकि आपका market छोटा है तो आपकी cost of production कई बार high हो जाती है और फिर आप उसको justify नहीं कर पाते in the longer run the niche could disappear to be taken over by the large competitor लंबे समय में ये niche जो आपकी है वो बड़े competitor ले जा सकते हैं अगर उनकी नजर इस पर पढ़ गई उनको लगा इससे भी profit कमाया जा सकता और वो इसमें enter हो गया है तो फिर आपकी problem शुरू हो जाएगी तो ये कुछ disadvantages हैं फोकस की पहला distinctive competence आप में नहीं है तो न उतरें आप इस शित्र में नमबर टू limited demand के कारण cost आई हो जाती है और तीसरा niche disappear हो जाएगी अगर large competitor ने इस पर नजर डाल दी और वो भी ये बनाने लग गया तो तो आप टिक नहीं पाएंगे बात आई कि सब को समझ में तो हमने advantage भी पढ़ी disadvantage भी पढ़ी कैसे achieve करते हैं ये भी पढ़ा तीन तीन चीज़े हमने यहां पर पढ़ ली किसी को कोई दिक्कत है तो पूछे वरना हमने तीनों strategy आई discuss कर लिए हमने cost leadership भी discuss की हमने differentiation भी discuss की हमने focus भी discuss की focus के दो तरीके focus cost leadership भी discuss किया focus differentiation भी discuss किया इस तरीके से Michael Potter की तीन जनर की strategy जो कि profit making non profit making और हर तरीकी की चोटी बड़ी size के organization पर लागू की जा सकती है उनको देखा मैं hope करता हूँ आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा और अगर आपको कोई दिक्कत है chat box खुला पड़ा है आप अपनी problem लिख के हमें बता सकते हैं अच्छा इन classes के बाद भी जब आप इने पढ़ रहे हैं रिवाइस कर रहे हैं तब भी problem आती है तो आप help line number 941-4127-751 पर अपनी problem लिख के भेज सकते हैं हम कोशिश करेंगे within 24 hour आपको किसी भी तरीके से उसका जवाब दिया जाए चाया audio से चाया वीडियो से या आपको किसी भी तरीके से आपकी बातों का जवाब दिया जाए text लिख के दिया जाए हमारी तरफ से 24 by 7 help line उपलब्द है जो आपकी मदद के लिए हमेशा मौजूद है clear हो गए सभी को कोई divert नहीं कोई divert नहीं no divert no divert no divert all clear all clear all clear clinic all clear के head and shoulder all clear clear सभी तरीके से clear आपके आपके बहुत अच्छी बात शाली आईए अब हम एक और strategy की बात करते है जो इन सब से मिलके बनती है जिसको हमने नाम दिया है best cost provider यह माइकल पॉटर ने हमें नहीं दिये लेकिन इन सभी strategy मतलब cost leadership differentiation और focus तीनों को मिलाया जाए तो इससे जो strategy बनती है उसको हम क्या कहते है best cost provider value for money इसका दूसरा नाम क्या है value for money पैसा वसूल strategy है यह कैसी है यह पैसा वसूल सर थोड़ा और डंसे समझाए अभी देखो अभी समझाते हैं आपको डंसे आपके पास में cost leadership होती है broad mass market के लिए overall cost leadership है low cost पे produce करती है आपके पास में broad market में broad differentiation है differentiation strategy है आपके पास में narrow market में focus cost leadership है आपके पास focus differentiation है यह best cost provider सभी से कुछ न कुछ input लेके बन दिये मैं यूं कहूं मैं अगर यूं कहूं यह है यह है cost leader यह है differentiation यह है focus और हमारी यह वाली जो है हमारी यह वाली जो है हमारी यह वाली जो है कि जो cost leader intersection differentiation intersection focus उसको हम कहते हैं best cost बात आईए आपको समझ में यह जो common intersection है तीनों का तीनों की facilities को use करके जो बना है उसको हम क्या नाम देते हैं उसको हम नाम देते हैं best cost is it clear to all of you क्या यह बात सब को समझ में आ रही है is it clear to all of you मतलब इसमें cost leader जैसे गुण भी है सबसे सस्ता इसमें uniqueness भी है differentiation इसमें छोटे market segment की भी ध्यान रखी गई है focus वाले अगर तीनों के गुण एक जगे मिला दिये जाएं दुनिया में सबसे सस्ता दुनिया में सबसे unique छोटे बड़े market सब की demand को पूरा करने वाला तो ऐसी strategy जिसमें सब के गुण समाए हुए है गुणों की जो खान है ऐसे को हम क्या कहते हैं best cost provider पैसा वसूल strategy कोई movie आप देख के आते हैं उसमें आपको star cast भी अच्छी लगती है उसमें आपको movie भी movie की जो theme होती है मतलब जो movie का कहना चाहिए flow होता है वो आपको अच्छा लगता है उसमें आपको fighting sequence अच्छी लगती है action अच्छा लगता है उसमें आपको song sequence अच्छी लगती है तो आपको लगता है इतने पैसों में और क्या मिलेगा तो यह तो पैसा वसूल मुवी होगी हमारे लिए कि हमने आज पैसा वसूल मुवी देख लिए जितना पैसा हम दे किया है उससे ज़्यादा वर्त हम ले किया है तो पैसा जो दे रहे हैं उससे ज़्यादा अगर आपको 12 सर का जो experience है पिछले 34 साल होगा वो आपको कोई नहीं दे सकता 12 सर के जो live kitchen example है वो कोई दे नहीं सकता 12 सर का जो paper data examiner का experience है वो कोई दे नहीं सकता keyword जो हम आपको बता देते हैं वो कोई और बता नहीं सकता क्लास पढ़ाते हैं MCQ क्या आसकते है वह हम आपको बता रहे हैं चैप्टर खत्म हो जाने के बाद हम आपको कॉंसेप्ट के साथ साथ चार और चीज़े बता रहे हैं खिर पुल मिलाके पांच सीज़े आपको इसी प्राइस में बिल रही है तो कुल मिला के पांच चीज़े रोज हो रही है हर चेप्टर में आपके साथ में पहले कॉंसेट पे बात होती है कॉंसेट के बाद M.C.Q पे बात होती है उसके बाद हम लोग चार्ट बुक समरी पे बात करते है फिर हम descriptive question की बात करते हैं case scenario की बात करते हैं इस तरीके जब पूरा काम होता है और यह सब काम हो जाएंगे तो आपके virtual test शुरू हो जाएंगे virtual test में आपके presentation skill को सुधारी जाएगी exam तक आपको unlimited view मिलेंगे आप चाहें जितनी बार देख सकते हैं इस प्राइस में कोई और नहीं दे रहा है आपको तो बत्रा सर की एक classes किस category में आजाएंगी value for money best cost provider में आजाएंगी price में सबसे सस्ती है feature में सबसे unique है छोटे और बड़े हर market segment के need को पूरी करती है बात आई की नहीं सब को समझ में तो बत्रा सर की classes किस category में आती है best cost provider में आती है ठीक है example बत्रा सर classes ठीक है सबसे सस्ती है यह cost leader भी है इस price पे कोई नहीं देता इनमें बहुत सारे differentiation features है और यह छोटे और बड़े market segment तीनों की demand को पूरा करता है इसलिए क्या कहलाएगा यह focused differentiation cost leader से मिलके best cost provider कहलाएगा हमने हमारी classes clear है clear है clear है तो cost में जो सबसे कम हो uniqueness में जो सबसे ज़्यादा हो छोटे market segment की भी demand पूरी करता हो उसको हम कहेंगे best cost provider जो सभी से मिलके बनाएग जैसा कि आप उचितर में समझ में आ रहा है तो तीनों का intersection है इस पर तो आईए बात करते हैं best cost provider की पैसा वसूल value for money की the new model best cost provider strategy is further developed of the three main generic strategy यह किन से बना है further development है इन तीन से it is directed towards giving customer more value for money क्या देता है हमारे को more value for money जितना पैसा हम देते हैं उससे ज़्यादा हम आपको क्या कर रहा है return में दे रहा है by emphasizing on both low cost and up scale differences पैसा हम कम करते जा रहा है feature हम बढ़ते जा रहा है पैसा कम होता जा रहा है feature बढ़ते चले जा रहा है the objective is to keep the cost and prices lower than those or the other sellers या comparable product तो हमें क्या करना है comparable product के मुकाबले अपने prices को कम रखना है लेकिन features को बढ़ते जाना है price को कम करते जाएंगे features को बढ़ते जाएंगे price को कम करते जाएंगे features को बढ़ते जाएंगे तो हम क्या कर रहे हैं best cost provider की तरफ move कर रहे है price को कम करते जाना features को बढ़ते जाना upscale feature करना cost को कम करना best cost provider की तरफ ले जाने की बात है बात आई क्या सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear बोलजी हाँ, बोलजी हाँ, बोलजी हाँ तो आपको ये diagram भी समझ में आ गया होगा बोलजी हाँ, बोलजी हाँ, बोलजी हाँ झाल चलिए तो इतना क्लियर हो चुका है अब इससे फिनिश अप करने का समय आ चुका है ठीक है तो आईए लास्ट कुछ चीजे पढ़के इस चेप्टर के कौनसप्ट पार्ट को आज फिनिश करते हैं फिर हम लेते हैं इसके कुछ MCQ ताकि आज आज आपके लिए एक तरीके का भी हो जाए आपने जो पढ़ा है उसमें से कितनी चीज़ें आपको समझ में आई है Best Cost Provider Strategy Involved Providing Customer More Value for Money Best Cost जो प्रवाइडर है इसका मकसद होता है कि आपको More Value मिले for money By emphasizing on Lower Cost and Better Quality Differences कि आप Cost तो कम करते जाओ लेकिन Feature और Quality बढ़ाते चले जाओ तो Best Cost Provider में दोनों चीज़ें चाहिए हमारे को पहला हमारे को Cost कम करते जाना है Feature बढ़ाते जाना है Cost कम करते जाना है Feature बढ़ाते जाना है तो इसको कहेंगे More Value for Money मतलब जितना पैसा दे रहे उससे जजदा तो हमने आपको In Return उसकी Value प्रवाइड कर दी अब यह कैसे हो सकता है दो तरीके से किया जा सकता है पहला आफरिंग दे प्रोड़क्ट एट लोवर प्राइस देन वाट इस बिंग ओफर्ड बाइड राइवल आप प्राइस उन से कम लो अपने राइवल के मुकावले फीचर दोनों बराबर दे रहे लेकिन एक प्राइस को कम रखे रहे प्राइस को मैंने कम कर दिया तो फीचर दोनों के बराबर है प्राइस मेरी कम है तो नेचरली मुझे पसंद किया जाएगा क्योंकि पैसा मैं कम ले रहा हूँ फीचर दोनों के बराबर है तो एक तरीका best cost provider का यह है कि अपने competitor से जो comparable feature दे रहा है price थोड़ा कम कर दो price कम करके हम best cost provider बन जाएंगे same comparable feature देते वे दूसरा और दूसरा तरीका क्या है charging similar price as by the rival for the product with much higher quality and better दूसरा तरीका है दोनों same price charge कर रहे हैं लेकिन एक ने अपने feature बढ़ा लिए price दोनों का same है लेकिन एक ने का मैं जदा feature दूँगा इसी price में तो इस वज़ए से इसको चुना जाएगा क्योंकि इसके पास same price में जढ़ा feature है तो इसको चुने हैं अपन क्योंकि इसके पास feature जढ़ा है आप अपने feature बढ़ा लो तो आपको चुना जाएगा ये दो तरीके हैं best cost provider के for example android flagship phones of one plus Xiaomi, Oppo, Vivo are all rooting for giving better quality at the lowest price to the customer they are following the best cost provider strategy to penetrate the market so one plus Xiaomi आप याद रखना one plus Xiaomi क्या है example है इसके best cost provider strategy पे आपको best feature दे रहे है price भी आपसे कम ले रहे हैं और ये example है किसके best cost provider के बात आई के सब को समझे में अब आओ इसी श्रिणी में हम एक practical example से एक important question से आपको जो है समझाते हैं कैसे अलग-अलग चीजों को अलग-अलग किया जा सकता है एक practical example से समझते हैं हमन कैसी जनरिक strategy को अलग-अलग माना जाए तो आईए देखें एक practical example activity for Michael Potter generic strategy आओ use the blank space against each business idea to identify with generic strategies आपके पास जो ICI का module है अगर आप उसमें देखेंगे तो यह भरावा नहीं है यह आपको notes में हमने बरके दिया है तो यह वाला हिस्सा हमने बरके दिया है ICI के module में यह blank है जिसको देख कि आपको भरना था तो आपको identify करना पड़ेगा कौन सी strategy की बात हो रही है मैं आपको वो तरीका बता रहा हूं जिसको याद रखके आप ऐसे या किसी और तरीके के example को आसानी से कर पाएंगे पहला Building the best in class headphones with the noise cancellation and premium quality premium word यूज हो रहा है तो premium word किसके साथ यूज होता है differentiation के साथ premium word यूज होता है premium मतलब differentiation premium word is acquaint with differentiation यह differentiation के साथ जुड़ा रहा है तो जब premium word आजा है आप आँख बंद करके differentiation लिख सकते है Second, providing maximum value of feature in the phone which is within the spendable limits of the middle class of India Maximum features within the spendable limits मतलब हम feature इतने सारे दे रहे है और cost उसकी कम रख रहे है तो किसका example हो गया यह best cost का हो गया maximum feature हम आपको दे रहे है price हम कम रख रहे है middle class के साथ से तो किसका example हो गया यह हो गया हमारा best cost का Number 3 Being in a position to dominate the glass manufacturing unit across the country and thus using economies of scale यह economies of scale किसमें यूज होता है low cost में low cost में तो word यूज होता है economies of scale जितना ज़्यादा माल परड़ीज करेंगे per unit cost उतनी कम होती चली जाएगी तो economies of scale low cost maximum value feature best cost में premium quality differentiation नमबर चार targeting the below poverty line individuals below poverty line BPL परिवार जुनको कहते है below poverty line तो यह focus हो गया छोटा market हो गया target market हो गया छोटा market हो गया target कर रहे हैं छोटे market को आप लोग तो यह हो गया हमारा focus क्या हो गया यह हमारा यह हो गया हमारा focus बात हाई क्या कुछ समझ में is it clear to all of you तो अच्छे से समझ ले किस world के साथ कौन सी strategy को coin किया गया है अगर आप premium की बात करते हैं तो differentiation होगा maximum value feature की बात करते हैं तो best cost provider होगा economy जब scale की बात करते हैं तो low cost आएगा और जब आप target कर रहे हैं एक particular group को तो वो focus ही होगा वैसे भी below poverty line क्या है एक अपने आप में focus work है concentrated work है targeted work है तो इस तरीके से आप एक exercise कर सकते हैं और इस तरीके से हम chapter 3 को भी concept के level में पूरा पढ़ चुके तो मैं hope करता हूँ आपने इस पूरी चीज को अच्छे से समझा होगा क्या क्या पढ़ लिया अगर chapter को और वी को याद करें अपन तो chapter का नाम क्या था chapter number 3 strategic analysis internal environment 5 main चीज हमने discuss की सबसे पहले की stakeholder को देखा और उसके लिए हमने medilo matrix को देखा जो की power और interest के बीच मे two dimension matrix को denote करता है high power low power low interest high interest इस तरीके से चार combination बनते थे हमने लोग बताया थे कौन की श्रीणी में आएंगे उसके बाद strategic drivers की बात हुई थी जिसमें हमने industry और market की बात की हमने customer की बात की हमने channels की बात की इस तरीके से हमने strategic drivers के बारे में भी बात की थी clear product and services की बात भी उसके बाद फिर core competence की बात भी कुछ uniqueness कुछ ऐसे features जो आपको दूसरों select बनाते हैं जो दूसरे चाते वे भी copy नहीं कर पाते है वो है core competence और इस core competence के कारण market में मिलती है आपको competitive rivalry में advantage edge over the rival जिसको हम कहते है competitive advantage उसके बाद हमने किया था short analysis S,W,O,T S मतलब strength W मतलब weakness O मतलब opportunity T मतलब threat पहले दू factor internal है बात के दू factor external है internal और external दोनों चीजों का अध्यान मतलब दोनों का अध्यान है अकेला internal नहीं अकेला external नहीं दोनों का अध्यान करते है तो यह होता है short analysis यह planning tool है उसके बाद आज अपने finish up किया पढ़के Michael Potter की generic strategy को जो तीन है cost leadership differentiation and focus cost leadership का मतलब होता है large broad mass market में सबसे सस्ता होके माल को बेचना और इसके लिए आपको क्या करना पढ़ेगा सबसे कम cost रखनी पढ़ेगी economy जब scale पे जाना पढ़ेगा आपको cost reduction method अपनाने पढ़ेगे एक culture बनाना पढ़ेगा organization में हर आदमी cost conscious हो जाए और contentment के लिए फायदा देना पढ़ेगा तो आप बनेंगे cost leader दूसरा है differentiation product में इतना अंतर कर दिया जाए कि लोग आप से लेने के लिए लाला ही तो जाए और उसके लिए आप premium भी charge कर सकते हैं तो features को upscale कर दो product brand image बढ़ा दो product कुछ इस तरीके से बना लो organization के साथ brand loyalty जोड़ दो कि लोग आपको premium देने के लिए तेयार हो जाए यह है differentiation यह दोनों broad mass market के लिए था लेकिन वही अगर आपका market sufficient size का है छोटा है narrow है targeted है लेकिन good growth potential का है तो वहाँ पे आप दो तरीके से काम कर सकता है focus cost leadership उस छोटे target area में सबसे सस्ता और दूसरा focus differentiation उस छोटे target area में सबसे अलग इस तरीके से focus काम करता है एक और strategy जो कि Michael Potter ने नहीं दी है लेकिन इन सब को जोड़ के बनती है जिसमें सब के गुण आ जाते हैं मतलब focus cost leadership के भी गुण है focus differentiation के भी है overall cost leader के भी है और differentiation के भी है सब से मिलके बनती है जिसको हम कहते है value for money strategy वो कहला थी है हमारी कौन सी strategy best cost provider जिसमें सबी के छोटे छोटे गुण मिले नहीं है ये दो तरीकों से अपने चीव की जा सकती है पहला तरीका जितने feature सब लोग दे रहे हैं आप भी देदो price कम कर दो best cost provider होगे या जितने price सब चार्ज कर रहे हैं उनसे ज़्यादा feature आप देदो तो आप हो जाओगे best cost provider फिर हमने एक practical example से इसको समझा कैसे Michael Potter की generic strategy किस keyword के साथ जुड़ी भी है जैसे premium quality या premium word के साथ जुड़ावा है differentiation maximum value features के साथ जुड़ावा है best cost provider economies of scale के साथ जुड़ावा है low cost और below poverty line का target करना targeting word जो है वो जुड़ावा है हमारा focus के साथ में so this completes our chapter number तो देखें chapter का नाम है strategic choices chapter के overview में सबसे पहले हमने broad strategies को पढ़ा broad strategy थी stability growth and expansion retrenchment combination one more time stability growth and expansion retrenchment combination example दिये थे हमने stability पारले जी से growth और expansion पतंजली और reliance से retrenchment जेट सार और एर इंडिया से और combination टाटा एं संस जे जिसके हैं multiple product multiple services उसके बाद second option था strategic exit का तीन example देखे थे हमने turn around divestment और liquidation turn around का मतलब होता है जब इस्ततियां आपके विपरीत हो उन इस्ततियों से lot के अच्छी इस्ततियों में आना है मतलब loss making से break even और break even से profit पे ले जाना आपने आपको पाटा और royal infield bullet का हमने example दिया था और divestment जो है उसको हम partial liquidation कहते है क्योंकि इसमें हम सब कुछ नहीं बेचते एक हिस्सा ही बेचा करते है जबकि liquidation में हम completely बेच दिया करते है plant, machinery, land and so on उसके बाद फिर उस शित्र में काम नहीं करते है example jet, sahara, air और air India का हमने इसमें example लिया था आज हम discuss करेंगे strategic options पे जिसमें बात होगी portfolio analysis method की और उसमें भी हम चार method discuss करने जा रहे है portfolio के, कौन से चार method discuss होगे आज, आज discuss होगा IGOR ends of matrix फिर discuss होगी ADL फिर discuss होगी BCG और last में discuss करेंगे अपन general electric GE मैं हर प्रीत करा है कल थोड़ी सी क्लास लेट हुआ, मेरे को पता नहीं लगा बेटा, हम अगर किसी दिन क्लास आफ करेंगे तो बकाइदे message group में डालेंगे बेटा, broadcast जो आप सब का group बनावाने, जिसमें आप सब चुड़े में उसमें message आएगा, हम क्लास नहीं ले रहे हैं और अगर हमने ऐसा message नहीं डाला है तो फिर क्लास देर सवेर होगी कल कुछ technical glitch आगया था 22 सर के पास अब बेटा तीन तीन broadband connection है, पर दो जो broadband connection कल काम कर रहे थे वो उन्होंने काम करना बंद कर दिया, इसलिए मुझे तीसरा लगवाना पड़ा, मेरे पास इसलिए जब तक बिटा हम off नहीं करते ग्रुप में message नहीं डालते तब तक off नहीं है, लेट हो सकता है थोड़ा, वो message आपको आजाएगा, हमने कहा था हम थोड़े दिर में शुरू करेंगे चलिए, तो आईए totality में एक साथ रखते हैं इसको और समझने की कोशिश करते हैं, चेप्टर चार क्या है, चेप्टर चार का नाम है strategic choices टीन में टॉपिक पढ़ेंगे, broad strategy strategic exit और strategic option strategy, broad strategies जो है हमारी कौन-कौन सी है, stability growth and expansion, retirement, combination stability में है, पारले जी, growth और expansion में पतंजली, reliance, डानी ग्रुप retirement match, jet, sahara, air, india combination, टाटा, इंस, stability मतलब यथा इस्ति जो चल रहा है, जैसा चल रहा है, वैसे चलता रहा है, extra effort नहीं लगाएंगे परसीम level of effort जरूर लगाएंगे और इसमें हमने पढ़ा था, यह do nothing strategy नहीं है, यह do something strategy यह कुछ न कुछ तो करना ही पढ़ता है growth और expansion, stability की बिल्कुल उल्टी है इसमें क्या होता है, हम exponential growth पाते है, महमत ग्रोथ पाते है कुछ नया करते है, नया product, नया services, नये features, हर चीज़ नया करने कुशिच करते है related या unrelated field में retrenchment तब करता है काम जब हम recession में होते है आर्थिक तंगी आई वी होती है depression आया होता है economy में, उस इस्तिती में हम ऐसा करते हैं तब हम कुछ portion बेच जाया करते हैं jet, sahara, यह इर इंडिया ने समय रहता है ऐसा ही किया, और combination उन कंपनियों के लिए जो multiple product और multiple services offer करती हैं, तो उनके सारे product एक साथ एक समय में न तो stability में होते हैं न growth और expansion में होते हैं न retrenchment में होते हैं इसलिए उनके कुछ product stability कुछ growth expansion और कुछ retirement में होते हैं इसलिए इस permutation combination के कारण नया तरीका कहलाता है combination strategy तो broad strategy होगी चार, stability, growth, expansion, retirement, combination फिर हमने strategic exit पड़ा था, तीन, turn around, divestment और liquidation turn around का मतलब होता है जब इस्ततियां आपके खिलाब हो persistent negative cash flow हो आपने कोई business acquire कर लिया, वो mismatch चल रहा हो आप क्या mismanagement चल रही हो, moral बहुत high हो लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ऐसी इस्तती में बुरे इस्तती से लॉड़ के अच्छी इस्तती में आना कहलाता है यू turn लेना या turn around करना बाटा और royal infield bullet ने ऐसा ही किया divestment का मतलब होता है हमने turn around की कोशिश कर ली या हमने लगा turn around से कुछ बैठेगा नहीं तो हमने एक portion जो जबर्दस loss दे रहा था उस loss making division को profit center को sbu को sale कर दिया portion तो यह पूरा नहीं है portion बिखता है इसलिए इसको कहता है partial liquidation और इसके बाद जो तीसरा stage होता है liquidation उसमें complete plant land building machinery सब बेच के business को भी बंद कर देते हैं और उसे मिले पैसे से कुछ और किया करते हैं उसको कहते हैं liquidation या complete liquidation example jet airways सहरा आज option आएगा strategic option का जिसमें portfolio analysis method आएगे यह इसलिए जरूरी है क्योंकि कई सारी company जैसे Reliance है मुकेश अमबानी की company वो petro cam में काम करती है वो कपड़े में काम करती है telecom में काम करती है patrol pump में काम करती है entertainment में काम करती है media segment में काम करती है और भी कई sector में काम करती है इवन IPL में उन्होंने team में लीवी और भी कई games में लीवी है इसी तरह के अड़ाणी group power में है energy में है बहुत सारे sectors में इसी तरह के टाफा एंशन, इसी तरह के पत्ंजली, इसी तरह के एच्छुईल ऐसी सारी कमपनिया जिनके बहुत सारे product हैं, बहुत सारी services हैं जब इस्ततियां अच्छी होती है, तो क्या करना चाहिए? जब इस्ततियां विपरीत हो जाए रिसेशन आजाए तो क्या करना चाहिए इन सब चीज़ों को Portfolio Analysis Method में डिस्कुस किया जाता है जिसको हम कहते है Strategic Option ऐसे चार मेथड हम डिस्कुस करेंगे अपने कोर्स में जो एक्जाम में पूछे जाते हैं आइगर एंसोफ मेट्रिक्स एडियल आर थर डी लिटल मेट्रिक्स बॉस्टन कंसल्टिंग बीसीजी मेट्रिक्स और चौथा रंतिम जन्रल एलेक्ट्रिक और मिकेंजी द्वारा बनीवी जन्रल एलेक्ट्रिक मैथड सर आप पूरा कोर्स ही ऐसे पढ़ा देंगे दिमाग में हमारे बठा देंगे बिलकुल बच्चा पूरा कोर्स इसी तरीके से दिमाग में दई की तरह जमा दिया जाएगा आपके क्योंकि आप पड़ रहे हैं बत्र सर के पाल जिनोंने पूरी की पूरी management की study किये बिटा उन से जिनोंने management के सिधान प्रति पादित किये उनका नाम है Michael E. Potter, Living Legend बत्तरासर बिटा उनके student रहे हैं तो बत्तरासर अगर आपके गुरू है तो वो बत्तरासर के गुरू है तो बिटा management की technique भी बताते हैं इसलिए हर चीज आपके दिमाग में इसी तरीके से बैठ जाएगी जैसे पिछले सारे तीनों chapter बैठे हुए और ये चौथा chapter भी आज खित्म करेंगे हम तो आपके दिमाग में हर बात बैठ जाएगी जल्दी से मुझाएब बताएं चैट बाक्स में अपने अब तक जितना पड़ा है और 12 सर के साथ आप classes में हो क्या हर चीज आपको अच्छे से समझ में आ रही है क्या हर कॉंसेप्ट आपको clear है क्या हर एक दिमाग में गूंज रहा है क्या उसके एक्जामपल आपको याद आ रहे कि नी आ रहे जल्दी से बताएं मुझे चैट बाक्स पर सभी लोग बताएं सभी बच्चे कह रहें यस एक एक कंसम्ट दिमाग में हमारे क्लियर है क्रिस्टल क्लियर है कोई जावट नहीं है हमारे को नो दावट और डावट नो डावट जावट बहुत अच्छी बार बहुत अच्छी तो मैं दू मिनिट के लिए यह आपके सामने रख रहा हूं फटा फट से दिमाग में खुली आंखोंसे इसको याद करनो तो आई ये बात करते हैं अपन स्ट्राटेजिक आप्शन्स पे सीधा ठीक है मैं क्विकली ले लेता हूँ हमने पड़े तीन लेवल होते हैं टॉप लेवल, मिडिल लेवल, लो लेवल, टॉप लेवल पर थाट प्रसेस होता है कॉर्परेट स्ट्रेजी बनती है, मिडिल लेवल पर डिटेलिंग होती है बिजनस लेवल स्ट्रेजी बनती है, लो लेवल पर एग्जेक्यूशन होता है functional level strategy बनती है, strategy सभी level पर बनती है William, Gluck और Jage के शब्दों में चार जनरे की strategy होती है stability, growth और expansion, retrenchment और combination इन्हें grand और directional strategy भी खा जाता है लेकिन Michael Potter के अनुसार competitive strategy तीन है cost leadership, सबसे सस्ता बेचना, differentiation अलग करके बेचना और focus, छोटे market segment के लिए सस्ता या अलग करके बेचना focus cost leadership या focus differentiation और फिर इसके तहत हम functional strategy बनाते है जो individual department के level पर होती है, जैसे marketing, finance, human resources, logistic and so on अगर हम सारी strategy को कहीं एक जगे table में classify करना चाहें तो तीन प्रकार के classification है, according to level, तीन level होते हैं, top, middle और low यहां पर strategy होती है, corporate, business और functional, stages of business cycle जो होती है, वो product life cycle के अनुसार बनती है जो S-shape curve में बनती है, यहां पर तीन, चार stages है, entry, oblique, introduction state जिसमें market penetration strategy आती है, फिर आती है growth state, जहां growth और expansion आती है फिर आती है maturity state, जहां stability आती है, जहां आती है decline state, वहां retrenchment और turnaround इस्तती आती है बात आईगे सब को समझ में next step competition oriented, competition जो strategy है, वो है cost leadership, differentiation और focus collaborative strategy है, जो मिल कर करती है, external environment से joint venture, murder and acquisition और strategic alliance मेरे ख्याल से इतना सब कुछ हम पढ़ चुके हैं, दुबारा से आपको clear हो रहा होगा इस पे MC को या बड़े सवाल हो सकता है उसके बाद हमने बताया था, corporate strategy की चार broad category है stability, expansion, retrenchment and combination जिसको चितर कनुसार भी बताया था फिर हमने इसके basic feature बताया थे, stability का मतलब होता है firm अपने same business में रहती है, current product market को इडील करती है same level effort लगाती है, satisfied है with incremental growth expansion में significant growth चाहिए, जिसको मेहमत और exponential कहते है यह current business या different business में भी हो सकती है existing business हम related या unrelated भी हो सकते हैं बात आई सब को समझ में next retirement, retirement का मतलब कुछ activities को कम कर लेना क्योंकि हमें लगता है, इस्ततियां हमारे विपरीज जा रही है तो हम कुछ business को drop कर देते हैं, सारा नहीं कुछ को drop कर देते हैं, sale out कर देते हैं इसको हम कहते हैं, retirement, retirement की तीन इस्ततियां है turn around, divestment और liquidation और इसको हमें strategy exit के तहद पढ़ते हैं इसके लिए जो topic हमारे लिए लिखा गया है, वो क्या है strategy exits turn around divestment और liquidation उसके बाद हमने combination पढ़ा था, जब strategy आ, permutation, combination में यूज आती है stability, expansion, retirement तो इसे हम क्या कहते हैं, combination कहते हैं stability strategy का परसूट चलनी चाहिए, जब आप same business में continue करना चाहते हैं, same stage पे और maturity stage में पहुँच चुके है, product life cycle के इसको हम do nothing strategy नहीं कह सकते हैं, इसे do something कहेंगे, क्योंकि same level of effort तो करने पढ़ते हैं फिर हमने characteristic पढ़ी थी, किसकी stability की हम same business में रहते हैं, same product में करते हैं, same level of effort लगाते हैं, functional efficiency incremental भी में है redefinition of business नहीं वा करती है, ये एक safety oriented strategy है, status को है मेरे साथ revise करते चलें मिटा, बत्रासर कर रहे हैं, breathless revision ठीक है, मतलब बत्रासर revise करेंगे, आप अपने घर पे सांस रोक लो ठीक है, बत्रासर यां पढ़ाएंगे, आपको घर पे सांस रोक लेनी है, इसको कहते है breathless revision, तो इससे क्या होता है, सारे concept clear होते चले जाते है seriously मत ले लेना, उन्हीं सांस लेना, बंद करतो और मालूपड़ा कुछ और हो जाए घर वाले मुझे फोन करके बोलें कि आपने ऐसा क्या कह दिया, बच्चे आपके बाद अक्षर शह मानने लगे, और उन्होंने सांस रोक लिए अब दुनिया में ही नहीं है, ऐसा मत कर लेना इसमें business की redefinition नहीं होती है, यह safety oriented है, status को है यहाँ पे fresh investment की जरूत नहीं पढ़ती है, risk भी बहुत कम हुआ करती है यहाँ हम existing resources पे ही अपना concentration किया करते हैं और growth objective modest होता है reason क्या है यहाँ पे, जब आप maturity stage और PLC में पहुँच जाते हैं तो इसको follow करना चीए और आपका staff comfortable feel करता है, जो चल रहा है उसमें तो status को follow किया जाता है environment अगर relatively stable है, तो हमें भी बहुत ज़्यादा अफरा तफरी करने की जरूत नहीं हुआ करती है अगर कई लोगों को लगता है कि कुछ भी नया करने से threatening हो जाएगा तो stability पे चलना चाहिए तो start-up stability है कि कुछ और है, start-up समय सा growth चाते है, इसलिए वो कभी stability भी नहीं रहते है वो growth और expansion पाथ पे चला करते है growth और expansion बिल्कुल उल्टा है stability का, यहां business की redefinition होती है, business का enlargement होता है, substantially investment को increase किया जाता है dynamism, vigor, promise और successes के चार गुण है, नया product, नहीं technology, नया market में हम जाते हैं, unknown और इसकी पात पे हम चलते है characteristic क्या है, बिल्कुल reverse है, stability की, यहां पे business का redefinition है, यह opposite of stability है, यहां rewards जो है, वो high है, risk भी बहुत हाई है यहां business growth होती है, महमत होती है, exponential होती है, renewal of business होता है, fresh investment की जरूत पढ़ती है highly versatile है, कई permutation combination देखने को मिलता है, तो strategy root ends के intensification और diversification intensification same business के लिए है, diversification में same और different business भी adopt किया जा सकता है major reasons क्या है, जब environment में एजी से बदलाव आता है, तो जरूरी हो जाता है कि हम भी organization के तौर पे तेजी से बदलाव करें product और service line में, कई बार organization के जो CEO होते हैं, वो अपने आपको satisfied पाते हैं, जब उनको लगता है growth oriented organization को head कर रहे हैं, ऐसा करने से market point का control और नियंतरन बढ़ जाता है experience curve का फायदा और scale of operation हम यहां से उठा सकते हैं, इसके लावा intensification, diversification, acquisition और murder इसके example हो सकते हैं, expansion में, दो प्रकार के growth strategy हैं, internal और external, internal में है intensification, diversification, intensification same field में, diversification same or different field में होता है, external का मतलब होता है बाहरी फर्मों से, अंदर से नहीं, अपने resources से नहीं, बाहर दूसरी फर्मों से मिलकर काम करना strategic alliance, murder and acquisition और joint venture ऐसे कुछ तरीके हैं, internal growth में intensification, diversification देखें इसके लिए हमने तरीका देखा था, जो आईगर अंसौफ में हम बताया गया है, आईगर अंसौफ कहता है, इसके चार तरीके होते है market penetration, market development, product development और diversification, market penetration का मतलब होता है, existing product को existing market में ज़्यादा बेचा जाए जैसे जीओ, अभी 37% पे बैठा है, यह चाहेगा, 40 हो जाया, 42 हो जाया, तो ज़्यादा माल बेचना का तरीका, अगर वो अपनाता है, तो market penetration है इसके लिए वो product में featureal advances ला सकता है, frequency of use बढ़ा सकता है, usage बढ़ा सकता है market development का मतलब होता है, आप नया market विकसित करते हो, North India से South India में जाते हो, South से East India में जाते हो या किसी और देश से भारत में आते हो, बारत से किसी और देश में जाते हो, वोड़ाफोन भारत में आया, एपल भारत में आया, फॉक्स वेगन भारत में आया, भारत ही ये company हैं दुनिया में गई जियों के example से समझ सकते हैं, market development, Vodafone in India से समझ सकते हैं, product development, 6G technology के बहुत जल्दी BSNL देगी भारत को, ऐसा हमारे मंतरी अनिलवैशनवजी कहा रहे हैं, और diversification के दो तरीके related, same field में, unrelated, different field में काम करना, expansion और growth जो होते हैं, वो दो तरीके से होती है, same or different field में, same field को अपन कहते हैं, intensification, different को अपन कहते हैं, diversification, अब जो broad category हैं यहां पे वो है, same field में काम करना, that is, concentric, same, conglormate, मतलब different, तो एक same में हैं, और एक different में हैं, same वाले को कहते हैं, concentric related business, और conglormate होता है, unrelated business, जिसका पुरा इसके चार तरीके हम देखते हैं, vertical integration, horizontal integration, concentric और conglormate, vertical integration का मतलब होता है, product process में ही बने रहेंगे, product process में ही बने रहेंगे, और vertically या तो पीछे की तरफ बैकवर्ड जाएंगे, या हम forward आगे की तरफ आएंगे, तो जैसे, अगर एक company है, जो की, अपना एक product बनाया करती थी, जैसे Camlin अपना pen बनाया करते थे, और कल को वो ink भी बनाने लग जाए, raw material की तरफ चले जाएं, तो ये backward integration, vertical का ही example कहलाएगा, और इसी तरीके जए Camlin खुद के store डाल दे, खुद के store खुद डाल दे, तो इसका मतलब वो sales और marketing में चला गया, आप ये जाना कहलाएगा forward integration, मै vertical integration, ये क्या कहलाता है, vertical integration कहलाता है, यहाँ जो कुछ हम करते हैं, खुद से करते हैं, अपने resources से, बार से कोई मदद नहीं लेते हैं, Camlin पैन वाला backward integration करके Camlin इंक बनाएगा, और forward करके Camlin के store डालेगा, Reliance Fresh, जो हमारे franchise stores हैं, अगर वो अपने खुद के farmhouse करेज लेते हैं, Reliance Fresh, farmhouse ले लेता है, तो backward integration है, Reliance delivery करने लग जाए, तो forward integration है, यह हमने देखा था, example के तोर पे, उसके बाद horizontal integrated diversification का मतलब होता है, हम immediately अपने competitor को acquire करें, जैसे Walmart acquire करता है, flip card को, flip card करता है, Mintra को, Adidas करता है रिबॉक को, acquire होता है, यहाँ पे acquisition is must, अपने immediate competitor को acquire करना ही यह कहलाता है, आरिश कह रहा है, मुझे आज मिल गई बुक कैसी लगी बेटा, कैसी लग रही है, अरे कैसा लगता है, अरे अच्छा लगता है, अरे बत्रसर की बुक से, पढ़ना कैसा लगता है, बताओ रहे, आगे बढ़ते हैं, diagram से हमने समझा दिया था, कि कैसे manufacturing company raw material की तरफ जावे तो backward है, और after sales service की तरफ आवे तो forward कहलाएगा, उसके बाद हमने पढ़ाया था, यह unrelated है, disjoint है, कोई linkage exist नहीं करता, कोई connection नहीं है, पीछले साथ में, जैसे cement बनाने वाली company, rubber और steel बनावे टाटा, तो यह कहलाएगा, हमने एक्जामपल दिये थे दो, भारती ग्रूप ने सबसे पहले एर टेल नाम पर टेलीकॉम प्रड़क्ट इंट्रीउस किया, फिर भारती एकसा life insurance, फिर digital tv set-top box और उसके बाद FM radio हर काम पहले से अलग है, कोई लेना दना नहीं है, पीछे से उसका, disjoint है, unrelated है, यह कहलाए कोई लेना दना नहीं है, एक्जामपल किसका है, यह कहलाता है, डिफरेंट वाले फील्ड में काम करना, फिर क्या इतना सारा expansion करना unrelated field में जाएजे, बिल्कुल जाएजे, जब आप unrelated field में अपने आपको expand करते हैं, तो एक नया ग्राहक वर्ग तयार होता है, उस नया ग्राह जो सकते तो इसको प्रोड़क्ट बेज सकते हैं, उसको कहते हैं, से तो लग अलग लग सकते हैं, तो अलग अलग ग्राहक वर्ग को हम जो अब तक नहीं देते थे वह इंट्रिद्जूस करते हैं, इस लिए growth unrelated field में पाना जरूरी है, अच्छा है, एक तरीका और है, उनुका मतलब क्या होता है नए प्रोड ले क्या नाना एक फीचर ले चाना जैसे एपल का उदारण दिया जाता है Microsoft का उदारण दिया जाता है और दिया जाता है यह सब लोग अग्रणी कंपनिया हैं इंवेशन के मथ्यम से Microsoft गूगल यह सब करता अग्रणी है this me तो इनोवेशन जो होता है यह existing प्रड़क्टों में अपग्रेडेशन लाता है इससे आपको market share बढ़ता है, revenue बढ़ता है, profitability बढ़ती है और सबसे खास बात, customer में satisfaction आता है, नई चीज़ जैसे यह नया course, अब तक हम पुराना course sale करते थे, वो पुरानी recordings थी, अब यह नया course है नई recordings है, नई चीज़े मिल रही हैं आपको, तो जब आप भी classes को देखते हैं, अगर कोई पुराना student पास नहीं और अभी यह नई classes लेता है, तो उसको भी जमीन आस्मान का अंतर नजर आता है, नई recordings मिल रही हैं, नए notes मिल रहे हैं, नए examples मिल रहे हैं, जो पुराने नही innovative solution आए हैं, Microsoft के Bill Gates के शब्दों में, अगर कोई complex problem है, जिसको solve होने में ज़्यादा समय लगता है, तो उसको किसी lazy आदमी को सौपना चाहिए, क्योंकि वो lazy आदमी अपने nature के कारण, ज़्यादा तो काम करेगा नहीं, तो वो उस problem को solve करने का को innovative तरीका ही निकालेगा, आप आपने intelligent आदमी को दिया, तो problem का solution लंबा हो सकता है, लेकिन lazy आदमी को दिया आपने, तो वो चाहेगा कि इसका कोई innovative solution निकाले, जिसमें मुझे महनत कम करनी पड़े, तो Bill Gates समेशन कहते थे complex problem को solve करने के लिए lazy विक्ति को काम पे लगाओ, आपको innovative solutions मिलेंगे, ठीक है, next है जैसे solar है, wind है, इन सब में काम करना नया innovation है, increase productivity, simplification हो जाता है, जब आप productivity बढ़ाते हैं, अपनी automation करते हैं, तो simplicity बढ़ती है आपके, और इससे हमारे काम पहले से अच्छे हो जाते हैं, हमारी productivity बढ़ जाती है, जैसे chartered accountant offices में, MS, Excel, और अब उसके अंदर हम artificial intelligence, chat, GPT का भी use करने लगे हैं, तो उससे हमारा काम आसान होने लग गया है, उसके बाद एक competitive advantage मिलती है, क्योंकि आप innovator माने जाते हैं, नया कुछ करने वाले माने जाते हैं, दूसरे लोग पुरानी लकीर पर ही चलने वाले हैं, आप कुछ नया करने वाले हैं, तो इससे आपके कुछ न कर पा रहे हैं, तो इमिरेटली किसी और company के साथ मिल जाओ, या फिर उसके साथ काम करना शुरू कर दो, यह attractive और tempting proposition है, इससे हमारी चीजों के बीच में, physical facilities और technical और बाकी skills में बड़ोतरी हुआ करती है, सेनर्जी आती है, तो merger acquisition वैसे तो दो अलग अलग चीजे हैं, तो आ जानी दोनों entity का अस्तितों खतम हो जाता है, एक नई entity का निर्मान हो जाता है, इसके लिए मैंने एक छोटा सा गाना भी आपको बताया था, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते, मर्जर होता है यह, और मर्जर का example हमने दिया था, मैं और तुम मिलकर हम बन जाते, A is Brookbond, B is Lipton India, company बन गई Brookbond Lipton India Limited, A है Vodafone, B है Idea, दोनों नों मिलके बना दिया Vodafone Idea Limited, ठीक है, दूसरा है acquisition, acquisition में क्या होता है, एक बड़ी financially strong company, छोटी financially weak company, जिसकी स्तती खराब रखी है, उसको unfriendly terms पे generally acquire कर लेती और उसका स्तित्यों समाप्त कर देती है, तो अब A और B में से जो बड़ी company है, A का ही existence होगा, B उसमें खतम हो गई, मर्ज हो गई, खतम हो गई, acquire हो गई, तो ये तरीका क्या कहलाता है, Tata ने acquire किया chorus को, chorus को acquire करके chorus का स्तित्यों समाप्त कर दिया, company या मूल बानी जाती है, Tata, ठीक है, इसके लिए में लिगाना बनाया था, तुम है अपना बनाने की कसम खाई है, हाँ हाँ खाई है, तुम है अपना बनाने की कसम खाई है, हाँ हाँ खाई है, असके तो समाप्त कर देगा ये, तो ये दो तरीके हमने पढ़े थे, instant expansion के लिए उसके बाद मर्जर के चार तरीके डिसकुस वेते हैं और यहां वर्ड इसके लिए को जनरीक है होरीजन्टल का मतलब होता है सेम इंडस्ट्री में अपने को अपने साथ मिला लेना मर्ज कर लेना एक नई एंटिटी बना देना दो एक्जामपल हम पड़के आएं बुरूपॉंड लिप्टेन इंडिया लिमिटेड और वोड़ाफोन आइडिया वर्टिकल मर्जर का मतलब होता है सेम इंडस्ट्री में रहते वे बैकवर्ड या लिप निटाथ है एसज बातरूम फ़र्णीशिनग् फिंग के पास Сेल्स चैनल नहीं था एशेंड पीकिटेड आया निहीं लिम्रीट您कर ये जहां च की प्रजस्ट बहुत तगडी है एसस बात्रूम फरनीशिंग फिटिंग भी पहुंच गया जा पहले केवल शहरी शित्रों में सिमित था नेक्स्ट एक को जनरिक जिसको कंसेंटरी कहते हैं एक्जिस्टिंग के साथ काम कर लेना जैसे कैमलिन जैसे कैम जैसे हां जैसे इस्टर्लिंग रिजॉर्ट जर्ट जो की रिजॉर्ट वाली कंपनी है वो थामस कुक के साथ जो बुकिं करती है उसके साथ मैं हात मिला लेती है तो यह कैलाएगा को जनरिक क्या साथ काम करने कोजनरिक या कंसेंट्रिक नेक्स्ट है Congloromid जो इसका नाम है वैसे ही है यह disjoint है कोई connection नहीं है कोई linkage नहीं है unrelated होता है है ना पुराने से कोई लेना देना नहीं है जैसे TV18 ग्रूप जो रागव वहल का था जिसमा IBM 7 जैसे channel है CNBC आवाज और CNBC English वाला channel है हना Home Show 18 जैसे channel है वो सारे के सारे हमारे मर्ज ह कंपनी में हैं मुकेश मानी की कंपनी में तो entertainment कहां आ रहा है पेट्रोकेम में कोई लेना देना नहीं है एक्जामपल इस को कॉन्ग्लोरोमेड पिर उसके बाद हमने बात की थी आपको स्ट्रेटिक अलाइंस की जब दो या दो से अधिक बिजनसेस इंडिवीज्वली जो खुद अचीव नहीं कर सकते हैं मिलकर किसी एक सर्टेन अबजेक्टिव को अचीव करना चाहते हैं अपनी अपनी entity को बनाए हुए खोनी जाती है जो अपनी अपनी entity बनी भी है और हम मिलकर काम करेंगे एक अबजेक्टिव के ताहर तो हम इसे कहते हैं strategic alliance के साथ किया तोशिबा ने जनरल इलेक्ट्रिक के साथ किया तोशिबा ने अपल के साथ किया तोशिबा ने Microsoft के साथ किया ताकि कुछ नया कर सके जो वो इंडिविजली करने में सक्षम नहीं हो पारे थे तो strategic alliance भी एक तरीका है external जहां हम दूसरी फर्मों के साथ एक common objective को ध है is everything loud and clear to all of you फटा पट से chat box में मुझे बता है कि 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 सबी कह रहे है यसर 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 समझ में आ रहा है अब बात करते है एडवांटेज के स्ट्रेटिक अलाइंस के पहला बेनेफिट है हम ज्यादा बड़े production और वाल्यूम पर काम कर सकते हैं तीसरा है strategic advantage राइवल्स जो है उन्होंना आपके साथ हाथ मिला लिया है तो आप मार्केट में राइवलरी नहीं चलेगी हम मिलके मार्केट को कबजे करेंगे competitive advantage मिलती है resources के pool होने से हमारे को चौता है political advantage कई बार किसी देश में local company को साथ लेके व्यापार किया जा सकता है तो वहां पर हमारे को ये strategic alliance create करने से उस देश में entry आसानी से मिल जाती है हमने example दिया था run back सी ने अपनी कुछ दवाई बनाई थी cancer के लिए उसे entry नहीं मिल रही थी US market में क्योंकि US market की शर्ते बड़ी कठिन थी दवाईयों को वहां पर introduce करने की तो उन्होंने दाइची नाम की company के साथ strategic alliance किया और immediately American market में अपनी दवाईयों को बेच दिया तो ऐसा कर सकते हैं हम this advantage कै फायदे है तो कुछ problem भी है problem यह है कि ह हमने दोनों एक दूसरे की हमने skills को सीख लिया दोनों ने एक दूसरे के काम करने के तरीके को सीख लिया तो आज जो गहरे मित्र हैं कल जब यह अलग होंगे तो एक दूसरे के गहरे शत्रू होंगे क्योंकि हम जानते होंगे अगला कहां कमजोर है अगला क्या करता है कैसे क करता है तो उसका काउंटर हम अपने पहले से त्यार रखेंगे इसलिए लिए जाता है जो आपका घहरा मित्र होता है वही बात विगड़ने पर आपका घहरा शत्रू बन जाता है क्योंकि आपके बारे में सब कुछ जानता है क्योंकि आप भी ने उसके साथ knowledge और skills share की थी trade secret share किये थे अब वही आपको नुकसान पहुचा रहा है तो ally आपका क्या हो जाएगा future का opponent हो जाएगा उसके बाद हमने strategy exit में तीन तरीके पड़े थे जब organization recession के दौर में चल रही होती है और सब को ठीक नहीं चल रहा होता है तो फिर हम क्या करते हैं problem area find out करके उसके solution को निकालने कोशिच करते हैं या तीन तरीके के retirement strategy काम करती है पहला अगर हम वो तौर तरीके अपना दे जिससे हम process of reverse पे चले जाएं मतलब नुकसान से फाइदे की स्तती में आ जाएं तो हम इसे कहेंगे turn around strategy जैसा बाटा और रॉल फिल इंफिल्ड बुलेट ने किया तो इसको कहेंगे हम turn around अगर आप loss making unit को countdown करते हो, SBU को बंद करते हो और reduce करते हो कुछ functions को perform कर रहे थे, तो इसको हम divestment या partial liquidation कहेंगे तीसरा, अगर आप total activity बंद करते हो, abandon करते हो, plant machinery बेज देते हो, business से बाहर आजाते हो, पैसा लेके तो फिर हम इसे total liquidation का नाम दिया करेंगे, turn around की बात पहले करते है, retrenchment जो internally किया जाता है उसे turn around कहा जाता है, और जो externally करते हैं, उसे अपने liquidation का नाम दिया करते हैं internal retrenchment के लिए आपको अपनी internal efficiency को बढ़ाना होगा, और इसके लिए कुछ हमारे पास में certain condition और indicators है जो की danger signal बताया करते हैं कि कब हमें कर लेना चाहिए, क्या, turn around विल्कुल सही कारिश, persistent negative cash flow लगाता है, आपके यहां से पैसा balance sheet में से कम होता चला जा रहा है, flow होता चला जा जा रहा है, बाहर निकलता चला जा जा रहा है, नुकसान होता चला जा जा रहा है Uncompetitive product है, आपके market share decline कर रहा है, physical facility deteriorate हो रही है, stop बहुत ज़्यदा है, छोड़ छोड़ के लोग चले जा रहे है, moral आपका खतम हो चुका है, आपको लगता नहीं है, हम market में survive कर पाएंगे और आपके management ठीक नहीं है, ऐसी परस्तितियों में हमें करना चाहिए, turn around, action plan का है, turn around का 5 अलग अलग स्तियां होती है, turn around की पहली स्तिय होती है, assessment of current problem, पता लगा हो हमारी problem किस वज़े से, root cause उसका क्या है, जैसे BSNL के बात करो तो root cause क्या है, uncompetitive product, market कहीं और जा रहा है, BSNL पता नहीं क्या कर रहा है, अब उसमें सुधार ला रहे है, 6G के बाद में आएंग competitive price के मामले में और physically product के मामले में, stage number two, analyze the situation and make a strategic plan, अब आपको वो plan बनाना पड़ेगा, जिससे आप अपने goal अचीव कर पाऊ, तीसरा, implement the emergency action plan to stop the financial losses, crisis, और bleeding, अगर आपको लगता है कि immediately, मुझे कुछ हिस्सों पे ध्यान देना चाहिए, जहांसे मुझे नुकसान ज्यादा हो रहा है, तो उनिस्सों पे काम करना क्या कहलाता है, implement the emergency plan होता है, चौता स्टेज होता है, restructure the business, अब क्या करो आप बिजनस में, जो काम नहीं आ रहे हैं, जिन से loss हो सकता है, जिनको नहीं चलाना चाते है, जो mismatch है, आपकी इच्छा नहीं होने, drop कर दो, और drop करना और बा स्टेज से जब हम निकलते हैं, तब जाके हम बनते हैं, workable action plan, बात आई के सब को समझ में, turned around के case में, शली, आगे बढ़ते हैं, उसके बाद, important elements क्या है, turned around के पहले देखा, आपने management में changes करो, change in the top management, credibility action build करो, टीवी में add दो, लोगों से कह लो आओ, सब ठीक ठाक है, external pressure neutralize क करो, quick payoff activities develop करो, cost reduction method law, revenue generate करो, acid liquidate करो, और better internal coordination विक्सित करो, बात आई समझ में, यह सब है, important element of turned around, फिर हमने divestment के बारे में पढ़ा था, divestment का मतलब, sale or liquidation of a portion, यहाँ खास बात है, पूरा नहीं, एक portion की बात हो रही है, पूरा करतोगे तो liquidation है, portion करोगे तो वो divestment में, major division profit center SBU, जहां भी दिक्कतारी उसको करो, यह एक तरीके का rehabilitation plan होता है, restructuring plan होता है, इस्ततियों को सुधारने के लिए, और अगर आपको लगता turn around नहीं करना चाहिए, हमें सीधा जाना चाहिए, आगे तो divestment सीधा भी अपना सकते हैं, divestment कब adapt करना चाहिए, जब आपके acquired business क आप mismatch पाते हैं, और आपको लगता बना गलत business acquire कर लिया, तो मुझे इसे छोड़ देना चाहिए, फिर persistent negative cash flow, यह आपके और समस्या है, competition meet out नहीं कर पा रहे हैं, technological degradation चाहिए, पैसा नहीं है, आपके पास में better alternative available है, आप यहां क्यों लगे हैं, characteristics कुछ ऐसी हैं, कि कुछ activities को हम divest करते हैं, sale out करते हैं, और कुछ पैसा जो बनता है, उसको restructure plan में लगाते हैं, divestment को एक integral part की तरह माना जाए, और इससे कोई भावनात्मक लगाव न रखा जाए, तो ज़्यादा बढ़िया होगा, major reasons क्या है, आप existing business में partially या wholly नहीं रहना चाहते हैं, तो आप retracement अप मिसमैच साबीत हो रहा है, तो उसे छोड़ दो, persistent negative cash flow है, तो हमें करना चाहिए, severity of competition और आप meet out नहीं कर पा रहे है, तो करना चाहिए, टेक्नल अबरेटेशन की जरूत है, और हम cope up नहीं कर पा रहे है, करना चाहिए, better alternative available है, तो यही क्यों करें, छोड़ के कुछ और न करे अब बात आती है, क्या turned around, केवल और केवल loss making का करना चाहिए, बिल्कुल नहीं, turned around का मतलब यहाँ पे होता है, efficiencies, आप poorly perform कर रहे हैं, उसको बढ़ाना चाहते है, तो poorly performing organization के लिए, चाहिए वो profit making हो, loss making हो, सब के लिए turned around किया जा सकता है, बात आई क्या सब को समझ में, clear है clear है, clear है, बिल्कुल, तो यहां तक अबन पढ़ चुके है, आज हमने आगे बात करनी है, strategic option से, तो हम portfolio analysis को शुरू करने जा रहे हैं, उससे पहले अगर आपकी कोई समस्या है, इतना जो हमने पढ़ लिया, उसमें कोई दिक्कत है, तो वो पूछ ले, महरप्रीत क्या कह रह है, बिल्कुल मर जोगी, उसका तो existence खतम होना जाना चाहिए, बिल्कुल company ने किया नहीं है, क्योंकि जो लोग मिंत्रा से चुड़े वो मिंत्रा को ही देखना चाहते है, अगर मिंत्रा अटा देंगे तो लोग शायद हो सकता ना है, ठीक है, तो आप अच्छे से समझो, सम लेकिन उसने मिंत्रा का existence खतम नहीं किया, क्योंकि लोग मिंत्रा के नाम से जो जुड़े वे थे, वो मिंत्रा पे ही आना चाहते है, वो flip card पे नहीं जाना चाहते है, तो एक marketing tactics के तोर पे उसको जीवित रखावा है, वरना मर जोके उसका existence खतम ही है, एक तरीके से केवल brand name चल रहा है, इसी तरीके दे फ्लिप कार्ट में 80% acquisition वाल्मार्ट का हो चुक है, लेकिन चुकि वाल्मार्ट एक अमेरिकन कंपनी और फ्लिप कार्ट एक इंडियन कंपनी बोली जाती है, और इस समय देश में देश भावना उफान पर है, तो वाल्मार्ट को हो सकता है, आपार चला रहा है, जब कि उसमें maximum पेसा किसका लगावा है, अमेरिकन लगावा है, इसी तरीके देश आपको मालूम होगा, make my trip, ये एक इंडियन कंपनी थी, इसमें अभी चाइना का पैसा लगावा है, ठीक है, हुआ क्या भी, जैसे हमने माल्दीव वाला किस्सा देख और हमने आपकोड करना शुरू किया, तो लोगों ने make my trip पे जितनी cancel की थी booking, वो बहुँ ज़्यादा थी, क्योंकि लोगों को पता चला इसमें चाइना का पैसा लगावा है, और चाइना जो है, वो उसी ने भढ़काया है, किसको, मौल्दीव की राष्टपति को, फायदा उठाते हैं, उसमें सारा पैसा इंडियन औरीजन का है, तो उसको फायदा वाइस का, इसलिए कई बार हम मर्ज करने के बाद भी उस brand name को जीवित रखते हैं, ताकि उससे जुड़े वे customer, जिनका बावनात्मक लगाव है, वो उसी से जुड़के चीजे लेते रहे हैं, खतम नहीं करते हैं, खतम कर देने से हो सकता, customer भी हमसे मूँ मोडल है, तो यह एक marketing decision है, clear है, clear है, clear है, मेरे ख्याल से महर प्रीत को clear है, तो समझ गया, महर प्रीत, बाकी बताओ भई, सबको समझ में आ गया है, is everything clear, 110% clear हो गया, ओहो, जितना समझ न था, उससे भी 10% ज्याद़ समझ गया हूँ, शालिए, आईए तो बात करते हैं, अब लोग, strategic option की, strategic options के तहत हम पढ़ेंगे, portfolio analysis method, यह किन के लिए है, यह उन company के लिए है, जो बनाती है, multi product, जो है multi brand, यह केवल उनके लिए है, हर एक के लिए नहीं है, यह चार method पढ़ेंगे, BCG, Iger and Swap, ADL और GE, ठीक है, और order of पढ़ने का क्या रहेगा, यह BCG यहां नहीं आएगा, पढ़ने का order क्या रहेगा, मैं बता देता हूँ, यह यह पढ़ेंगे, पहले हम Iger and Swap पढ़ेंगे, फिर ADL पढ़ेंगे, फिर BCG पढ़ेंगे, और बाद में GE पढ़ेंगे, इस order में हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, पहले Iger and Swap matrix, फिर ADL, R30, फिर BCG, Boston Consulting, फिर GE, General Electric, तो आईए शुरू करते हैं strategic options को, चार options अपने यहां पे देखने जा रहे हैं, strategic options are the primary use for competitive analysis, किसके लिए हम करते हैं, हम use करते हैं, MCQ के सवाल में पूछा दा सकता है, competitive analysis के लिए, and corporate strategic planning in the multi product and multi business firm, कौन करता है यह, जो multi product or multi business firm है, एसी corporate strategy वाली company करते हैं, strategic options का प्रियोग, multi product, multi business वाली company है, मतलब, Ambani, Adani, HUL, Tata & Sons, ऐसी company हैं करेंगी, ठीक है, वो भी किसले करेंगी, competitive analysis किस product को रखना है, किसको नहीं रखना है, तेजी और मंदी में किसको रखना है, किसको नहीं रखना है, जैसे, share market की बात करो, तो बत्रासर के पास blue chip companies का डेर है, बत्रासर ने सारी blue chip company के share बहुत पहले से ले रखना है, SBI हो गई, मारूती हो गई, ONGC हो गया, reliance हो गया, ठीक है, इस तरीके की company ले रखना है, अब अगर मैंने कोई और छोटी company भी ले रखना होती, mid cap वाली, small cap वाली, तो मुझे सोचना पड़ता कि तेजी और मंदी जब share market में आता है, तो मुझे करना क्या है, क्योंकि मेरे पास है multiple shares, तो मैं सारे share तो रखनी सकता है, मुझे portfolio में, यह मुझे पास group of shares है, इसको क्या कहता है, portfolio, वैसे ही अगर आपके पास multiple product and brands हैं, तो उ बनाती है, hospital चलाती है, इसके अलावा टेलिकॉम का product देती है, hospital चलाती है, hotel चलाती है, शिक्षा के शेतर में, हर तरीके का काम करती है, consultancy है, sort development है, दुनिया बर के काम करती है, तो क्या सारी company को चलाएंगे, बुरी स्तती में, नहीं, उन्हीं को चलाएंगे, जिन से होता है तो आप एक से अधिक business करते हैं, फिर चाहिए वो सारे business main हो, या एक main और बाकि सब complimentary business हो, the main advantage in the adoption of a portfolio approach in the multi-product, multi-business firm is that resources could be channelized at the corporate level to those companies or businesses that possess the greater potential, main advantage जो है, portfolio approach का वो क्या है, अगर आप multi-product or multi-business firm हैं, तो आपके resources को proper तरीकिस हम channelize कर सकते हैं, कि उसका maximum potential हम उपयोग में ला सके हैं, कि कहां किस resource को move किया जाए, इस ततियां जब एक जैसी नहीं होती, तो हम क्या करते हैं, अपने resources को, कौन से resources को, manpower, machine, material, money, methodology, है तो company कहीं न, अब Tata and Suns के ये resources है, अब वो Tata Steel में यूज कर विस्तारा में यूज करें उसकी मर्जी, Vice President of Vistara, can be transferred to Vice President of Taj Group of Hotels, उसको वाँ उठागे यहां ला सकते है, resource तो मेरा है न, पैसे उदर भी देता हूँ, उदर भी देता हूँ, पर मुझे लगता है, उसकी काबिलेत उसकी बजाए या अच्छी है, consolidation करने में तो महीं या ले पर्टिपल बिजनस कर रहा है, वहीं यह करेगा, बाकी को करने की जरूद नहीं है, पॉर्टफोलियो का मतलब भी group of companies से है, group of products से है, तो group होगा, तभी तो बात होगी, single है, जब कुछ नहीं करते, अगर आपका single product है, single brand है, single service है, तो आपके लिए portfolio analysis method नहीं है, आपके लि पिलने हैं आप, growth आएगी, वहाँ पैसा डाल सकते हैं, थाकि हम ultimate goal अचीव कर सकें, ज्यादा profit earn करने का, तो यही तो portfolio है, कि हम अच्छे और और अच्छे की तरफ जाएं, इसकी मदद से, in order to design the business portfolio, the management must analyze its current business portfolio, अभी हमारे पास में कौन कौन से business है, अभी हम steel में है, रबड में है, टेलिकॉम में है, इंशुरंच में है, शिक्षा में है, आना, ऐसे बहुत सारे business है, इंशुरंच में है, फिर हमें लगता है, कुछ शेत्र अब अच्छे परफॉर्म नहीं कर रहे तो इन शितरों से निकला जाए, यहां से divest करें, या completely liquidate करें, और जो पैसा मिले, वो बाकी profitable business पे लगाये जाए, ताकि वो और growth करें, यह कौन करेगा, जो multiple product और multiple brands में काम करते हैं, and decide which business should receive more, less or no investment, depending upon the analysis, management may develop growth strategy for adding new product or businesses to the firm portfolio, तो यह सब को depend करता है, आपके analysis के उपर, क्या आपके analysis क्या कहता है, किस company को उभारा जाए, किस में पैसा डाला जाए, किस से निकाला जाए, किस को restructuring में डाला जाए, ताकि हमें मिल सके actual growth, हमें मिल चुके actual फाइदा, बात आई की नहीं सब को समझ में, तो strategic options में portfolio analysis वही करें, जिसके पास हो multiple product, multiple brand, product and services, ताकि किस से फाइदा उठाया जासा कि उससे continue करें, जिससे नहीं हो रहाएगा उससे बंद कर दें, is it clear, is it clear, is it clear, क्या इतनी बात सब को समझ में आ रही है, जो बत्रस आपको बता रहे हैं, chant box में बताए, बच्चे कह रहे हैं, यसर, यसर, यसर हमें समझ में आरिया है, बहुत अच्छी बात है, सभी को आरिया है, किसी को जारिया नहीं है, हर एक को आरिया है, चलिए, आईए, पहला मैट्रिक्स पढ़ते हैं, जिसका नाम है, एंस आफ प्रॉड़क्ट ग्रोथ मैट्रिक्स, इस किस के बीच में, प्रॉड़क्ट की ग्रोथ को लेके है, प्रॉड़क्ट की ग्रोथ को लेके है, किस ने प्रॉपोज किया, आईगर एंस आफ ने प्र प्रोड़क्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स कहलाती है क्या कहलाती है प्रोड़क्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स कहलाती है क्लियर है क्लियर है क्लियर है प्रोड़क्ट मार्केट ग्रोथ मैट्रिक्स चलिए पहले मैं बनाना सिखा देता हूँ फिर पढ़ लेते हैं पर ठीक है पहले मैं बनाना सिखा देता हूँ फिर मैं इसको बताओंगा आपको चलिए बनाते हैं पहले इसको देखो यह टू डायमेंशनल मैट्रिक्स है तो इसकी X-axis होगी और Y-axis होगी X-axis जो है उसमें हम प्रोड़क्ट बताते हैं और Y-axis जो है उसमें हम मार्किट बताते हैं तो यह प्रोड़क्ट और मार्किट के बीच में हम कहते हैं यह 2x2 मैट्रिक्स है 2x2 मैट्रिक्स है तो 2x2 मैट्रिक्स होगी तो क्या होगा प्रोड़क्ट हमारा एक्जिस्टिंग हो सकता है प्रोड़क्ट हमारा न्यू हो सकता है मार्किट हमारा एक्जिस्टिंग हो सकता है market हमारा new हो सकता है ठीक है तो क्या है यह two by two की matrix है पहली चीज़ दूसरा market versus product इस्तती बताते हैं जो की दो इस्तती में हो सकते है existing and new two by two matrix है x-axis पे है product y-axis पे है market so market versus product बनना है यह और तीसरा existing और new दो इस्तती है अब अगर आपके बाद में existing product है और existing market है तो यह strategy कैसी है growth oriented है किसके लिए है यह growth matrix है हर चीज growth के इसाफ से देखेंगे हर चीज growth के इसाफ से देखेंगे तो अगर आपके बाद में existing product है existing market में आप growth चाते हैं तो इसको हम कहते है market penetration जैसे geo कर रहा है 37% से बढ़ने की कोशिश कर रहा है current product के नई application of users डूढ़े इससे क्या हो जाएगा product की उपियोगता बढ़ने से उसका उपियोग बढ़ने से क्या हो जाएगा ज़्यादा ज़्यादा market share आपका बढ़ता चला जाएगा तो market penetration होता है product आपका existing है और market आपका नया है तो नया market है तो यह कहलाएगा market development example हमने दिया था Vodafone in India भारत में Vodafone का आना market development कहलाता है यहां के market विक्सित किया अगर आपका product नया है market existing है product is new market is same तो इससे कहता है product development जैसे इससे में हम 6G launch करने में लगे हुए 6G technology लाने में लगे हुए अब तक नहीं आई तो यह कहलाएगी product development नया product बनाना market के लिए और लास्ट है new product बनाना new market के लिए बनाना new product new market के लिए बनाना इससे कहते है diversification अब यह या तो same field में हो सकता है related या हो सकता है unrelated बात आई कि नहीं है समझ में है क्या कहते हैं इसको इसको कहते है आई गर एंस of matrix क्या कहलाती है यह यह कहलाती है आई गर एंस of matrix क्लियर है क्लियर है क्लियर है क्लियर है क्लियर है बोलो जी हां बोलो जी हां बोलो जी हां बोलो जी हां तो यह हम पढ़ चुके हैं पहले भी इसको कहते हैं आई गर एंस of matrix मार्केट में ग्रोथ पाना क्लियर है क्लियर है क्लियर है बोलो जिहा क्लियर है क्लियर है का ऩटम है एक बार इसको अपने हाट से बना लो अपने इसको हाथ से बना लो एक बार यह अपने हाथ से बनाना आना चाहिए मैं चारों मेथड अभी आपसे अपने हाथ से बनाने जा रहा हूँ चाहे ADL हो चाहे आगे BCG हो या चाहे GE हो सारों आपको हाथ से बनाने आने चाहिए तो एक बार अपने हाथ से बना लो ताकि याद भी हो जाए और आपको पता भी चल जाए कि अचे अचे कि आरेस के रहा समझ में नहीं आये ओंगे वापत से देखें बैडा मार्केट में हम सब लोग फायदा करने के लिए बैठा है नुकसान करने के लिए कोई नहीं बैठा है हम चाहते हैं growth हो अब आपके पास में product नया हो सकता है product पुराना हो सकता है market पुराना हो सकता है एक इस्तुति यह बनती है इसको either ends of नाम के एक person ने matrix के माध्यम से समझाया कि आपको portfolio analysis में कौन सी strategy अपनानी चाहिए तो उसके लिए 2 by 2 की matrix बनती है 2 by 2 मतलब horizontal और vertical 2 axis होगी और 2 by 2 मतलब 4 खाने बनेंगे इसके अंदर अब इसमें जो हमारी horizontal axis है x axis वो product को बता रही है vertical axis y axis market को बता रही है product जो है वो पुराना हो सकता है आपका product आपका नया हो सकता है ये दो इस्ततिया हो सकती है market भी आपका पुराना हो सकता है market भी आपका नया हो सकता है ये दो इस्ततिया हो सकती है अब portfolio analysis में हमें करना क्या है अगर आप existing product बनाए वे हो और existing market में ही बेचना चाहते हो और आप growth चाहते हो तो growth कैसे आएगी जब आप market में ज़्यादा share capture करोगे और market में ज़्यादा share capture करने को कहते है market penetration ये इसके लिए word यूज हुआ है जैसे जीओ कर रहा है अभी 37% पर वो चाहिए 38, 40, 45 हो जाए तो ज़्यादा market share प्राप्त करने की कला या ज़्यादा market share प्राप्त करने की strategy को क्या कहेंगे portfolio analysis में market penetration कहेंगे क्या इतना आपको समझ में आया अरिश अब बात करते हैं बाकि options थी अगर आपका existing product है मतलब telecom Vodafone 2008 में England की एक company थी भारत में एक बड़तावा बजार उसने देखा वो भारत आई उसने हच SR को take over किया और भारत में ही existing market को बढ़ाना शुरू किया तो उसने क्या किया अपने existing product को भारत में जो कि उसके लिए एक नया market था विक्सित किया ये तरीका क्या किलाएगा market development ये भी growth oriented strategy है ये भी growth oriented strategy है तो market develop कर सकते है Vodafone in India तीसरा अगर आपका product बिलकुल नया है लेकिन market existing है आप यहीं पर 3G, 2G, 3G, 4G, 5G ला चुके हो अब यहीं आप 6G लाने की कोशिश कर रहे हो से market है टेलिकॉम का इन ही लोगों को 6G दोगे तो market पर existing ही है customer हो ही है लेकिन अब उसको आप एक नई चीज देने वाले हो नया product देने वाले हो तो ये क्या कहला हैगा ये कहला हैगा product development जैसे 6G technology का launch होना Apple के नए phone का आना गाड़ी का नए model आना ये सब कहलाते हैं अब ये सारे के सारे जो काम अब तक हुए है market, penetration, product development, market development ये सब के सब क्या है same field में इसको intensification भी कहते है अगर अलग field में करते हैं तो इसको diversification कहते हैं ये भी same or different में हो सकता है related, unrelated और इसके example अबने आपको दिये हैं अगर भारती, Airtel, भारती एकसा life insurance उसके बाद set of box और FM रीडियो में जाती है तो ये diversification unrelated field में आता है जिसको हम conglormate diversification के नाम से भी जानते हैं लेकिन अगर आप same field में करते हो जैसे बत्रसर CA पढ़ाते हैं अब CS भी पढ़ाने लग जाए, CMM भी पढ़ाने लग जाए CFA भी पढ़ाने लग जाए, तो ये क्या कहलाएगा related field को पढ़ाना concentric diversification कहलाएगा बात आई के सब को समझ में अब clear हो गया आरिश को चल ये, clear हो गया, सभी को clear हो गया ओके, तो बनाया कैसे जाता है आपने हाथ से बना के देख लिए, समझ में आ गया अब आओ, notes में क्या कहा गया है इसके बारे में आओ, notes में क्या कहा गया है ends of product growth matrix the ends of product market growth matrix proposed by Iger ends of तो ये MCQ में याद रखना, किसने हमें दिया है Iger ends of ने दिया है it is a useful tool, ये एक useful tool है ठीक है, ends of ने क्या दिया है product market growth matrix दिया हमे तो एक हो गया ये, दूसरा दिया इसने, कीसरा useful है to help the businesses decide their product and market growth status ये product और market growth strategy के बारे में जानकरी देते है तो product market both matrix बनाई है, किसने बनाई है Iger ends of ने बनाई है, ये useful tool है product और market growth strategy के बारे में जानकरी देता है with the use of this matrix, a business can get a fair idea about how its growth depends upon its market in the new or existing product, both in new and existing market तो हमार को एक fair idea मिल जाता है कि product अगर पुराना है और market पुराना है तो क्या growth strategy यूज करें product पुराना है, market नया है नया market है, पुराना product है पुराना product, नया market, नया product, नया market ऐसे कई सारी permutation combination बन सकती है तो हमें ये देता है फेर idea कि वहां कौन सी strategy का पुराना चाहिए ये future की direction बताता है ये future की direction बताता है तो future में हमें क्या करना चाहिए future में growth किसमें आएगी उसकी जानकरी आईगर एंसमों matrix देती है the product market growth matrix is a portfolio planning tool for identifying the growth objective of the company तो ये जो हमारी product market growth matrix है ये portfolio का एक planning tool है जो की growth opportunities को identify करता है क्या करना चाहिए तो यहां पे चार इस्ततिया बनती है देखें, पहला market penetration को देखते है market penetration refer to the growth strategy ये भी growth strategy है market penetration भी growth strategy मानी जाती है where the business focuses on selling existing product to the existing market existing product को existing market मां ज्यादा कैसे बेचा चाहिए it is achieved by making more sales to present customer ज्यादे sales कर लो without changing the product in any major way तो ऐसा करना आसान नहीं होता है penetration might require greater spending and altacement और personal selling इसके लिए आपको ज्यादा खर्च करने की जरूत पड़े overcoming the competition in the mature market requires an aggressive promotion campaign supported by the pricing strategy design to make the market unattractive for competitor penetration is also done by effort on increasing usage by existing customer for example Gucci Gucci क्या है एक कपडे का ब्रेंड है एक लग्शरी क्लोधिं ब्रेंड है selling the luxury clothing in Europe market with new design its market penetration तो Gucci क्या कर रहा है यहाँ पर जो कि एक luxury clothing brand है वो वहाँ से निकल के यॉरप में जा रहा है और वहाँ पर कपडे बेच रहा है तो बेच तो कपड़ ही रहा है न च्या कोई हो बेच तो कपड़ ही रहा है तो हम इसको Gucci का का काम existing product को existing market में बेचना क्या कहलाएगा market penetration कहलाएगा market में ज़्यादा गेहरे उतरना कहलाएगा clear है clear है clear है तो market penetration का मतब existing product को existing market में ज़्यादा sale करने के लिए मजबूर करना अब आजब बात करते है market development की नया market बनाना market development refer to the growth strategy where the business seeks to sell the existing product into the new market existing product को नया market में बेचना है it is a strategy for the company's growth हर strategy growth के लिए है by identifying and developing a new market for the current company product this strategy may be achieved through the new geographical markets new product dimension और packaging new distribution channels और different pricing policy यह सब चीजों से अपन market को विक्सित कर सकते है market को विक्सित करने का मतलब existing product को नय market में देना अब यहाँ भी गुची का example लेते है गुची आपको मालूम है luxury clothing brand है तो गुची जो के luxury clothing brand है वो sell कर रहा है अपने luxury cloth को China market में बेच रहा है इसे कहेंगे China market को विक्सित करना इसको कहते है Chinese market को विक्सित करना अब यहाँ सबसे बड़ा खत्रा यही है कि अगर competitor आपके बारे में सब जान ले तो फिर वो इसने किसी भी स्थती में आपको मात देदेगा तो हम यहाँ क्या करते हैं उतना ही बताते हैं जितना बताना जलूरी है बाकी सब फिजिकली आप जाके वहाँ पर पता कर सकते हैं तो market development में क्या हुआ नया market विक्सित करना जैसे गुची जो की luxury clothing brand है वो क्या कर रहा है अपना European market को छोड़ कर China में एंटर कर रहा है तो new market development करने की कोशिश कर रहा है नमबर तीन product development product development मतलब existing market में नया product ले क्या आना product development is a growth strategy growth strategy है यह where business aim to introduce new product into the existing market business को नय product के तौर पे market में ले क्या आना है it is a strategy for companies growth by offering modification of a new product to the current market यह कैसी strategy है जिसमें हम क्या कर सकते है offer कर सकते है modified यह new product को नय market में हाला कि हम generally नय ही launch करते है क्योंकि पुराना पुराना ही दिखता है इसलिए हम क्या करते है modify नहीं करते है नया ही launch करते है ताकि वाकिये नयापन लोगों को नजर आए this strategy may require the development of new competence and require the business to develop modified purchases product that can appeal into the existing market example क्या है यहापे Gucci एक लगदरी clothing brand है sell कर रहा है casual clothing in Europe market and it is a product development यह product को क्या कर रहा है आपको विक्सित कर के दे रहा है clear है तो हमारा तीसरा example भी समझ में आ गया problem development, product development, product development का मतले है ऐसी gross strategy जिसमें हम क्या करते है existing market में नया product launch करते है जैसे 6G launch किया है किसने BSNL ने भी existing market में और हम ऐसी hope करते है जब यह नया product आता है तो market में हलचल जरूर मचती है तो growth strategy जिससे हम new product को existing market में डाल सके clear है अब यहाँ पर Gucci का example आ रहा है Gucci luxury clothing brand selling casual clothes in Europe market and is a product development तो Gucci जो clothing brand है वो sale कर रहा है अपना clothes को देखें जिसको हम आसानी से प्राप्त कर सकते है product development हो गया नया product बनाना हो गया तो एक-एक example लिख लेता हूँ market penetration में example हो गया geo 37 प्लस जितना भी बन जाए percentage market development का मतलब होता है नय market को विक्सित करना नय market को विक्सित करना दूसरा example तो नया market कैसा विक्सित होगा luxury clothes आप चाइना में पेशने लग गया बताओ जरा Vodafone in India तीसरा product development है product development का मतलब होता है existing market में नया product launch करना जैसे 6G by BSNL की testing शुरू कर दिया उसने ठीक है गुजी luxury brand के बारे में बात करो तो वो अपने क्या कर रही है casual clothes को यूरोप market में बेच रही है product development अब आजाओ चौथी बात करते है अच्छा matrix आगी पहले matrix में आप क्या देख रहे है existing product new product existing market new market वही तरीका है existing product पर existing market में जदा बेचने के लिए market penetration चाहिए existing market में नया product बेचना तो product development करना पुड़ेगा और अगर आप चाहते हैं कि market भी नहीं रहे मतलब new market हो जाए आपका और आपका existing product रहे new market existing product तो market development कहलाएगा और अगर आप new product new market लेके आते हो तो यह diversification हो जाएगा जो related unrelated दो field में हो सकता है clear है, clear है, clear है बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ क्या यह diagram फिर से समझ में आ रहा है आपको? अच्छे से क्लियर हो गया आई गर एंस ओफ में अब कोई ब्रहम किसी को नहीं है, यह growth matrix है, बताती है कैसे product और market के बीच में existing product existing market, new product और existing product के बीच में growth लाई जा सकती है, market penetration, product development, market development और diversification से, तो अब बात करते हैं, diversification की, diversification refers to a growth strategy, यह भी अपने आप में growth strategy है, where a business market new product into the new market, new product new market होता है यह, ठीक है, अब यह अपने आप में एक risky proposition है, आप ऐसे बात पे चलते हैं, यह आपको literally a no experience है, जैसे Gucci, जो luxury clothing brand है, sell correct casual cloth को China में, तो casual cloth क्या है, new product, luxury product बनाता था यह, और Chinese market क्या है, new market, तो new product new market में लिया है, और यह कहलाता है diversification, ठीक है, market condition change होती है, over a period of time, जैसे, present market fully saturated है, तो company के पास choice ही नहीं है, उन्हें market में इंटर होना ही पड़ेगा उसको, अगर existing market, saturate हो जाए किसी का, तो उसे न्हें market में जाना ही पड़ेगा, का जाना पड़ेगा उसे, न्हें market में जाना पड़ेगा, शली, clear हो गया सबको, ठीक है, तो ends of matrix क्या है, यह business को growth, किस direction में मिल सकती है, उसके बारे में जानकारी देती है, शली है, आईए, अब दूसरी matrix पे चलते हैं, जिसका नाम है ideal matrix, अब ideal के बारे में कुछ चीज़े मैं आपको बता देता हूँ, before we start with the matrix, पहला ideal matrix का नाम पड़ा है, आर्थर डी लिटिल, इसके बनाने वाले के नाम पर, ideal matrix का नाम पड़ा है, इसके बनाने वाले के नाम से उसका नाम था आर्थर डी लिटिल, यह एक portfolio analysis टेक्नीक है, यह एक portfolio analysis टेक्नीक है, आर्थर डी लिटिल द्वारा दीवी, based on product life cycle, PLC पर आधारी थे, PLC में 4 stages होती हैं, आपको पता है, कौन सी 4 stages होती हैं यहाँ पर, introduction, growth, maturity, decline, 4 stages होती हैं, उस पर यह आधारी थे, ठीक है, अब यह approach जो है, यह भी two-dimensional है, यह approach भी क्या है, two-dimensional, it is a two-dimensional matrix based on stages of industry maturity, जो PLC साती है, and the firm's competitive position, firm की competitive position जो पाँच परकार की होती है, stages of industry maturity तो चार हैं, लेकिन firm की competitive position पाँच होती है, so stages of industry maturity जो है, वो environmental measure है, कि उसकी position क्या है, industry में, वही competitive measures जो होते हैं, वो business की strength को बताते हैं, generally किसी product के पाँच competitive position होते हैं, dominant होना मतलब number one होना, किसी शेत्र में, strong होना मतलब number two, number three होना, favorable होना, उसके बाद आता है, favorable होना, favorable होना मतलब, favorable होना, इसका मतलब होता है, अपनी मनमर्जी की चीज़े कर लेना, और teenable होना मतलब weak है, weak से थोड़ा बड़ी है, रक्षणी हैं, इसको कहते हैं, रक्षणी हैं, किसी तरीके दे बनावा है, और weak का मतलब कमजोर है, weak का मतलब कमजोर है, फिर उनका मतलब होता है, can do whatever, तो dominant वो होता है, जो number one clear होता है, मर्जी है जो कर सकता है, strong वो होता है, जो उसके पीछे, number two, number three position पर होता है, favorable वो है, जो strong तो नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी मर्जी का कुछ बहुत कुछ कर पा रहे हैं, उनके स्तती, उनके काफी हद तक पक्ष में बात की जाती है, cleanable जो है, उसको किसी तरीके जब बनाएवे हैं, वो कमजोर तो हो चुका है, लेकिन किसी तरीके जब उसको बनाएवे हैं, और weak जो है, वो कमजोर है, पे एडियल ने मनाया है, आर्थरडी लिटिल ने मनाया है, तीसरा पॉर्टफोलियो, पॉर्टफोलियो, एनालिसिस टेक्नीक है, चौधा किस-किस के बीच में हैं यह, यह है स्टेज़िस, आफ इंडिस्ट्री, मेचॉरिटी, वर्सिस, कॉम्पॉटिटिव पोजीशन, कॉम्पॉटिटिव पोजीशन आफ इन्वार्मेंट, जाँ स्टेज़िस अफ इंडिस्ट्री मेचॉरिटी जो है, वो चार प्रकार की हैं, कॉम्पॉटिटिव पोजीशन पांच प्रकार की है, तो यह 4 बाइ 5 की एक मैट्रिक्स है, यह 4 बाइ 5 की एक मैट्रिक्स कहलाएगी, तो कुछ चीज़े मैं आपको बनाने से पहले याद करवा रहा हूं, समझा रहा हूं, यह एक्जाम में लिग क्या नहीं है, अपने को, ADL मैट्रिक्स आर्थरडी लिटल नाम के विक्ति ने प्रपोस की है, यह पोर्टफोलियो अनालिसिस की एक टेक्नीक है, का कौन सा बिजनस रखना है, कौन सा चलाना है, यह प्रड़क्ट लाइफ साइकल, जिसको स्टेज़ व इंडस्टी मिचॉरिटी कहते हैं, वो और फर्म की कॉंपूटिटिव पोजिशन के बीच में, टू डामेंशन में बनाई जाती है, स्टेज़ व इंडस्टी मिचॉरिटी चार हैं, इंट्रोड़क्शन, ग्रोथ, मिचॉरिटी और डिक्लाइन, पांच तरीके की कॉंपूटिटिव पोजिशन है, डॉमिनेंट, स्ट्रॉंग, फेवरेबल, टीनेबल और वीक, इनके बीच में 4 वाइ 5 की एक मैट्रिक्स बनती है, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, यहां से, क्या इतना सबको सबकुछ क्लियर हो गया, is it clear to all of you, क्या इतना सबको सबकुछ समझ में आ चुका है या नहीं आया है, let me understand this first, पहले मुझे बताओ, इतना सबकुछ समझ में आया की नहीं आया, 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 समझ में आया, चीक, आ गया, अब आओ 4 by 5 की एक मैट्रिक्स बनाते हैं, यह आपके सामने हैं, मैं भी बनाऊंगा, इसको बनाया है, आर्थिर्टी लिटल ने, अब आप देख रहे हो, stages of industry, maturity, आर्थिर्टी लिटल ने में दिया है, यह हमारी है, x-axis, horizontal, नीचे, नीचे कर लो, उपर कर लो, एक ही बात है, और यह हमारी competitive position है, y, यहां हमारी competitive position बताईए, और यहां आप बनी industry of stage of industry, maturity बनाईए, फिर से मैं बताऊंगा आपको, कैसी बनी है, यह देख लो, यह x है, यह y है, बनाते चलो, साथ साथ, ठीक है, यह बनाते चलते हैं अपर, यहां लिखेंगे, stages of industry, maturity, ठीक है, यह 4 इसों में बढ़ जाएगा, एक, दो, तीन, और चार, क्या लिखेंगे इसमें, इसमें लिखेंगे introduction, इसमें लिखेंगे growth, इसमें लिखेंगे maturity, इसमें लिखेंगे decline, यहां introduction की जगे एक और word यूज हो सकता है, embryonic, decline की जगे एक word आ सकता है, aging, ठीक है, तो यह लिखेंगे अपर, introduction की जगे, embryonic भी लिख सकता है, growth, growth है, maturity, maturity है, decline की जगे aging, बुड़ापा लिख सकता है, y-axis जो है, वो हमारे denote करती है, y-axis denote करती है, competitive position, वो competitive position को बताती है, competitive position होती है हमारी 5, सबसे पहले को अपन कहते हैं, strong, नहीं, पहले को कहते है, dominant, पहले को कहते है, अपन dominant, दूसरा जो आता है, उसको अपन कहते है, पहले को अपन कहते है, तीसरा जो आता है, उसको अपन कहते है, favorable, चौत्य को अपन कहते है, tenable, last को कहते है, अपन weak, इस तरीके से, ये 4 इंटू 5 की, एक matrix बनती है, दो dimension में, horizontal और vertical, two dimension मतलब, X और Y, matrix है 4 बै 5, क्या ये बात सब को समझ में आ रही है, कैसे बन रही है, ये matrix, बत्रासर अभी आपको हाद से बना के, याद भी करवा जेंगे, बत्रासर की इसमें expertise है, कि जो पढ़ा जेते है, समझा जेते हैं, वो दिमाग में बैठ जाती है, दई की तरह जम जाती है, कभी भी न भूलने वाला experience हो जाती है, जिन्दगी मैं कभी नहीं भूलोगे, अगर पूछा गया तो आपको, हाद से बनाना पड़ेगा एक बार, बत्रासर के साथ साथ, हाद से बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा, अगर आप नंबर चाहते हैं, तो बनाना पड़ेगा, बनाना, फिर से देख लो, हम horizontal x-axis पे बनाएंगे, stages of industry maturity, जिसकी चार stages है, introduction या embryonic, growth, maturity, decline या aging, ये चार लिखने पड़ेंगे, vertical axis जो है, वो competitive position को बताती है, business के, वो पांच प्रकार है, dominant, strong, favorable, tenable और weak, ये 4 by 5 की matrix किलाती है, two dimension में, two dimension मतलब, horizontal और vertical दो axis है, x और y, इतना बना लो, इतना बना लो, और clear है, clear है, clear है, इसा लिख दो तो हम आगे बढ़ें, और बना लो, encant, इatना लो, झालना लो, झालो, क्ही दो आभे आगे, झाल झाल तो क्लियर है क्लियर है क्लियर है ऐसा बाचा बाचा कह रहा है अब देखो इसको फिल कैसे करते हैं मैं यह वाली रोग फिल करना सिखाता हूँ आपको कैसे करना चाहिए अगर आप introduction या embryonic stage है मतलब किसी product की अभी शैशा विस्तती है अभी वो शुरू हुआ है जैसे electronic vehicle अभी शुरू हुआ है electronic vehicle के अब शुरुवात मान सकते हैं दो-तीन साल हुआ है अब electronic vehicle बन रहे है टू-wheeler, फोर-wheeler बन रहे है त्री-wheeler बन रहे है लोग देरे-देरे इसको use करना शुरू कर चुके है अब अगर इसमेट टैसला कंपनी है dominant position पे हम बात कर रहे हैं electronic vehicle की ठीक है चल रहा है उनका introduction stage और इस समेट dominant position पे कौन बैठा है टैसला तो टैसला को growth के लिए क्या करना चाहिए अगर growth अपना ना है तो टैसला को क्या करना चाहिए common sense से सोच के देखो common sense से सोच के देखो अभी नया-nyया है सब कुछ तो टैसला क्या करेगा fast grow करेगा टैसला क्या करेगा fast grow करेगा फिर अपने चारो तरफ क्या करेगा build barrier अपने चारो तरह barrier खड़े करेगा ताकि कोई और उसके शित्र में ना आने पाए और फिर क्या करेगा act offensively चोटी कमपनियों को खा जाएगा सबसे पहले तेजी से grow करेगा फिर अपने चारो तरह barrier बिल्ड करेगा ताकि कोई उसके इस्से को नहीं ले जाए और फिर जो छोटी-छोटी कमपनियों उसको दिख रही है उसको अपने में मिलाने की कसम खाएगा तुम्हें अपना बनाने की कसम खाएगा तो पहले fast grow करेगा फिर barrier build करेगा और फिर offensively act करेगा दूसरों को खा जाएगा क्या ये बात समको समझ में आई dominant वाला क्या करता है clear है clear है clear है बोलो जी हाँ बोलो जी हाँ बोलो जी हाँ अब बात आती है आप growth stage पे आगे कुछ साल बाद पांच साथ साल बाद क्या हो जाएगा electronic vehicle establish हो चुके होगे बारत बुर में हर आदमी यूज कर रहा होगा बसें भी ये है हाँ ना टू वीलर भी ये फोर वीलर भी ये पेट्रल डीजल अलमस्ट खतम दुनिया से growth stage होगी हमारी तब dominant company Tesla क्या करेगी तब dominant company Tesla क्या करेगी तब भी तो fast grow करेंगे तब भी हम कौन सा रुकने का नाम लेंगे हम तब भी grow करना चाहेंगे fast फिर क्या करेंगे market में टिके रहने के लिए attend cost leadership सबसे सस्ते बनेंगे attend cost leadership cost leadership attend करेंगे फिर अपनी position को defend करेंगे कि कोई हमसे हमारा इससा छीन न ले defend करेंगे और उसके बाद छोटी कंपनियों को खा जाएंगे act offensively छोटी कंपनियों को खा जाएंगे act offensively तो पहले हम भी grow करने न चाहेंगे फिर हम सबसे सस्ते बनना चाहेंगे growth state पे क्योंकि हम number one company है फिर हम अपनी position को defend करेंगे कोई हमारा इसा नहीं ले जाए और फिर जो छोटी छोटी कंपनियों market में उससे खाने की कोशेश करेंगे सब growth के लिए सारा काम किसके लिए कर रहे हैं हम लोग growth के लिए कर रहे है clear है clear है clear है मेहपरीत बोल नहीं रहा है आरिश ही बोल रहा है के बल चाइना कई शेत्रों में कॉस्ट लीडर है सबसे सस्ता बेजता है जो भी वो बेजता है आगे बढ़ते हैं अब 10-15 साल बात क्या हो जाएगा electronic vehicle भी saturation वाली stage में पहुँच जाएगी मतलब अब सब लोगों के पास electronic vehicle हो गए और कोई जगे बची नहीं जहां कोई खरीदने वाला मिले हमें तो फिर क्या हो जाएगा sale जो है stagnation हो जाएगी saturation वह पहुच जाएगी फर्दर हो नहीं सकती है मेर परीत कह रहा है मैं ध्यान से class देख रहा हूँ अच्छी बात है बटा मुझे चैट में नहीं दिखे इसलिए मैंने पूछ लिया अच्छी बात है तो maturity है और टेसला क्या करेगी मतलब आज से 15-20 साल बात जब market में sale almost saturation हो जाएगी कोई बेचने के लिए खरीदने के लिए कोई बदना नहीं मिलेगा बेचने के लिए कोई बदना नहीं मिलेगा आपको तब क्या करेंगे आप तो ऐसी स्थित्री में क्या करेंगे ये बताओ defend position defend position अपनी position को बनाए रखो position को defend करो अभी भी कोशिश करो कि आप cost leader ही रहो attend cost leadership आप सबसे सस्ते बने रहो उसके बाद उस market में fast grow करने की कोशिश करो और छोटी छोटी कमपनियों को अपने में मिला लो offensively act करो number one company तो हमेशन ये चाहेगी market में competition खतम हो जाए वही वही रहे इसलिए उसको offensively act तो करना ही पड़ेगा ताकि छोटी बोटी कमपनियों को खतम कर दे वह market में उसी का बोल बाला रहे शेर उसी के पादर है सबसे ज़ादा तो हम पहले अपने आपको defend करेंगे maturity stage में क्यों ज़्यादा sale है नहीं फिर उसके बाद और cost leadership पे जाएंगे ताकि हमसे सस्ता कोई न हो जाए और फिर हम तेजी से आगे बढ़ेंगे और छोटी-छोटी कमपनियों को खा जाएंगे चौता आता है decline और aging state कि अब electronic vehicle आज ये चल रहा है 2024 हो सकता है 2040 आते आते 2045 आते आते electronic vehicle भी market से खतम हो जाए कोई नहीं चीजी आ जाए तो ऐसी स्तती में dominant company Tesla क्या करेगी Tesla क्या करेगी बताओ Tesla अपनी position defend करेगी Tesla अपनी position क्या करेगी defend करेगी क्योंकि वो number one company है इसलिए वो चाहेगी बनी रहे market पर उसके बाद अपने छोटे market पर focus करेगी market तो बड़ा रहेगा नि कोई और technology का जाएगा जैसे petrol डीजल अब दीरी दीरे सिकूड रहे electronic vehicle के सामने तो हम focus करेंगे और फिर हमें लगेगा कि अब इसमें फाइदा नहीं है तो consider withdrawal हम बाहर निकलेंगे consider withdrawal हम इसको छोड़कर बाहर निकलेंगे हम electronic vehicle के business में नहीं रहेंगे हम कुछ और करना चाहेंगे तो देखा आपने कैसे अलग-अलग marketing strategy अपना ही जाती है growth के लिए जब हम R30 little की matrix को देखते हैं नाम तो R30 little है और matrix बहुत लबी चौड़ी बना दी इसने 4 by 5 की बात आई क्या सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear exam में ये पूरा बनाना नहीं आएगा पांच, 20 column बरने नहीं आएगे इतना समय नहीं होता है देखो आपको समय का allocation कैसे करना होता है समय का allocation कैसे करना होता है पांच marks का सवाल है पांच marks का सवाल है और आपको मिलते हैं एक marks उच्छीव करने के लिए 1.8 minute तो कितना हो जाएगा 9 minute आपको total मिलेंगे 9 minute में आप ये पूरी table बना ले हैं हो इनी सकता इसलिए कभी भी ये पूरा बनाना नहीं पूछते हैं हमसे पूछेंगे पताओ आर्थर डी लिटल का skeleton धाचा क्या है तो हम ये तना बना लेंगे बहुत है हमसे पूछा दा सकता है 5 stages competitive position की कौन सी है बता हो जारा तो हम कहेंगे dominant है, strong है, favorable है, tenable है हमसे पूछेंगे product life cycle की चार stages कौन सी है हम कहेंगे introduction है, growth है, maturity है, decline है या हमसे पूछ सकता है खास बात क्या ideal की तो हम बताएंगे आर्थर डी लिटल नाम की वेक्ती ने इसको बनाया है ये two dimension matrix है horizontal access पे stages of industry maturity है जिसकी चार इस्ततियां होती है introduction, growth, maturity, or decline vertical access पे competitive position है जो पांच इस्ततियों में होते है dominant number one, strong number two and three favorable मतलब whatever you can do in the market tinnable मतलब किसी तरगे जब बने में weak मतलब कम जो रहे ये four by five की matrix है जो x और y axis के माध्यम से मिलकर बनी वी है इसमें growth के लिए क्या strategy अपनानी चाहिए वो हमने dominant के लिए बता दिये आपको कि अगर आप dominant है, tesla है और अगर आप introduction वाली stage है जैसे electronic vehicle की stage बात कर रहे है तो आप fast grow करेंगे, barrier build करेंगे act offensively, एक दो शब्द आगे पीछे भी जाया तो चिंता नहीं है दिकत नहीं है इसमें दूसरा growth वाली stage आई वी और आप dominant है तो आप fast grow करेंगे, cost leadership pretend करेंगे, defend करेंगे position को offensively act करेंगे अगर maturity है और dominant है तो defend करेंगे position को cost leadership है, fast grow करेंगे offensively act करेंगे अगर decline इस्तती पे आगर आप dominant है तो defend करेंगे, focus करेंगे, withdrawal करेंगे क्या इतना सबको समझ में आया है जो बतरा सर ने बताया है क्या इतना समझ में आया है बतरा सर ने बताया है तो आपने इतना बना लिया होगा आपको समझ में भी आ गया होगा अब देखो क्या कहता है नोट्स में नोट्स में यही कहाँ है हमने जो आपको बताया है देखो R30-Littal के बारे में क्या कहाँ है R30-Littal के बारे में ADL matrix जो है वो R30-Littal ने बनाई यह portfolio analysis की एक टेकनीक है जो की based है product life cycle जिसको stages of industry maturity कहते हैं चार इस्ततियों में होती है यह और competitive position जो पांच इस्ततियों में होते हैं उनके बीच में तो यह two dimension है ADL ने दिया है portfolio energy technique है stages of industry maturity जो चार होती है introduction growth maturity and decline versus competitive position जो पांच है इतना आपको याद रखना है ठीक है उसके बाद यह हमारी बन गई matrix बन गई तो जैसा मैंने बताया आपको dominant position है आपकी आप embryonic stage पे हो growth पे हो maturity पे हो aging पे हो तो fast grow build barrier act offensively fast grow attend cost leadership defend position act offensively defend position cost leadership fast grow act offensively defend position focus consider withdrawal जो मैंने बताया है वो ही बना रखता है यह जो हरे हरे वाले हैं इनमें invest किया जा सकता है ठीक है फिर यह थोड़ा से और color में दे रख है यह यलो से थोड़ा से अलग color है नारंगी नारंगी तो यहाँ पर थोड़ा साम क्या करते हैं कॉशियसली काम करते हैं और रेड जो होते हैं यह हमारे लिए खत्रे की इस्तती है यहां से अब बार निकलना होगा ठीक है अब स्ट्रॉंग हो आप और एंब्रॉइनिक इस्तती है आपकी आप टेसला के बाद दूसरे नंबर की कंपनी हो दुनिया की जो इलेक्ट्रोनिक वीकल बनाती है तब क्या करेंगे आप तो टेसला के सामने टिके रहने के लिए आपको डिफरेंशेट करना पड़ेगा फिर आओगे तो आप कॉस्ट को कम करोगे प्रोड़क को डिफरेंशेट करोगे इंडस्ट्री की रफ्तार से बढ़ोगे और जब स्ट्रॉंग पोजीशन है और एजिंग वाली स्तती आई वी इंडस्ट्री खतम हो रही है तब आप अपना फोकस फाइंड नीश करोगे होल्ड नीश करोगे या हार्वेस्ट करोगे कुछ पोर्शन बेच के निकल जाओगे हार्वेस्ट और डाइवेस्ट दो शब्द होते है हार्वेस्ट का मतलब होता है कंप्लीट और डाइवेस्ट का मतलब होता है पार्शल तो हार्वेस्ट का मतलब कंप्लीट बेच के निकल जान आपको exam में तो केवल dominant position की row ही बनानी है dominant में embrowning में क्या करोगे dominant में growth में क्या करोगे dominant में maturity में क्या करोगे dominant में aging क्या करोगे बाकी आपको याद रखने की जिरूद नहीं है मैं वैसी समझा रहा हूँ आपको favorable है आपकी position market में थोड़ा बहुत freedom में आपको तो अपने आपको product को differentiate करो किससे dominant और strong दोनों से अपने product को अलग करो फिर अपने इससे को focus करो और फिर उस focus वाले इससे में grow करो growth में अपने इससे को focus करो differentiate करो और अपने position को defend करो maturity में अपने को focus करो अपने को differentiate करो जरुद पुड़े तो harvest करो अपने area में बने रहो turn around की कोशिश करो और छोटी form को hit करो यहां harvest करो या अपनी position को turn around करो या तो harvest कर लो आपको लगता आपके बसकी नहीं है या अपनी position को turn around कर लो अगर आप t-nable है रक्षनी है किसी तरीके से तो आप industry के रफ्तार के साथ चलो और अपने area पे focus करो यहां पे अपने area को पकड़ के रखो hold niche मतलब hold small area of segment turn around करो इस्ततियों को बुरे से अच्छे में लाओ industry के रफ्तार से बढ़ो नहीं तो withdrawal करो turn around करो इस्ततियों को ठीक करने की कोशिश करो turn around करो नहीं बनता है तो अपने इस्ता पकड़ो और retrench करो यहां पे completely partially divest करो यहां retrench करो इसी तरीके से अगर आप weak position पे बैठे हो market में तो आपको क्या करना चाहिए अपने इस्ते को पकड़ना चाहिए और industry के रफ्तार से पढ़ना चाहिए यहां turn around करना चाहिए आपको और withdrawal करना चाहिए withdrawal और divest option है और यहां के वले की option है withdrawal तो यह याद होना चाहिए आपको weak हो आप और aging IV है आप weak हो और इस्तति industry के खतम होने वाली है तो आपको वहां से withdraw जितना जल्दी हो सके कर लेना चाहिए क्योंकि यहां पर कुछ बचा नहीं है आपके लिए बात आई क्या सब को समझ में यह सारा नहीं बनाना है सारा कोई नहीं बना सकता ना exam में पूछा जाता है अब तक exam में जो पूछा गया है एडियल के बारे में खासियत क्या है बता दो एडियल का skeleton क्या है वो बता दो एडियल में पांच competitive position क्या बता दो इंडस्ट्री के stages of maturity में चार इस्तती product life cycle के दुसार क्या है बता दो ऐसे तीन चार लगलग सवाल आए पर complete ये बनाने का सवाल कभी नहीं आता ना आएगा clear है clear है clear है बोलो जी हाँ बोलो जी हाँ बोलो जी हाँ तम ही बोलता नती चार में से दो मैथड हमारे हो चुके है इस पर exam में सवाल बनावा है competitive position के बारे में क्या है बात करो तो हमें मालू में firm की competitive position जो होती है वो 5 होती है उसके criteria में पहला है dominant होना दूसरा है strong होना तीसरा है favorable होना चौता है attainable होना पांच में weak होना आओ dominant की बात करते हैं this is comparatively rare position ये आसान नहीं है rare होती है in many cases it is attributable either to a monopoly ले कि आपका पास ऐसा product है और a strong projected technological leadership जिससे कोई आपके आस पास ही फटक नहीं रहा है जैसे टेसला electronic vehicle में है Microsoft software के शेत्र में है strong leadership है इन जैसा कोई नहीं है ठीक है दूसरी position है strong की strong मतलब the firm as a considerable degree of freedom over the choices कि वो अपनी मर्जी की choice बना सकता है and often able to act without the market position being unduly threatened वो ये सोच के काम नहीं करता कि मैं कुछ decision लूँगा तो बेरी market position पे क्या फरक पड़ेगा तो ये number two number three की company होती है किसी भी शेत्र में जिनको इतनी freedom होती है तीसरा है favorable which generally comes about when the industry is fragmented छोटे छोटे प्लेयर में बनी वी है and no one competitor stands out clearly कोई एक बड़ा leader नहीं है result in the market leader reasonable degree of freedom तो छोटे छोटे प्लेयर है एक single बड़ा प्लेयर है नहीं तो ऐसी position कहलाती है आपके लिए favorable क्या आप degree of freedom है कुछ भी कर सकते है नेक्स्ट है टीनेबल टीनेबल मतलब these are able to perform satisfactorily यह satisfactorily तो काम कर सकते हैं लेकिन they are generally vulnerable in the face of increased competition कि जैसे से competition बड़ेगा यह companyya ही खतम हो जाएंगी गया हो जाएंगी तो अभी आपके पक्ष में हैं कि आप किसी तरीके से survive कर रहे हैं पर competition बड़ा तो आप market से ही out हो जाएंगे पांचों position है weak weak का मतलब होता है यह generally इनकी जो performance होती है वो unsatisfactory होती है ठीक है कि market में opportunity तो है पर यह काम नहीं कर पारे मैं अगर इस समय बात करूँ मैं इस समय बात करूँ अगर telecom sector की तो telecom में इस समय dominant कौँ है Gio Gio is dominant strong कौँ है strong है Airtel favorable कौँ है Vodafone Idea TNable कौँ है किसी तरीके ज़े बना हुआ है BSNL और कौँ है जो कभी भी निपट सकता है MTNL तो मैंने telecom की पांच position आपको बता दिये market परस्ततियों के अनुसार एक real time example ले लो बतरा सर से आप dominant कौँ है number one player कौँ है 37% market share के साथ Gio strong player कौँ है Airtel Airtel का market share कितना है करीब 32% है अभी पता कर लेते हैं What is market share of Airtel in Indian telecom market in percentage page यह मैं Google Assistant से पूछ रहा हूँ artificial intelligence की बदद से तो 34% है इसका 34% अगर हमारा Gio बैठा है 37% पे तो यह बैठा है 34% अभी आगे बाद कर लेता हूँ Airtel के बाद मैं Vodafone idea की 20% के आज पाद बता रहे हैं ठीक है Airtel roughly हो गया है हमारा 34-32 और Vodafone idea हो गया है 19.992 मतलब 20% अच्छा BSNL कितना है जरा यह भी देख लेते हैं BSNL करीब 8% है BSNL करीब करीब 8% है थोड़ा 8 से उपर ही है और MTNL बता देते हैं आप कितना है देते हैं यह तो एक परसेंट से भी कम बता रहा है एक परसेंट से भी कम बता रहा है लेस देन वन परसेंट तो यह हालत है आप देख लो ठीक है क्लियर है क्लियर है क्लियर है सबको तो यह मार्केट शेयर है प्रेजन इस्तितियों में ठीक है तो यह मार्केट शेयर हो गया आरिश कह रहा है सर आज जैसे AI के जरिये आप बच्चों को पढ़ा सकते हैं क्या ठीक ऐसे AI ही AI के जरिये हम भी अपनी जगे CA के एक्जाम में AI से एक्जाम दिलवा सकते हैं बेटा इसके लिए ICAI की पर्मिशन लगेगी बाकी दे तो सकते हैं कोई दिक्कत ही नहीं है देने को तो सब पॉसिबल है बेटा लेकिन ICAI इसकी पर्मिशन नहीं देगी उसको आपकी प्रेजन्स की जरूत पड़ेगी बाकी यह पॉसिबल है टेक्नोलाजिकल इस पॉसिबल क्लोन तो आपने देखा यह आपने अगर रॉबर्ट मुवी देखी हो के शंकर की चिट्टी चिट्टी बना था वो चिट्टी जो है वो रजनी कांत की जगे सारा काम करी सक रहा था ना पड़ सक रहा था सब कुछ कर सक रहा था पर उसके लिए ICAI पर्मिशन नहीं देगी आपको लाकि हमारे तरफ से कोई दिक्कत नहीं है यही सब कुछ कर सकता है तो बात आगी सब को समझ में Is it clear? Is it clear? Is it clear? बोलो जी हाँ बोलो जी हाँ क्या इतना सब को clear हुआ है अब इसके बाद एक और मैथड आता है Boston Consulting तो आईए पहले तो कुछ बाते इसके बारे में याद कर लेते हैं सबसे पहले यह एक Portfolio Analysis Method है यह उन कंपनियों जारा यूज किया जाता है जो Multiple Product बनाते हैं Multiple Services दिया करते हैं Multiple Brand में हैं Boston Consulting इसका पूरा नाम है BCG का पूरा नाम क्या है Boston Consulting याद रखें याब और दूसरा यह Growth Share Matrix है यह दूसरा बात याद रखें तो BCG stands for Boston Consulting Group BCG और दूसरा Growth Share Matrix इसका नाम है यह BCG Growth Share Matrix जो है है यह simplest way है सबसे आसान तरीका है अब तक जितने पड़े हैं उन तरीकों में से ठीक है किसके लिए Corporation का Portfolio of Investment Decide करने के लिए कि किसमें रहें और किसमें ना रहें तो किसमें रहना नहीं किसमें रहना वो यहां से पता चलता है Growth Share Matrix को कई बार हम Cow and Dog Matrix भी कहते हैं यूँगे इसमें Cow and Dog जैसे कुछ Represent किया जाता है शब्दों को इसलिए हम इसको कहते हैं दीखे This is popularly used for Resource Allocation in the diversified company किसके लिए उपयोग करता है इसमें कौन सा Resource हम इसको Use करने के लिए दे और कौन सा ना दे इस Resource Allocation के लिए सका उपयोग किया जाता है यह अपने आप में टू डाइमेंशनल Growth Share Matrix है कौन सी है यह Growth Share Matrix है लेकिन टू डाइमेंशनल यहां Vertical Axis जो होती है Y Axis Vertical Axis में दो य एकस वो रिप्रेजेंट करती है Market Growth Rate को ठीक है मतलब Market कितना Attractive है ठीक है साथ पॉइंट हो गया यह आठ पॉइंट हो गया और यह नौ पॉइंट हो गया आठ वो पॉइंट क्या है Vertical Axis रिप्रेजेंट करता है Market Growth Rate को जो की Market Attractive में इसको भी बताता है वहीं जो Horizontal Axis है आपका वह रिप्रेजेंट करता है Relative Market Share को और वह मेजर है किसका Company की Strength in the Market को वह Company की Strength को बताता है इस तरीके से चार डिफरेंट टाइप ऑफ प्रड़क्ट S.B.U. के जो है इसमें बन सकते हैं चार डिफरेंट तरीके के इसमें बन सकते हैं यह 12 पॉइंट है तो 12 पॉइंट अपनों के याद रखना है Before we start drawing it हम इसको चित्र द्वारा बनाए यह 12 पॉइंट आपको याद हो जाने चाहिए समझ में आजाने चाहिए इसकी Keyboard है नंबर पहला BCG का पूरा नाम है Boston Consulting Group Boston अमेरिका का एक शहर है और अमेरिका के शहर में यह Consulting Group है और उसी का आधार पर BCG का नाम Boston Consulting Group है दूसरा यह Growth और Share के बीच में Growth, Market Growth और Market Share के बीच में X और Y पे खिचा गया एक Two Dimension Matrix है यह एक Simples तरीका है Corporation के Portfolio of Investment को समझने का इसको Cow and Dog Metaphor भी कहते है क्योंकि इन भी इन Simples का प्रियोग किया जाता है यह Popularly Use किया जाता है Resource Allocation में Diversified Company में यह एक Two Dimensional Growth Share Matrix के लाती है जिसकी Vertical Access Y Access represent करती है Market Growth Rate को और Market Growth Rate जो है Market Attractiveness को बताती है वहीं Horizontal Access बताती है Relative Market Share को और यह Company की Strength को बताया करती है इन Matrix में चार Different Product and Resubus को बताया गया है क्या इतनी बात सबको समझ में आई है Is it clear? Is it clear? Is it clear? बताईए ज़रा क्या इतना समझ में आया है तो फिर मैं BCG को आपके सामने Draw करूँ Is it clear to all of you बस इतना सा याद रखना है हाँ बस इतना सा याद है तो इतना सा याद रखना है मेर परीत के रहा है क्या ये मैथटड अमेरिका के उस शेहर में बना था यस बास्टन नापके शेहर में इजाद किया गयता इसलिए इसका नים बास्टन कंसर्टिंग गृफ मैथटड या BCG है है चौलिये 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 तो आपने बारा बाते समझ ली पहला बीसी जी बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रूप पूरा नाम है इसका ये ग्रोथ और शेर के बीच में मैट्रिक्स है ये एक सिंप्लस तरीका है को और कॉर्पोरेशन के पॉर्टफूल एनलेसिस का इससे बढ़ अब चार अलगले टाइप के डिफरेंट फर्डट जो एश्विंध में रखे जाते हैं उनको बताया गया है आईए अब इसे बना लेते हैं आईए अब इसे बना लेते हैं यह x-axis है यह y-axis है x-axis पर क्या denote किया जा रहा है relative market share horizontal axis पर relative market share को बताया जा रहा है और vertical axis पर क्या बता रहा है market की growth rate बता रहा है क्या बता रहा है market growth rate तो market किस रफ्तार से बढ़ रहा है वो यहां पर बता रहा है अब इनमेट 2x2 की स्थति है दो row है और दो column है दो row है और दो column है ठीक है relative market share आपका क्या हो सकता है हाई हो सकता है relative market share आपका लो हो सकता है इसी तरीके जब market में जो growth आती है वो हाई हो सकती है market में जो growth आती है वो समय के साथ लो हो सकती है चारिस्तिया बनती है high low high low high low high low high high low बिलकुल इसका diagram भी बनाना आता है तो हरे का बनाना आता है इसलिए हरे के डाइगरम को सीखना पड़ेगा हाथ से बनाना पड़ेगा आपको सबसे बड़िया तरीक है अपने हाथ से एक बार ड्रॉ कर लो फिर कभी भूलोगे नहीं अगर एक बार हाथ से बना दिया तो फिर आप भी बोलोगे तो एक बार हाथ से बनाना जरूरी है फिर कोई नहीं भूलता इसको फिर से देखे एक्स एक्सेस पर रिलेटिव मारकेट शेर को बनाया गया है और दोनों में दो इस्तियां है high low high low high low है अब क्या होता है ऐसी फरिस्तिती में जब हम करते है high low high low मतलब क्या है अगर आपका relative market share सबसे बड़ा है high है और अगर आपके बाद मार्केट में growth भी बहुत high है तो ऐसी position में हम कहते हैं हमारी position कैसी बनी गई है हम position पर बैठे है stars हमारे याँ चमकते वे तारे हैं हमारे याँ चमकते वे तारे हैं stars है जैसे इस समय telecom sector में geo बैठाव है तो stars जो है वो क्या है हमारे denote करते हैं तारों को और geo इस समय दुनिया में सबसे बड़िया position पर टेलिकॉम में बठा है चमकते बें सितारी की तरह relative market share उसका सबसे ज़्यादा टेलिकॉम में और उसकी market में जो growth rate है वो भी सबसे ज़्यादा किसी और के मुकाबले बात समझ में आई क्या star position अच्छा इस position पे हमारी strategy क्या होनी चाहिए what should be the strategy हम इसको और build करें so this is the strategy strategy यह होनी चाहिए example यह होना चाहिए position यह होनी चाहिए clear है तो अगर आप relative market share high पे बैठे हो जैसे geo बैठा है और आपका market growth rate भी phenomenal है तो ऐसी position में क्या करना चाहिए ऐसी position में अपने को cruise पे होना चाहिए star बने वे हम लोग position हमारी बहुत तगडी है जैसे geo के साथ है करीब 38 प्रतिशत का market share है तो ऐसे में हमारी strategy क्या होगी इसको और build करें इस position को और consolidate करें इसको और better करें लोगों को और जादे satisfied करें तो हमारी अगली जो इसमें होगी कि वो star position पे अगर है तो हम strategy के तोर पे उसे build करना चाहेंगे उसे और better बनाना चाहेंगे ओके आगे क्या होगा अगर आपका market share high है लेकिन market में growth नहीं है market में growth कम हो रही है तो इसको अपन कहते हैं cash cow मतलब enough cash generate करती है जिससे हमारा काम चलता है तो cash cow है अब यहाँ cow का चितर बनाने की जलूत नहीं cash cow लिखोगे तो भी चल जाएगा अब यहाँ पे example क्या है cash cow वाला example रोजमरा की जिन्दगी में cash cow का example क्या है तो cash cow मतलब क्या होता है cash cow का मतलब होता है market share आपका high है लेकिन market में growth नहीं है इसलिए आपको return तो दे रहा है cash generate करके दे रहा है लेकिन बहुत ज़्यदा नहीं दे रहा है तो हम इस position में किसको मानेंगे हम इस position में मानते हैं HUL को हिंदुस्तान यूनिल लिवर लिमिटेड HUL को मानते हैं किसको मानते हैं HUL को मानते हैं यह example है और इस position में cash cow position में किसको देखना चाहते हैं cash cow position में किसको देखना चाहते हैं strategy क्या होगी आपकी यह बताओ तो ऐसी position में हम क्या करेंगे ऐसी position में हम क्या करें बताओ इसको hold करो इस position को कुछ समय तक बना रखो hold करो ऐसे में position बनी रहेगी इसको hold करो ठीक है अब आगे बढ़ते है market share आपका है low लेकिन आपके market में growth है high ऐसी position पर क्या करना चाहिए सबसे पहले तो आप ऐसे क्यों है कि market में growth है भी है पर आपका share कम है question mark मतलब आप अपने आप से प्रश्ण करें आप ऐसे क्यों है मैं ऐसा क्यों हूँ मैं वैसा क्यों हूँ मैं ऐसा क्यों हूँ question mark करो आप अपने आप से आप ऐसे क्यों हैं जैसे आप अगर telecom market की बात करेंगे तो BSNL इस इस्तती में हैं कि market में growth बहुत है जियो कमा रहा है एरिटल कमा रहा है word of an idea कमा रहा है लेकिन question mark है BSNL के उपर मैं ऐसा क्यों हूँ मैं वैसा क्यों हूँ तो अब अशुनी वैशनों कह रहे हैं इस में से समय आ गया हार्वेस्ट कर दिया जाए क्या करेंगे अपन इसको अपन इसको करेंगे हार्वेस्ट हम इसको करेंगे हार्वेस्ट हार्वेस्ट का मतलब होता कुछ कुछ हिस्सा बेचना आर्वेस्टिंग करेंगे कुछ हिस्सा बेचेंगे हम इसका यह स्ट्राटेजी होगी हमारी ठीक है अब चौती स्ट्थी आती है जब मार्केट का शेर भी लो है और मार्केट की ग्रोथ रेट भी लो है तो ऐसी पोजीशन को हम कहते हैं वफादार कुट्ता है डाग है डाग है अब इस डाग वाली स्तती को हम क्या कहेंगे डाग वाली स्तती को हम कहेंगे यह MTNL है बनावा है हमारे पास में लेकिन इस स्तती में हम किसको देखते हैं डाग पोजीशन में इसमें कौन सी स्ट्रेजी यूज की जाएगी इसमें करना चाहिए हमें इसमें हमें करना चाहिए divest पूरा ही पैसा बाहर निकाल लेना चाहिए divest is the ultimate strategy सारा बेच बाच के हमें बाहर आना चाहिए divest करना चाहिए सारा बेच बाच के बाहर आना चाहिए so this is our this is our BCG क्या बन गई है BCG बन गई हमारी star cash cow question mark dog clear है clear है clear है clear है clear है clear है ठीक है is it clear is it clear is it clear star position मतलब आप high market share 37% लेके बैठे हो growth वाले market में जा टेली कॉम बढ़ रहा है तो star मतलब चमकते वे सितार है जी यह इस position में बढ़ा है और इस position में strategy है कि हमें अपने आपको build करना चाहिए और better करना चाहिए दूसरा अगर आपकी market growth rate हाई है पर आपके market वे share low है तो आप पाएंगे कि आप BSNL वाल एक्जामपल में फस गए है जहां पर harvest करना ही strategy के तोर पर सही result रहेगा और अगर हम हैं low market growth में और high market share में तो यह cash cow कहलाता है दुधारू गाएं के तरह आपको लगातार दूद देती रहती है जिसको बेज कर आप अपना पैसा कमा लेते हैं यह cash enough cash generate करने वाली इस्तती है actual इसका example है यह position में अपने को hold करना पड़ेगा strategy के तौर पे वरना लब में समय तक यह आपको फाइदा नहीं दे पाएगे चौति पोजिशन ने डाग यह डाग होता है न यह तब होता है जब आप जब आप low market share वाली position पे हो और low market growth rate यह आपको आद में मिले तो ऐसी position को हम आईगर hands of matrix का नाम दिया करते है बात आई के समझ में cash cow नहीं समझा महर प्रीत कह रहा है cash cow का मतलब होता है market की growth rate हो गई है कम market की growth rate क्या हो गई है कम मतलब market में आप ज़्यादा माल बिक नहीं रहा है लेकिन market का share आपका सबसे बड़ा है हैं जैसे हिंदुस्तान यूनि लिवर लिमिटेड है वो हमारे FMCG सेक्टर में है ना दाल चीनी चावल टूथपेज टूथब्रश है ना इन में नमबर वन अगरी कंपनी है लेकिन इस कंपनी में हमें आगे ग्रोथ नहीं दिख रही है जितना बढ़ना था यह बढ़ लिए अब तो कुछ नया करने से ही काम हो सकता है तो यह अपने आपको तयार कर रहे है कुछ नया करने के लिए इसलिए अभी existing जो चल रहा है उसी को चला रहे है और इस existing को चलाना मतलब हाई market share है number one player हो आप इस industry के cash cow position पर क्यूंकि आपके पास जो FMCG fast moving consumer goods है वो किसी और के पास नहीं है और आपकी growth rate कम है market की growth rate कम है इसलिए actual example है और यहां आपको hold करना पड़ेगा इस position को क्यूंकि अगर आज market में growth नहीं है तो ऐसा थोड़ी है कि जिंदगी पर नहीं होगी कल आपस से लोट के भी आएगी तो अगर आप number one player है तो आप cash cow से star position पर भी जा सकते हो और इस्तती विपरीत होने सर आप star से cash cow पर भी आ सकते हो क्या बात सब को समझ में आई including महर प्रीत growth पूरे market का देखा जाएगा बिल्कुल clear है clear है clear है बोलो हाँ बोलो हाँ बोलो हाँ समझ गए बहुत अच्छी बात तो यह डाय चित्र बना लेना diagram बनना आना चाहिए आपको horizontal access x access relative market share को बताती है जहां दो इस्ततिया हाई और लो वर्टिकल market growth rate को बताती है दो इस्ततिया हाई और लो high market share में आप high market growth पे बैठे हो star position कहलाती है जी हो इसका example है strategy को build करेंगे number two high market share में market growth rate low है ऐसे को cash cow कहते हैं यहां actual दरह hold किया जाता है example इसमें है strategy hold question mark प्रश्ण चिन किसी को कितने हैं प्रश्ण चिन की स्ततिय क्यों बनी है क्योंकि low market share है आपका और market में growth बहुत जाते है जैसे बीसनल टेलिकॉम में market में growth बहुत है एर टेल बड़ा बन रहा है वोड़ा फोन बड़ा लेकिन बीसनल गट रहा है तो वो अपने से सवाल पूछे मैं ऐसा क्यों हूँ मैं ऐसा बाक क्यों हूँ तो बीसनल का example है harvest करना चाहिए portion बेच देना चाहिए portion बेच देना चाहिए यह strategy है जबकि dog position low market share low growth rate वाली इस्तती है कि अब इस इस्तती में कोई काम हमारा रह नहीं गया है तो ऐसे लोग क्या करते हैं mtnl example मानते हैं और divestment एक strategy के तौर पर माना करते हैं कि कुछ नया आगी करके देखने की कोशिश करेंगे बात आई कैं सब को समझ वे तो यह थी हमारी bcg matrix is it clear is it clear is it clear बनाना सीखे सभी लोग चली समझ गये बहुत अच्छे बात तो देखो यही बनावाय यहां पर भी जो ग्यारा चीज़े बताई थी बारा चीज़े एक बार फिर से देख लो bcg boston consulting group इसका पूरा नाम है growth share matrix है simplest way है corporation का portfolio investment के बारे में जानकारी देता है cow and dog metaphor कहलाता है popularly resource allocation के लिए use किया जाता है diversity by company में यह two dimensional growth share matrix है इसका vertical access represent करता है market growth rate को जो market attractiveness को भी बताता है और horizontal access represent करता है relative market share को जो company strength भी बताया करता है यहाँ पर two by two की matrix है जिसमें चार अलग अलग होने आए हैं हमारे पाज में सबसे पहला आता है star जिसमें हमें expand करना चीए या जिसको हम build करना भी कहते है build करेंगे हम उसके बाद आती है cash cow cash cow जो position होती है हमारी इसमें हम hold करते है और question mark जो होता है उसमें हम harvest करते हैं गलत दिख दिया है सब यह गलत है और dog position में हम लोग divest करते हैं यह अब सही है यह सब गलत गलत हो गया तो आप ने इसको अब सही कर दिया diagram में आप भी सही कर ले clear है clear है clear है ठीक है अब आगे बात करते है stars are the product और sb u star वो product है company के या वो मुख्य business मतलब मुख्य business main business that are growing rapidly जो तेजी से आगे बढ़ रहे है they are also need heavy investment to maintain their position and finance अपनी position बना के रखना और maintain करना इसके लिए बहुत सारा investment करना पड़ता है their rapid growth potential encourage करती है कि अपन बेस्ट opportunity for expansion का उप्योग करें तो stars जो है वो product या sb u है जो की तेजी से आगे बढ़ रहे है business पे इन में heavy investment की जुरूद पड़ती है अपनी market और position को बना रखने के लिए rapid growth potential में ये करना ठीक है क्योंकि आपको ये best opportunity नजर आती है इस expansion में बात आई कैस सब को समझ में is it clear is it clear is it clear is it clear cash cow low growth high market share business होता है या product होता है ये they generate cash and low cost इन में cash generate होता है लेकिन cost इनकी कम है cash cow low growth है high market share business है product और services का अब ये established successful और less investment maintain करने वाले market के लिए ठीक है लेकिन नौग में growth rate जो होती है वो slow करती है और star जो है cash cow बन जाते है growth rate जब कम होगी तो आपके star जो है वो ultimately cash cow बन जाएंगे क्या बन जाएंगे आपके star आपके cash cow बन जाएंगे तो cash cow जो है वो low growth और high market share वाली कमपनिया है जो product और service बनाती है इनको कहते है enough cash is generated with low cost और ये successful तभी है क्योंकि इनको less investment के साथ आसानी से maintain किया जा सकता है और इनकी growth rate slow down होती रहती है क्योंकि है star बन जाते हैं cash cow और cash cow बन सकते हैं star once again बात आई के सब को समझ में is it clear is it clear is it clear cash cow क्या होता है सब ने समझ लिया अब आजाओ question mark की बात करते है question mark इसको कई बार problem children या wild cat भी कहते हैं ये दो नाम और है उसके question mark मतलब मैं ऐसा क्यों हूँ मैं ऐसा क्यों के साथ दो नाम हो रहे है problem children आपके बच्चे इतने problematic क्यों है इतने बदमाश क्यों है इतने शैतान क्यों है what is the problem तो problem children भी कहते हैं और कई लोग से wild cat जंगली बिल्ली भी कहा करते हैं जंगली बिल्ली मतलब प्रियंका चौपड़ा PC की बात नहीं हो रही है मुझे मालूम है जंगली बिल्ली कहते तुम्हें शान, डॉन ये मूवियां ध्यान आ जाती हैं लेकिन मैं उसकी बात नहीं कर रहा है यहां wild cat का मतलब जंगली बिल्ली से नहीं है wild cat कहां शब्ड यूज किया जा रहा है problem children या फिर यूज किया जा सकता है question mark के लिए यह low market share business है high growth में market share आपका कम है लेकिन market में growth बहुत ज्यादा है तो हम कह रहे हैं आप ऐसे क्यों हो आप BSNL क्यों बने वे हो आप HUL क्यों बने वे हो ठीक है they require a lot of cash to hold their share अपना position बनाया रखने के लिए cash रही है need heavy investment with low potential to generate cash आसानी से generate नहीं हो पार है if left unattended are capable of becoming a cash trap अगर आपने इसे छोड़ दिया तो लगा तर आपका नुकसान करता चला जाएगा growth rate is high increasing it should be relatively easier it is for business organization to turn them stars when then to cash cow when growth rate reduces तो हमारे star growth rate reduce होने पर क्या बन जाता है cash cow और cash cow growth rate बढ़ने पर क्या बन जाता है star तो star से cash cow cash से star ऐसे चलता रहता है depending upon the market growth rate कम एके जदा है अगर जदा हो गई तो हम cash cow से क्या करेंगे अपने आपको star बना देंगे और हम star है और हमारी position आगे ठीक नहीं रह रही है तो फिर हम क्या करेंगे दुबारा से lot आएंगे हम दुबारा से lot आएंगे clear है clear है clear है clear है चलिए next position है इसमें डाग है डाग क्या होता है डाग मतलब low growth low share business growth भी कम है share भी कम है इन प्रड़क्ट का दे में generate enough cash to maintain themselves अपने को बनाए रखते हैं but do not have much future इनका future खराब है इसलिए they need cash to survive इसलिए इन्हें हर समय cash रही होता है यह minimize किया जा सकता है means of divestment or liquidation एसा करने के लिए हम divestment मांग सकते हैं जबीन के कुछ टुकड़े के साथ में divestment मतलब liquidation कर सकते हैं portion हम इसमें से निकाल सकते हैं या पूरा ही कर सकते हैं हम यहांसे liquidation में जा सकते हैं clear है clear है clear है है तो आपने सब इस्तती देख ली आपने सटार देखे सटार सटार क्यों होते हैं यहाँ पे सटार होते हैं यहाँ पे सबसे पहले सटार सबसे पहले सटार है यहाँ पे सटार जो है वो हैवी इंवस्टमेंट चाहिए क्योंकि यह बेस्ट एक्जामपल है expansion के तो ऐसी position को हम क्या करते है hold कर ऐसी position को हम क्या करते है build करते है और expand करते है ठीक है फिर cash काउ वाली जो position होती है वो low growth high market share होती है यहाँ पर star जो है slow down होते cash काउ बन जाते है तीसरा question mark जिसको problem children ने wild card कहते है यह low market share और high market growth के लिए है और अगर इन पर ध्यान नहीं दिया जाए तो यह cash trap बन जाएंगे growth rate high होने पर यह अपनी position को सुधार कर सकते है चोती position डाग है यह low growth low share matrix business है जो enough cash generate करता है अपने आपको maintain करने के लिए लेकिन बहुत ज़्यादा इसका बड़ा future नहीं है लेकिन इस survive करने के लिए cash की जरूत रखते हैं और इन सब को हम divestment के liquidation से ठीक भी कर सकते हैं बात आई के सब को समझ में तो किस जगे cash strategy adopt करनी है वो हमसे ज़्यादा कोई better जाननी सकता तो हम क्या करेंगे star में build करेंगे या expand करेंगे cash cow में hold करेंगे question mark में harvest करेंगे डाग आएगा तो by divest करेंगे clear है clear है clear है बोलजी हाँ बोलजी हाँ बोलजी हाँ तो हमने आपको ये दूसरा method भी बनाना सिखा दिया हमने दूसरा method भी बनाना सिखा दिया तो बना लो भी बना लो इसको बना लो एक बार अपने हाथ से बना लो इसको हर पूर्टफुल एनलिसिस मेथड को चाहे वो एडियल हो चाहे अगर एंस ओफ हो चाहे बी सीजी हो चाहे आव अपन पड़ेगे जी सबको एक बार अपने हाथ से बनाना है आपको अरे बना लिया अरे बना लिया है तुमने जो इसको नमबर मिलेंगे पांच पांच तुमको अरे बना लिया है तुमने जो इसको नमबर मिलेंगे पांच पांच तुमको तो बनाना आना चाहिए पांच पांच नमबर कमा सकते हैं एक एक पॉर्टफॉल एनालिसिस मेथड पर तो आरिश ने बना लिया, महरप्रीद ने बना लिया, सब ने बना लिया बहुत अच्छी बात, बना लिया ओके तो यह हो गया हमारा BCG अब आजाओ, identification कर लेते हैं, strategy का जो मैंने पहले ही बता दिया है BCG matrix में post identification strategy चार होती है build करते हैं, hold करते हैं, harvest करते हैं, divest करते हैं, चार है after a firm has classified this product or SBU, SBU मतलब क्या है, main business SBU क्या है आपका, main business it must determine what rule each will play in the future तो चार strategy बनी, build पहली strategy होती है here the objective is to increase the market share अब ये market share आप किस में करोगे, star position पर करोगे even by forgoing the short term earning in the favor of building a strong future तो ऐसा आपन कब कब करते हैं, जब अपन star पर होते हैं तो star में अपन और position को build करते हैं मेहर प्रीत कहता है, ADL तो आपने मना किया, वो बनाने के लिए नहीं आता है अरे इतना तो बनाना पड़ेगा रे ये डांचा तो बनाना पड़ेगा, पूरा नहीं बनाना है इतना तो बनाना आना चाहिए ये इतना डांचा तो आना चाहिए जिसमें ये एक बना सके हैं अपन पूरा नहीं बनाना है, लेकिन इतना तो आना ही चाहिए यह डांचा यह skeleton पर तो सवाल आता है इतना तो आना चाहिए इसके लिए मना नहीं किया है मैंने यह तो बना नहीं पड़ेगा पूरा नहीं बनाना यह यह बनाना पड़ेगा जो डांचा आपको मैंने दिखाया इस्क्रीन पर ठीक है मतलब यह बनाना आना चाहिए आपको लेकिन इसकी जरुवत नहीं है इसको बनाने की जरुवत नहीं जो पूरा बनावा है पर आपको यह तो आना ही चाहिए यह बनाना पूछा दा सकता है स्केलेटर इसको करना है श्यालिए आगे बढ़ते हैं तो हम बात कर रहे थे आइडेंटिफिकेशन स्ट्राटेजी इसकी बिल्ड करेंगे मार्केट शेर अगर आपको बढ़ाना है और यह स्टार पोजीशन पर करते हैं होल्ड करते हैं और जब आपको लगता है आपका कुछ नहीं बनेगा माकलाडला बिगड गया माकलाडला बिगड गया तो इसे बे दखल कर दो तो डाइवेस कर दो यह अबजेक्टिविस तो सेल और लिक्विडेट दे बिजनस पूरा खतम करो हैं हो रिसोर्सेस कें बिबेटर यूज्ड यूज एल्समbak है एसा हम दग पोजीशन पर करते तो स्टार पर हम बिल्ड करेंगे कैश काउओ पर हूँ और होल्ड गरेंगे हार्वेस्स करेंघ करेंगे और डाइवेस करेंगे डाग बे क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ तमी बोलता नती अचली, आगे बात करते हैं BCG के बारे में और कुछ लिमिटेशन भी जानते हैं, इसकी the growth share matrix, BCG growth share has done much of the help in strategic planning, यह help करती है strategic planning में, however there are some problem and limitations, लेकिन इसकी भी कुछ limitations है BCG matrix is difficult time consuming and costly to implement, तीन चीज़े, यह बनाने में मुश्किल है, समय लगता है चीजों को पचानने में और implement करने में और भी महेंगी है management में find it difficult to define the SBO and measure market share and growth तो आपको difficulty हो सकती है यह नापने में के market share or growth क्या है, it focuses on classifying the current business but provide little advice for the future planning यह future planning में आपको ज़्यादा जानकारी नहीं दिया करती है they can lead the company to placing too much emphasis on market share and growth through which entry in attractive new market, this can cause unwise expansion in hot new risky venture or divesting established unit too quickly तो यह unwise expansion कर सकता है अगर आपने सही ध्यान नहीं दिया ऐसी जगे पे जहां आपका result ठीक नहीं आएगा इसलिए इसके साथ कुछ problem है यह difficult है time consuming है और साथ साथ में costly है implement होने में बात आई क्या समझ में is it clear, is it clear, is it clear बोला जी हां, बोला जी हां, बोला जी हां तो BCG जो growth share matrix है वो strategic planning में help करती है लेकिन इसकी कुछ problems हैं, कुछ risk हैं इसकी जैसे BCG matrix बनाने में difficult है बनाने में समय बहुँ ज़दा लेती है time consuming है, costly है यह difficult इसलिए है क्योंकि SBU और market share growth को नापना आसान काम नहीं है, यह focus करती है केवल current business, current market पे future के लिए कोई advice नहीं दिया करती यह इसकी सबसे बड़ी कमी है इसके अलावा, this can cause unwise expansion into hot new risky ventures जिसका result आपको नहीं मिलेगा तो आप इसकी बदद लेते वे कहीं ऐसे area में न, invest कर बैठे हैं जहांका return मिलना आसान ना हो ना हो ना हो चली, अब आगे बढ़ते हैं अपन last matrix की तरफ आगे जिसका नाम है general electric, GE model इसके बारे में बात करेंगे अब अब आपन अब हम बात करेंगे general electric model के बारे में GE model के बारे में let us talk about the GE model general electric चली, उससे पहले एक practical सवाल कर लेते हैं एक एक सवाल कर लेते हैं, practical identify if the following is a star or cash cow star मतलब high market growth में high share लेके बैठा है ठीक है SO pharma limited developed a new age medicine which cure cuff in three hours अरे वाँ, ये तो हमको चाहिए कफ को, खांसी को तीन गंटे में ठीक करता है with an investment of Indian rupees 80 crore in R&D and they named it cow fix, उसका नाम है कफ को fix करने वाला cow fix cow fix need a lot of marketing spent to create awareness among the public and also need funds to get license from the regulator पैसा चाहिए Interestingly cow fix has gained 60% market share within six months of the launch and has been profitable since day one पहले दिन से कमा रहा है Is cow fix a cash cow और star for SO pharma limited तो market share 60% है, ये तो high हो गया market share और market growth और पहले दिन से profitable है तो जब ये पहले दिन से profitable है, market share high लियावा है तो फिर ये star हो गया न भी, star क्या होता है, high market share, high market growth market share 60% मतलब high और market growth मतलब profitable from number one पहले दिन से ये, तो तरीका क्या किलाएगा, star किलाएगा So, it is a star. Star are the product or SVU that are growing rapidly. तेजी से बढ़ रहे हैं. चाट परसेंट की रफ्तार होगे हैंगी. They only need heavy investment to maintain. ये हो रहा है, असी करोन रुपे चाहिए. Their position and finance, their rapid growth potential, they represent best opportunity for expansion. Just one parameter of the market share cannot define the status of the SVU. It should be categorized based inherent characteristic and hence cow fix has more representation as a star. क्योंकि इसमें क्या है? Market share की संक्या तो जादा है. पहले दिन से profitable भी है. Heavy investment भी चाहिए इसको. ये सारी चीज़ें बता रही है कि ये position star है. High market growth में high market share लेके बैठा है. इसलिए cow fix is the star position. क्या ये सब को समझ में आया? जो बत्रासर ने अभी भी बताया. अरे क्या सब को समझ में आया है? बत्रासर ने बताया है? सब को समझ में आया है? बत्रासर ने बताया है? ज़रा चैट बाक्स खुला पड़ा है बताएं. क्या समझ में आया है? ये star क्यों है? क्योंकि ये है high market share में high growth वाला. profitable from day one. अच्छा लिए तो सबी को समझ में आ गया यह स्टार कैसे है बहुत अच्छी बात आईए आगे बढ़ते हैं लास्ट मैथड के बारे में बात करते हैं आईए जन्रल इलेक्ट्रिक मॉडल जी इ जन्रल इलेक्ट्रिक मैट्रिक्स स्टॉप लाइट मॉडल कराता है तो देखो एक नाम है इसका जन्रल इलेक्ट्रिक मैट्रिक्स दूसरा नाम है स्टॉप लाइट तो पहला है general electric दूसरा है stop light stop light मतलब जो traffic की signal lights होती है वो कई लोग इसे traffic signal traffic signal light model भी कहते हैं ये भी कहते हैं कई से traffic signal light model भी कहते हैं जैसे traffic पे light होती है न लाल पिली हरी नीली वैसे clear है तो general electric कहलो stop light कहलो traffic signal model कहलो एक ही बात ठीक है this model has been used by general electric company developed by GE with the assistance of consulting from McKenzian company इसे किसने use किया और किसने बनाया है GE ने बनाया है McKenzian company के साथ बिलके जो कि ये consulting company है ठीक है जो कि ये consulting company उसने बनाया है इसको हम use करते हैं business planning matrix में ये क्या कहलाती है known as business planning matrix तो ये पांच हो point हो गया business planning में इसका use होता है ये से GE 9 cell matrix भी कहते हैं या GE model भी कहते हैं GE 9 cell भी इसका नाम है GE 9 cell भी इसका नाम है The strategic planning approach in this model has been inspired from the traffic control light किस से inspired है ये किस से inspired है ये ये inspired है traffic control light से traffic control light से inspired है ये दीक है The light that are used at crossing to manage the traffic जैसे green मतलब go invest करो amber और yellow मतलब caution सोच समझ कर पैसा लगाओ और red stop खत्रे की गंटी है पैसा मत लगाओ सोचो समझो market किस direction में This model uses two factors इसमें दो factor है While taking the decision एक तो business strength और दूसरा market attractiveness तो दो factors पर ये काम करता है एक है market strength और दूसरी है market attractiveness तो 9 चीजे हमें general electric GE model के बारे में याद रखनी है 9 चीजे हमें याद रखनी है कितनी चीजे याद रखेंगे है अपन 9 चीजे याद रखेंगे हम लोग इसके बारे में बात आईगे समझ में सबको What are the 9 things about GE model याद रखें इस पे बहुत सार MCQ हो सकते हैं 12 सार MCQ साथ साथ तयार करा रहे हमारी class में पढ़ाई totality में होती है हम MCQ साथ साथ तयार करते है की वर्ड साथ साथ तयार करते है important question साथ साथ बताते है किस पे MCQ किस पे बड़ा सवाल किस पे case scenario हो सकता हो भी discuss कर रहे है इतनी तयारी कोई पढ़ने के साथ साथ करता चला है तो बाद में उसको extra effort लगाने की जरूएत कता ही नहीं पढ़ेगी क्योंकि आप बत्रा सर की classes में है और अब बत्रा सर बेटा खुद पढ़ा रहे हैं subject को पिछले 33-34 सालों से तो जो experience आपको इस class में मिलेगा बेटा वो unprecedented होने वाला है वो कोई दे भी नहीं सकता बेटा यही बत्रा सर की USP है unique selling point है यही बत्रा सर की core competence है जिसको कोई न तो copy कर सकता है और न बेटा develop कर सकता है और इसी लिए बत्रा सर बेटा अपने competitor से एक कदम है आगे बात आई क्या सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear क्या सब को समझ में आ रही है बेटा बात clear तरीके से तो general electric जो model होता है वो general electric जो model है वो stop light model भी कहलाता है और इससे हम traffic signal light model भी कहते हैं ये model general electric ने बनाया है with McKenzie and Company किसके साथ बनाया है इन्होंने ये McKenzie and Company के साथ बनाया है इसको business planning matrix भी कहा करते हैं और ये G9 cell matrix भी कहलाती है इसमें जितनी lights होती है वो inspired traffic lights से जहां green signal होता है go के लिए मतलब आप यहां पे पैसा लगा सकते है amber ये yellow होता है caution सोच समझ के आगे बढ़ो और red जो होता है वो stop के लिए होता है कि यहां पे रुक जाओ क्योंकि मामला गड़बड लग रहा है दो factor यहां ध्यान रखने के business strength और market attractiveness बात आई के सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear बोलो जी हां, बोलो जी हां, बोलो जी हां तो 9 point याद रखने है number one इसका नाम general electric matrix है यह stop light model है यह traffic signal light model भी कहलाता है इसे general electric ने बनाया है McKensian company के साथ में इसे business planning matrix भी कहते है इसे GE 9 cell matrix भी कहते है या GE model भी कहते है यह inspired है, traffic signal light से traffic signal में 3 lights होती है green for go, आप यहाँ पैसा लगा सकते है expand कर सकते है, amber और yellow caution के साथ में जा सकते है और red मतलब stop, अब यहाँ से harvest या divest कर लो, क्योंकि अब इसमें कुछ बचा नहीं है इसके साथ साथ दो factor ध्यान रखना है strategic choice बनाते है two-dimension matrix में, business strength और market attractiveness यह दो factor का ध्यान रखना है हमें बात आईगे सब को समझ भे is it clear, is it clear, is it clear पोलजी हाँ, पोलजी हाँ, पोलजी हाँ तो आईए अब इसे बना लेते हैं GE को बनाया कैसे जाएगा vertical axis पे हम बनायेंगे attractiveness, market attractiveness y axis पे, और horizontal axis पे हम बनायेंगे business strength, हम बनायेंगे business strength ठीक है, तो आओ two-dimension matrix बनाते हैं हम लोग यह है x axis और यह है y axis x axis पे हम क्या बनायेंगे business strength business strength x axis के पे क्या बना रहे हैं हम बिजनस strength ठीक है, जिसे market share भी कह सकते हैं bcg के शब्दों में यह bcg जैसी है market share कहलाता है ठीक है, ठीक है, y axis है वो market attractiveness को बताती है यह market attractiveness को बताती है, जिसे हम market growth भी कहते हैं bcg के शब्दों में market growth भी कहते हैं bcg के शब्दों में तो यह bcg जैसी है, similar है, bcg में horizontal access market share बताती थी, यहां ge model में हम उसको business strength कहते हैं जनरल electric में market attractiveness y axis को कहते हैं, bcg में इसको market growth कहते थे, यह एक three by three matrix है, two dimension जरूर है लेकिन three by three matrix है इसमें तीन रो तीन कॉलम है तीन रो तीन कॉलम है तू डैमेंशनल है और three into three matrix है two dimension कैसी है, x और y और dimension तीन by three की matrix में आती है यहां तीन इस्तिय है वहाँ bcg में दो इस्तिय आती हाई और low, high और low यहां पर ऐसी नहीं है यहां पर क्या है हमारे पास में इस्तिया अलग है business की strength कैसी होती है, business की strength होती है strong business की strength होती है average और यह होती है weak ठीक है, वहीं market attractiveness कैसी होती है, आपकी high medium और low फिर से देख लो, कैसे बनाएंगे यह हम लोग, three by three की matrix को सबसे पहले तो समझ लो, general electric model जो है, वो कुछ हद तक, bcg matrix जैसा है जहां horizontal access पे bcg में market share बनाया जाता था, यहां उसका नाम business strength है ठीक है, पहली बार vertical access में, bcg में हम market growth बनाते थे, यहां इसका नाम market attractiveness है फरक केवल इतना है, वो two by two थी है, three by three है ठीक है, यहां, जो इस्ततिया है, क्या है, देखे business strength या तो strong होगी, जिसको high भी कह सकते है average होगी, जिसको medium भी कह सकते है, और low जिसको weak भी कह सकते है ठीक है, यह शब्द use होते हैं इसके लिए, और market attractiveness क्या है high है, medium है और low है, clear है, तो यह धांचा आपको समझ में आ रहा है क्या यह धांचा आपको समझ में आ रहा है क्या यह धांचा आपको समझ में आ रहा है बताओ रही क्या है ये ढांचा आपको समझ में आ रहा है अब इसमें क्या है जो ये वर्टिकल स्तती है हमारी वर्टिकल ये वाली वर्टिकल इसको पीले से बर दो ये वर्टिकल को पीले से बर दो वर्टिकल को पीले से बर दो यह जो उपर वाला इस्सा है इसको हरे से भर दो और जो नीचे वाला इस्तती है इसको लाल से भर दो बात आई के समझ में यह जो हरे वाला है यह जो हरे वाला है यह हरे वाला जो है यहाँ पर हम क्या करेंगे इन्वेस्ट करेंगे इन्वेस्ट करेंगे या एक्सपेंड करेंगे यह हरे वाला जो है यह इन्वेस्ट और एक्सपेंड के लिए इन्वेस्ट और एक्सपेंड यह जितना हरे वाला है वो इन्वेस्ट और एक्सपेंड के लिए है ठीक है और ये जो पीले वाला है ये पीले वाला है ये सलेक्ट और अर्ण के लिए है सलेक्ट और अर्ण करो सलेक्ट और अर्ण करो और जो लाल वाला है हमारा यहां हार्वेस्ट करो या डाइवेस्ट करो हार्वेस्ट और डाइवेस्ट हार्वेस्ट या डाइवेस्ट पार्शली या फुल्ली हार्वेस्ट और डाइवेस्ट बात आई के सब को समझ में मेहर प्रीट किया रहा है exam में different color के pen use कर सकते हैं बिल्कुल black pen से करें आप लिख किया जाना ठीक है लिख किया जाना green color वहाँ पे आपको हरा pen तो नहीं मिलेगा पर आप लिखना green color yellow color ठीक है और लिख जड़ाँ red color पर हम आपको समझा सकते हैं यहां पर लेकिन exam में आपको black ही मिलेगा तो वहाँ लिख किया होगे black pen से लिख किया ना green color, yellow color, red color clear है, clear है, clear है कैसे बना फिर से देख लो कैसे बना हमने एक्स एक्सस वर्टिकल होरिजॉंटल एक्सस पे market share जो bcg में कहलाता है और ge में उसको business strength कहते हैं उसको बनाया है वर्टिकल एक्सस जो हमारी है वो market attractiveness और market growth को बता रही है देखे है, यहां तीन-तीन इस्ततियां बनती है टू बै टू की जगे, यह टू डैमेंशन जरूर एक्स और वाईब है लेकिन matrix 3 बै तरी की है, bcg टू बै टू की थी business strength हो सकती है strong average और weak business strength हो सकती है strong average और weak और हमारी market attractive में से हो सकती है high, medium और low यह जो हमारा diagonal है वो diagonal में पीला color बर देंगे और यहां position होगी select and earn उपर की जितनी है, वहाँ invest और expand के लिए हरा color है और नीचे वाले जितने भी हैं वो harvest और divest के हैं select किसको करना है select करना है, yellow में business करना है कि नहीं करना है cautious के साथ चलना है whether you want to be here or you want to be out यहां आपको select करना है कि आप इसी business में रहेंगे कि निकल जाएंगे option आपको लेना है cautiously आपको option लेना है यहां पे कि आप इस business में रहना चाहते हैं कि निकलना चाहते हैं select और earn ठीक है क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ तो यह बनाना सीख लिया सबी ने कोई दिक्कत नहीं है तो हरे कलर में हम इन्वेस्ट करेंगे और पैसा डालेंगे मतलब अगर बिजनस स्ट्रेंथ स्ट्रॉंग है मार्केट का शेर हाई है स्टार वाली पोजीशन जैसे बीशी जी में होती थी और इन्वेस्ट करो अगर business आपकी strength strong है market attractiveness medium है तब भी आप invest करो और पैसा लगाओ इस पर और अगर average आपकी business strength है लेकिन market में आपका attractiveness हाई है तब भी आप invest करो और इन सारी positions में इन सारी position में आप क्या करेंगे option लेंगे कि मुझे करना क्या है मुझे रहना है कि निकलना है लेकिन जो position आपकी है average हो और market low है तो बार निकलो या week हो और medium है तो बार निकलो और week है तो definitely बार निकलो तो कुछ position ऐसी है जिनमें रहने का कोई फाइदा ही नहीं है average और week वाली पाकियों में हम select and earn कर सकते हैं prime इंवेस्ट और expend करेंगे बात आई क्या सबको समझ में is it clear is it clear is it clear क्या ये बात सबको समझ में आई है जो अभी अभी आपको बतरह سर ने बताई है अरे क्या सब को समझ में आई है बतरह सर ने बताई है बच्चे कह रहे हैं सौ परसंट आई है कुछ भी ऐसा नहीं है जो नहीं आई है एवरिटिंग आई है तो यह भी आपने बनाना हाथ से सीख लिया आओ थोड़ा सा और एक्स्प्लेनेशन कर देते हैं हम लोग यहां जो market attractive होती है उसको कई सारे factor से समझा जा सकता है market attractiveness is understood by number of factor market attractiveness है उसको समझने कि कई factor है size of the market is big market size बहुत बड़ा है जैसे भारत में telecom का market बहुत बड़ा है ठीक है education का market बहुत बढ़ा है मेडिकल का market बहुत बढ़ा है तो size दो market बढ़े है इसका राफे अट्रैक्टिवनेस है हर एक आना चाहेगा market growth rate market में growth कैसी है जैसे ो अभी हम बात करें तो क्या है electronic vehicle माले market में बहुत है drone technology वाले में बहुत है artificial intelligence में बहुत है, तो growth बहुत अच्छी है, इनमें आना फायदेमंद है इंडरस्टी की profitability कितनी है, अगर इंडरस्टी की profitability हाई है तो इसमें आना ही चाहिए तो जिन इंडरस्टी में हमारे बाद profit अच्छा है, उनमें हमें आना चाहिए उसके बाद competitive intensity density competition ज्यादा है कि कम है अगर competition कम है तो हमें आना चाहिए क्योंकि तब हमें profit मिलेंगे competition ज्यादा है तो फिर शायद हम profit नहीं कमा पाएंगे availability of technology अगर easily available है easily है तो आना चाहिए अगर technology सब को सर्व सुलब उपलब्द है तो हमें आना चाहिए pricing trend प्राइसिंग ट्रेंड फेवरेबल है pricing trend फेवरेबल है तो हमें आना चाहिए आना पड़ेगा वादा निभाना पड़ेगा फेवरेबल होने चाहिए overall risk of return in the industry लो है overall risk लो है आना चाहिए market attractiveness है opportunity for differentiation of product and service लार्ज है बहुत ज़्यदा differentiation कर सकते हैं तो आना चाहिए कि आपके पास भी ग्राक आएंगे मेरे पास भी आएंगे कि demand variability demand variability less है मतब demand बनी रहती है आना चाहिए कि मांड हमेशा बनी रहती है आना चाहिए कि देखा क्या आपने तो GE matrix को समझ लो आप market attractiveness कई सारे factor पर डिपेंड करती है अगर market की size बहुत बड़ी है टेली कॉम, education, medical बगर है तो फिर आपको market attractive लगेगा आना चाहिए market growth rate जो है, EV है, drone है, यह यह growth rate बहुत है, high है, इनमें क्या है, high है, तो आना चाहिए बिग हैं तो आना चाहिए इन्डेस्ट्री की profitability बहुत हाई है, तो कौन ऐसा market छोड़ेगा आना चाहिए competitive intensity कम है, आना चाहिए, availability और technology आसान उपलब दे आना चाहिए pricing trend फिरेवेबल आना चाहिए, overall risk return लो है आना चाहिए, opportunity है आना चाहिए demand variability कम है, demand बनी रहती है, demand कम ही नहीं होती है आना चाहिए, तो market attractiveness कई सारे factor से देखी और समझी जा सकती है, size of the market, market growth rate, industry profitability, competitive intensity, availability of technology, pricing trend, overall risk of return in the industry, opportunity and demand variability, क्या ये सब समझ में आए आए आपको, क्या ये सब समझ में आए आए आपको, तो attractiveness समझ में आगई को लेका, we have to make sure everything that America makesесь आए आए आपको, आपको लेका, क्या आए आए आपको लेका, कित अ आपको प्लेकित आए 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 दो कौश के आए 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 दात?". तो attractive ने समझ में आ गई अब आईए business strength को समझ लेते हैं यह तो हुई हमारी अच्छा इसके अलावा क्या है 9th के बाद 10th और 11th 10th है segment segment बड़ा है segment is big तो आना चाहिए अगर आपका market segment बहुत बड़ा है तो आपको आना चाहिए distribution structure मतलब direct retailing के कई तरीके distribution structure is available अगर available है तो आना चाहिए distribution structure अगर आपके favorable में है available है तो आना चाहिए अब हम बात करते हैं business strength की business strength उसके typical drivers कौन से है business strength को चलाने वाले कौन है पहला market share कैसा है आपका big market share आपका कैसा है big मतलब आपको बने रहना चाहिए नमबर टू market share growth rate market share growth rate favorable है तो आपको आना चाहिए या बने रहना चाहिए profit margins enough है आना चाहिए distribution efficiency आपके लिए favor में है आना चाहिए brand image अच्छी है excellent है good है आना चाहिए availability to compete on price and quality ability है आपकी compete करने की yes ability है आना चाहिए customer आपके साथ loyal है yes आना चाहिए बने रहना चाहिए production capacity large है आपकी आना चाहिए बने रहना चाहिए technological capacity available है आना चाहिए relatively cost position relative to other favorable है आना चाहिए management caliber available है आना चाहिए तो आप business strength को भी देख लें उसके भी करीब 12 factor है segment का मतलब होता है हिस्सा या टुकड़ा segment का मतलब हिस्सा या टुकड़ा अगर पूरे में से आपके पास 60% market share है तो आपके बड़ा segment है बड़ा segment है आपके पास में तो उसमें कितने point थे उसमें थे 11 इसमें हैं बारा there are 12 business strength drivers 11 तो market attractiveness के लिए थे और 12 business strength के लिए हैं और इससे बनती है यह हमारी bcg matrix यह business strength को बता रही है यह market attractiveness को बता रही है strong average week high medium low invest and expand invest and expand investor selected on selected and selected and harvest divest harvest harvest so this is our bcg this is our ge model stop light model green amber and red light clear है clear है clear है clear है bola zihaan bola zihaan bola zihaan मि अपी अज़र्यो लिए भी का रह smok months super wood ओहो गिंती गलत हो गई हमारी आण को आण सीधा दस आ गया नौ दस ग्यारा दोनों में ग्यार ग्यार पॉइंट है क्लियर है क्लियर है क्लियर है ओ जी क्लियर हो गया की करिये की करिये उसनदा कंस्ट क्लियर हो गया की करिए की करिए मिठाईयां वंडिये पंगड़े पाईये गिद्दे पाईये नच ये टप ये खुशियां मनाईये तो देखें बिजनस स्ट्रेंद के गयर टिपिकल ड्राइवर्स मार्केट शेर बड़ा होना चाहिए कि मार्केट शेर ग्रो ट्रेट फेवरेबल ओना चाहिए कि प्रोफिट मार्जन अनफों लो चाहिए डिस्रीविशन एफिशनसी फेवरेबल पिक ब्रैन्स एक्स्थ्लेंट होना चाहिएoples डि aur चूमथ सिम्पीट हमें यस न चाहिए कस्तमरा जायर टीस होनी चाहिए, production capacity large होनी चाहिए, technological capability अविलेबल होनी चाहिए, relative cost position favorable होनी चाहिए, management caliber अविलेबल होना चाहिए, ऐसी सब position में हम कहते हैं आपके पास है business strength अच्छी वाली, अब ये business strength strong average या weak भी हो सकती है company का अनुसार, और तब हम three by three की matrix बनाएंगे, horizontal access पे business strength जिसकी तीन इस्तति है, strong average and weak, vertical access पे market attractiveness तीन इस्ततिया है, high, medium and low, ऐसे में हम diagonal position पे yellow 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 color से बर देंगे और लिखेंगे select turn, select turn, select turn, अपर portion में हम invest expand, invest expand करके हरा color बर देंगे और नीचे हम लाल color बर देंगे, harvest divest, harvest divest, harvest divest, harvest divest, clear है, clear है, clear है, बोल जी हाँ, बोल जी हाँ, बोल जी हाँ, बोल जी हाँ, अब इससे नतीजा क्या मिलेगा हमें, इससे नतीजा क्या मिलेगा, green color में हम invest करेंगे, yellow में हम cautious ती आगे बढ़ेंगे, red में से हम बार निकल जाएंगे, simple सी बात, यह को यही लिखा है, if a product falls in the green section, green में आता है, the business is at the advantage position, तो business फाइदे की स्तती में है, to reap the benefit, फाइदा उठाने के लिए, the strategic decision can be expand और invest, तो आप invest करो, expand करो, growth पाओ, तो green section में क्या करोगे, आप favorable position देखते वे, expand करोगे, grow करोगे, यह है पहला, दूसरा क्या है, if the product is in the amber और yellow zone, अगर आप yellow zone में है, it needs caution and manageable discreation, तब आपको सोचना पड़ेगा, management के level पे क्या करना चाहिए, अपनी strategic choices को बनाने के लिए, तो आपको सोचना पड़ेगा, इस yellow zone में, आप cautious ले आगे बड़े और अपनी choices बनाएं के करना क्या है, तीसरा, if the product is in the red zone, अगर आप red zone में हो, it eventually lead to losses, इस से क्या होगा, आने वाले समय में organization, in such cases, appropriate strategy should be retrenchment, divestment and liquidation, तो आपको appropriate strategy अपना नहीं पड़ेगी, जो क्या हो जाएगी, harvest, divest की, मतलब retrench करना, divest करना या liquidate करना रहेगा, बात आईगे सब को समझ में, तो आप क्या करेंगे, expand या growth पाएंगे, हरे में, yellow में आप cautious ली आगे बड़ेंगे, और red वाले area में है, आप retracement, divestment या liquidation अपना आएंगे, this model is similar to BCG growth matrix, मैंने कहा न, BCG जैसा है, लेकिन वो two by two था, यह three by three है, अगर comparison की बात करूँ तो, there are differences, firstly, the market attractiveness replaces market growth rate, BCG में वो market growth था, यहां उसका नाम market attractiveness है, as the dimension of the industry attractiveness include the broader range of factors, तो यहां पे three by three हो जाता है, secondly, competitive strength replaces market share, BCG में market share था, यहां उसका नाम competitive strength है, और dimension भी three by three की हो गई है, तो BCG और इसमें अंतर क्या है, पहला, इसका नाम है Boston Consulting Group, इसका नाम है General Electric, दूसरा, two into two है, यह three into three है, तीसरा, यहां position high और low ही बनती है, यहां high, medium, और low बनती है, BCG में इसका नाम था, market share, versus market growth, यहां इसका नाम है, market share को में यहां कहते हैं, business position, business strength, versus, business strength versus market attractiveness, business strength versus market attractiveness, तो यह दोनों में differences है, तो ऐसा भी एक सवाल आ सकता है, what is the difference between the two, BCG और GE में अंतर क्या है, BCG का पूरा नाम है Boston Consulting Group Method, GE का General Electric है, यह two by two है, यह three by three है, यह high और low में दो इस्तितियों बाड़ता है, यह high, medium, low, तीन इस्तितियों बाड़ता है, market share versus market growth के बीच में graph है, यह business strength versus market attractiveness के बीच में graph है, बत्रा सर ने एक और सवाल आपको बातों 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 पर तयार कर दिया, ऐसे कोई नहीं पढ़ाएगा बिटा आपको, मैं उन unforeseen सवालों को भी देख पा रहा हूँ, जो institute आप से पूछ सकती है, inference में, लेकिन बाकी के टीचर के अविल किताब पढ़के जो किताब में लिखा वही बताएंगे, बत्रा सर किताब के beyond, टीचर के दिमाग में, ऐसे examiner और पेपर सेटर क्या आ सकता है, क्योंकि बत्रा सर खुद भी रह चुके है बटा examiner और पेपर सेटर, तो मैं वो सवाल भी आपको बताऊंगा, जो exam में आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए आप बत्रा सर के कहने करनूसार अगर तयारी करेंगे, तो इस सब्जेक्ट में 40 प्लस लाना सभी के लिए आसान है, और अगर आपको लगता है, आज ये 14 चेप्टर खतम ही हो रहा है, अब इसके बाद MCQ, summary chart, case scenario और descriptive पढ़ने हैं, तो एक तरीज़ चेप्टर चार पूरा हो गया, हमने 80% course पूरा कर लिया, अगर आपको लगता है, कि 12 सर ने सब्जेक्ट को आपके साथ पढ़ा के justice किया है, आपने जो पेप किया है सब्जेक्ट के लिए, वो और जो आपको value मिली, उन्हें राद दिन कांतर है, इतने कम price पे बहुत ही high value added product आपको मिला है, अगर आप इस से satisfied है, तो आपकी ये moral duty बनती है, आपके जो भी और friend circle में लोग हैं, उन्हें इस course को refer करें, हम आपके reference से उनको भी ये course आज भी 2500 में ही देने के लिए तयार है, तो आपकी duty बनती है, जो इस subject से हैं, परेशान, उन्हें विटा 22 असर की class सजिस्ट कर सकते हैं, अगर आप satisfied हो, तब ही करना, वर्रा मत करना, चलिए, बताईए, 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 उन सारी चीज़ों को आपको भी ने बता दिया, जो कोई और नहीं बताईएगा, चॉलिए, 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 आगे चॉलते हैं, आप अपने अपने शेहरों में भी जिन बच्चों से संपर्क में आते हैं, जैसे ITT, OTT की ट्रेनिंग पर आप जाते हैं, क्योंकि फाइनल से पहले वो करनी जरूरी है, आर्टिकल्शिप से पहले करनी जरूरी होती है, या आप किसी ग्रूप में, किसी और जगे पढ़ रहे हैं, और वहां बच्चों से आपकी बादशीत होती हैं, और आपको लगता है, SM सब्जेट को लेके बड़ी दुवीदा में, या वो पहले जिन से कर रहे थे, उतने satisfied नहीं है, तो आप उन्हें refer कर सकते है, 2500 रूपे कोई ज़्यादा बड़ा प्राइस नहीं है, हम आपके reference पर उन्हें इस पर देने के लिए त्यार है, वरना prices बढ़के वापस पुरानी 5000 रूपे जा चुगी है, उच्छा लिए, तो fully satisfied, fully satisfied है, ओके, so this finishes our chapter, तो हम पढ़ रहे हैं, चप्टर नमबर पांच, strategy, implementation and evaluation, Fred R. David के अनुसार, strategic model जो होता है, वो तीन phases का होता है, पहले का नाम होता है, formulation, बनावट, दूसरा है, implementation, लागू करना, और तीसरा होता है, evaluation, evaluation, मतलब चेक करना, कि हम as per the plan, प्रोसीड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो Fred R. David के, तीन phases में से, दो phases discuss होंगे, इस chapter में, implementation and evaluation, नाम है इसका, और उसके तहच्छे topic discuss होने, जैसा कि आप chapter के overview में देख रहे हो, पहले topic का नाम है, interrelationship between formulation and implementation, बनावट कैसी और लागू करने का तरीका कैसा, effective और effectiveness, efficiency के पीछ का अंतर, उसके बाद strategic change बदला, और उसमें digital transformation का योगदान, फिर organization का structure, आण प्रकार के structure देखे, अपने simple, functional, divisional, multi-divisional, sbu, matrix, network, आवर गला, क्या बात है सर, मज़ा आ गया, और उसके अंदर हमने पढ़े थे, McKenzie के 7S model को, ठीक है, जो hard and soft element में बटे वे थे, hard element थे, strategy structure system, soft element थे, shared value, staff, skill and style, फिर step में culture की बात की थी अपने, उसके बाद strategic leadership, strategy control, यह हमने कल तीन topic discuss किये थे, आज quickly मैंने revise करूँगा, और फिर आज हम last topic पढ़ेंगे, strategic performance measures, और उसके साथ साथ हम करेंगे, MCQ part को, हम करेंगे summary chart को, हम करेंगे case scenario, descriptive, और उसके बाद end करेंगे, आज के इस session को, तो मैं hope करता हूँ, आज का ये session, आपका जबर्दस रहने वाला है, तो महर प्रीद जड़ा मुझे बताएं, आपको पढ़ कर कैसा लगा, बत्रसर से, क्योंकि बेटा हम कहते हैं, बत्रसर हैं तो मुम्किन है, और ये बत्रसर की guarantee, कि आब हम से पढ़ेंगे, तो बेटा लाएंगे 40+, क्योंकि हमने, इस subject को बना दिया, है, SM positive, क्योंकि आप हैं, बत्रसर के student, मेहर प्रीद कह रहा है, बहुत अच्छा लगा मुझे, और मैं सभी बच्चों को कहूंगा, अगर आप सब बच्चों को भी अच्छा लगा है, तो बेटा, आप जरूर आगे recommend करें, अपने fellow, जूनियर्स को, बत्रसर.com पे, और जैसे मैंने कहा, अगर आपके reference से आएंगे, तो आज भी हम उने ये course, आपकी ही price पे 2500 रुपे में, उपलब्द करा देंगे, विद printed notes at your doorstep, तो चलते हैं, आज के session पर, आईए गान्धारी time, आज last तारीक में, last दिन में, last class में फिर से कर दिया जाए, चलिए, महाबारत काल में लिये चलता हूँ, मैं समय हूँ, और आपकी जिंदगी का सब से अच्छा समय शुरू होता है, अब, 3, 2, 1, 0, सबी लोग आँखे बंद कर लें, थोड़े थोड़े भी खोल के न देखें, आज चीटिंग बिल्कुल अलाउड नहीं है, 12 सर की मिस्री जैसी आवाज को कानों में घुलने दे, हम पढ़ने चेप्टर नंबर 5, अपने सम कोर्स का last chapter, हमने शुरूआत किया था तब, हमने 5 चेप्टर में पहले चेप्टर को पढ़ा था, introduction to strategic management, दूसरे चेप्टर में पढ़ा था, strategic analysis, external environment, उसके बाद, चेप्टर तीन, strategic analysis, internal environment, उसके बाद, चेप्टर चार, strategic choices, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, अन्तिम बार, strategy implementation and evaluation, वन मोर टाइम, 5 चेप्टर हमारे कोर्स में, equal weightage के 50 number का paper हमारा, और 12 से पढ़के आप ला रहे हैं, 40 plus, चेप्टर नमबर 1, नाम है, introduction to strategic management, चेप्टर नमबर 2, strategic analysis, external environment, चेप्टर नमबर 3, strategic analysis, internal environment, फिर चेप्टर नमबर 4, strategic choices, और उसके बाद, चेप्टर नमबर 5, strategy implementation and evaluation, तो हम पढ़ रहे हैं, चेप्टर नमबर 5 को यहां पे, आपके लिए, और देखे हैं, चेप्टर के ओर में क्या क्या है, पहला topic है, inter-relationship between formulation and implementation, दूसरा topic है, strategic change, through digital transformation, तीसरा है, organization structure and culture, using the McKenzie's model, 7S वाला, उसके बाद, strategic leadership, strategic control, चेप्टर के ओर में हमार पाद 6 topic है, inter-relationship between formulation and implementation, strategic change through digital transformation, उसके बाद, organizational structure and culture, उसके बाद, strategic leadership, उसके बाद, strategic control, और उसके बाद, strategic performance measure, इस तरीके से यह 6 topic discuss होने हैं, आज हम दुबारा से revise करेंगे, और आगे बढ़ेंगे, आखे कोल सकते हैं, आखे कोल सकते हैं, बताओ ने, याद हुआ, अरे हाजी हुआ, अरे कब हुआ, अजी कैसे हुआ, बताओ ने, तो बच्चा बच्चा कह रहा है उन्हें याद हुआ बहुत अच्छी बात तो देखिए हमने सबसे पहले आपको इंटर रिलेशन्शिप में सबसे पहले स्ट्रेटिक मैनेजमेंट मॉडल बताया था फ्रेड आर डेविड का ठीक है जिसके अंदर फॉर्मॉलेशन इंप्लिमेंटेशन इवैलिवेशन और साथ साथ में पांच स्टेजिस थी मेर प्रीट कह रहा है याद तो पहले ही था अब दिल और दिमाग में भी बैठ गया क्या बात है उसके बाद फ्रेड आर डेविड के बाद हम आए थे सेकंड चीज पर जिसमें हमने कॉर्परेट स्टेटिक को दो बागों में डिवाइड किया स्टेटिक प्लानिंग और ऑ पाँच क्लस्टर में डिवाइड करके फ्लेक्सिबिलिटी, डिवर्सिफिकेशन, मॉनिटरिंग और सिनारियो अनालिसेज, बिल्डिंग रिजिलियन्स और कॉलाबरेशन और पार्टनर्शिप उसके बाद स्टेटिक इंप्लमेंटेशन में प्रता था कि एक मनेजरिल अक्सर साईज है जिसमें फ्रेशली चूजन स्टेटिक को आक्षन मोर्ड में रखा करते हैं और इसके लिए हमने फार्मलेशन और इंप्लमेंटेशन के बीच टू डाइमेंशन में ग्राफ की जात और बताया था अगर formulation sound हो और implementation excellent हो तो success बिलती है position पर अगर इसी को effectiveness और efficiency का नुसार देखा जाए तो हम पाते हैं अगर हमारी strategy formulation हो effective और हमारी strategic management हो operational management हो efficient तो हम thrive या success करते हैं पहली position पर उसके बाद हमने दोनों के बीच का difference देखा था formulation और implementation के बीच का difference एक table के माध्यम से formulation में planning होती है उसमें execution होता है इसमें before action है उसमें during action है इसमें entrepreneur activity है और इसके साथ administrative task है इसमें effectiveness है, efficiency है, intellectual है, operational process है, coordination है और coordination among many है Donals, लूवरी, बहुत आप जल्दी देंगे लेकिन अर्वरिय में नहीं देंगे आपको यह दे देंगे बहुत जल्दी इनके जल्दी दे देंगे करते काफी चीजह बताई दियId, पर official इइंस्व एपि लिस्ट के लिए से कोई model टेस्ट पर आजा है है तो फिर हमें कुछ पता चलेगा फिर हम जारी कर देंगे उसके बाद हमने linkages बताया थे दो forward and backward previous experience को यूज करना issues हमने बताया थे project सबसे पहले strategic plan बनता है फिर program बनता है फिर project और फिर resources sequential manner में issues क्या थे project implementation procedural implementation resource allocation structural implementation functional implementation और बाद में है behavioral implementation यह सब हमने discuss किया था उसके बाद strategic change में हमने कहा था तीन step होते है recognize the need for chain create a shared vision to manage the chain institutionalize the chain ठीक है नितिन गड़करी की जी का example फिर पुर्ट लेविन का long lasting सिधान बताया था हमने vanilla ice cream के से तीन phases होते unfreeze changing to new situation और refresh जब हम change to new situation करते हैं hc kelvin के तीन method आजाते हैं वो तीन method है compliance नए compliance नदर नियमों में डालना identification role model में बंधना और internalization रोज मर्रा की जिंदगी में अपनाना उसके बाद digital transformation कैसे काम करता है बत्रा सर ने कई example दोरह समझाया था कि कैसे उसे किया जाता है सबसे पहले तो बत्रा सर ने खुदका एक्जामपल दिया था कैसे स्वाइं फ्लू की position को देखते वे बत्रा सर ने अपनी classes को backup देने के लिए सबसे पहले digital technology को अपनाया और यहीं से शुरू होती है digital transformation की शुरुआत बत्रा सर की जिंदगी में भी personal level पे वैसे तो client के लिए कई तौर पे हमने किया था यह class से पहले हम क्या करते थे cable पड़ा दिया करते थे record नहीं करते थे GDP पे भी नहीं थे हम तो 2015 में swine clue आने के बाद में यह सब इस्तिया शुरू भी अब इस दौरान आपको planning, implementation, monitoring, change पे ध्यान देना पड़ता है और क्या goals अब अचीव करना चाहते हैं इसके उपर ध्यान देना पड़ता है पांच best practices है इसके लिए आप begin करें top से necessary or desired क्या है चेंज वो परिवर्तन लाए disruption कम से कम करें और इसके साथ साथ encourage करें communication को और change को एक नया norm बनाए exception नहीं बनाए ठीक है उसके बाद में objective ready for resistance implementation gradually ऐसी बहुत सारी चीज़ों से निकल के implementation होता है उसके बाद organization framework आया था जिसमें McKenzie का 7S model था जिसमें 3 element hard है strategy structure system और 4 element soft है shared value staff skill and style जिसके माध्यम से हमने organizational structure को समझा उसके बाद आते है core values हमारी क्या है ठीक है shared value style staff skill के साथ limitation क्या है ignore करता external environment को उसकी importance को clearly defined नहीं है हमारा के objective क्या है हमारा अगर तो काम करना मुश्किल होगा ज्यादा static है कम flexible है और generally criticize किया जाता है real gaps इसमें fulfill नहीं होते है फिर organization structure पड़ा था कि organization structure ideal वो होता है जहां आइडर आइडिया जो होते है वो नीचे से उपर तक free flow करते है ना कि कौन देरा idea that is more important data Edson Spencer ने कहा था अब यहां पर Chandler का एक सिधानत आता है जो कहता है जब भी आप strategy में परिवरतन करोगे वैसे ही आपको अपने structure में बदलाओ लाना पड़ेगा क्योंकि कुछ problems आ जाती है administrative level पे उससे आपके performance में कमी आती है फिर आप नया structure अपनाते है और फिर वो problems आ जाती है मैंने जो तुर्गे नैशनल प्रकार के structure है कौन से आप प्रकार के structure है आईए फिर से एक बार बता देता हूँ तो यह रहा आठ प्रकार के structure देखें जड़ा ध्यान से सबसे पहला था simple structure वन लेवल management उपर management नीचे वरकर second functional two level of management उपर हमारा manager उसके नीचे functional manager उसके नीचे वारा worker उसके बाद division तीन level management उपर हमारा president और CEO administrative staff फिर divisional staff और उसके बाद functional head और उसके बाद में worker multi-divisional में भी तीन level management same diagram strategic business unit में चार लेवाड उपर president corporate staff उसके बाद हमारा पास में divisional general managers उसके बाद हमारा SBU head उसके नीचे functional head उसके नीचे वरकर यह तीन यह पांच जो हैं यह top से bottom hierarchy में चलते हैं और इनमें communication भी top से bottom में होता है यह old structure कहलाते हैं उसके बाद new structure में पढ़े थे हमने matrix network और आवर ग्लास में क्रिस्क्रॉस communication होता होरिजॉन्टल लाइज वर्टिकल एक्जामपल टाटा नैनो को याद रखें सबसे पहले cross functional task force मुनता है उसके बाद में हम उसको prototype पे ले जाते हैं और उसके बाद में hourglass structure आज कल technology के कारण mid level management के आवशक्ता कम पड़ती है इसलिए top level और bottom level में तो फिर आपको कूप सारे लोग काम करते मिल जाएंगे पर mid level हमारा diminish हो गया है और इसी कारण से इस hourglass structure में हमें बीच में सकड़ा मिलता है यह श्रंकन होता है ठीक है यह जो होता है wide होता है उपर वाला बीच के मुकाबले और नीचे वाला widest होता है लेकिन बीच वाला श्रंकन होता है तो ऐसे hourglass structures को अपने यहाँ पर discuss किया था उसके बाद में हमने पढ़ना सरू किया था organizational structures के बाद में organization culture को तो यह हमारे last time के topic थे मैं एक बार फिर से quickly इसको revise कर लेता हूं फिर चलते हम आगे organization structure के बारे में हमने बताया था कि हर organization चाहे वो दुनिया की चोटी हो बड़ी हो profit making और non profit making हो उसका यूनिक culture होता है यह culture आता कहां से culture आया करता है company के co-founder से, founder से, company के CEO से, company में काम करने वाले लोगों से, उनकी working style से, उनकी habits से, उनके belief system से, उनकी value system से, उनकी working style से, उनके behavioral pattern से, इन सब से मिलके बनता है और यह एक आसान चीज नहीं है जो एक दिन में बन जाए, it is a deprooted thing, जो over a period of time, देरे देरे विक्सित होती है और आपके नसो के सामने भी है, कई लोगों के लिए छुपावा भी हुआ करता है, तो यह deep rooted beliefs है, philosophy है, principle है, own history है, value है, rituals है, working का तरीका है, तो company का culture किन चीजों को represent करता है, company का culture, company की value, company की belief, company के business principle, company के tradition, और way of operating से decide किया जाता है, कौन कौन सी चीज़ें पिर से देखो, company की value, company का belief system, company के business principle, company के tradition, और company के way of operating से decide होता है, culture आता कहां से, यह culture सिखाया जाता है, company के top management वारा, यह top management कौन है, company के founder, company के co-founders, chairman, president, vice president, CEO, पुराने लोग जो company बना रहे हैं, चला रहे हैं, वो आपको रोज की practice कराते हैं, तो यह आपको बताया जाता है, क्या ethical है, क्या unethical है, official policy क्या है और फिर employees के attitude और behavior में से, रोज मरा की जिंदगी में, institutionalize कर दिया जाता है, डाल दिया जाता है, company का culture और उनकी story बार बार आपको बता के, आपके दिमाग में, आपके जहन में, आपके blood में डाल दी जाती है, culture साहिक या बादा हो, बादा हो execution में, अगर culture strategy के साहिक होगा, त strong fit नहीं बनता है, आपस में conflict होता है, तो आपको नतीजे नहीं मिलेंगे, तो role of culture के execution में, अगर culture और strategy strong fit है, तो execution बहुत अच्छा होगा, अगर culture और strategy में negligible fit है, तो आपको result नहीं मिलेंगे, तो culture अच्छा grounded होना चाहिए, culture में creativity, नए chain को accept करना, challenging और इस तरीकी की चीजे हैं, तो आपको growth और expansion बड़ा suit करेगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं है, तो फिर आपकी strategy culture से meet out नहीं होती, strong fit नहीं बनता, आपको result नहीं मिलेंगे, अगर रोज-रोज culture और strategy के बीच में conflict हो, तो parallels नतीजे क्या निकलेंगे, आपकी company बंद हो जाएगी, रोज-रोज लंबे समय तक conflict होते रहे तो, तो आपको strong fit बनाना पड़ेगा, और strong fit बनाने के लिए या तो culture में बदलाव करना पड़ेगा, या strategy में बदलाव करना पड़ेगा, strategy में बदलाव आसान है, culture में मुश्किल है, लेकिन अगर strategy ऩीक है, और culture यह आपका problematic है, तो फिर आपको culture बदलना पता हूँ 2014 से पहले यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह आप नरेंदर मोदी जी के स्टेटमेंट सुन लड़ा 2014 से पहले भारत के जितने भी I.S. ऑफिसर हुआ करते थे पुरानी गवर्मेंट के टाइम में मैक्सिमम ऑफिस के टाइम में गॉल्फ कोर्स में इदर उदर कलबों में गपे ठाख ठोकते नजर आ जाया करते थे लेकिन नरेंदर मोदी खुद भी काम करने वाले लोग हैं और काम करवाने की शमता भी रखते हैं क्योंकि वो कई साल तक तो बुख्यमंतरी रह थे गुजरात के तुमको मालूम है इस ओफिसर लॉबी से कैसे डील करना है तो उन्होंने आते ही मीटिंगों का दौर अब टेबल में बैटके काम करना पड़ता था और ऐसी आलत हो गई कि कई लोगों ने रिटार्मेंट ले लिया जिनसे काम नहीं होता था वो दुनिया से अलविदा कह गया प्यारे हो गए क्योंकि आदमी खुद काम करता है और दूसरों से करवाता है तो इसने एक भी नहीं मिलती तुम्हारी जैसी तो तुम्हें भी काम करने के आदत डालनी पड़ेगी और इसकी कल्चरल शुरुआत उन्होंने खुद कर दी सुबह सुबह आठ बजे मीटिंग रात के दस बजे मीटिंग आप सोचो आदमी घर कब जावे सुबह सुबह आठ बजे मीट करने के लिए आपको पूरे दिन काम करना पड़ेगा तो इसका मतलब लगातार दिन रात काम करने की आदत इस आदमी ने देश को डाल दी ऑफिसर लॉबी को डाल दी और सभी को डाल दी तो कल्चर खराब था भारत का भारतिये ऑफिसर्स का जो देश चलाते थे आई एस पारेस लॉबी वाले वो सब का कल्चर बदल दिया एक सिंगल परसन ने और यह शुरुआत उन्होंने खुद की फ्रॉम टॉप टू बॉटम तो अगर आपको लगता है कि आपका कल्चर खराब है तो कल्चर बदलने की शुरुआत भी आप ही करेंगे टॉप से बॉटम करें तो difficult जरूर होता है लेकिन बदलाव किया जा सकता है और हमने इस देश में होते वे देखा है शाली है तुम देख लड़ा मैं बाद में आऊंगा ऐसा नहीं होता है तो leader, अपनी leadership skill दिखाना चाहता है तो उसको वहीं रहना चाहिए जहाँ problem area है क्योंकि ये firm की direction set किया करता है manage करता है चीजों को और उसको लोगों के साथ मिल कर जोश दिला के motivation से काम करवाना होता है ये एक change agent का काम भी करता है पांच leadership role इसे play करना पड़ता है ये important question है पहला staying on the top of what is happening जहां कुछ हो रहा है वहां खड़ा रहे के काम करवा गए दूसरा promoting a culture of union and strength मतलब एक ऐसा culture promote करें जहां strength हमारी सबसे बड़ी ताकत निकल के है तीसरा keeping the organization responsing to changing condition changing condition के नुसार अपने आपको बदले और चौता exercising the ethical leadership सही डंका काम ही करेंगे गलत काम नहीं करेंगे और पांच मा putting the corrective action तुरंत push करें corrective action को और चीजे ठीक करें तो यह पांच leadership role निभाने पड़ते हैं example हमने दो दिये थे Infosys के नारण मुद्थी जिन्होंने strong value Infosys में डाली और एक ऐसे leadership की legacy छोड़ थी कि आज वो Infosys को directly संभालनी रहे तो भी Infosys तरक्की कर रहा है नंदन नीलकणी के इस समय guidance में तो नंदन नीलकणी और भी जितने उनके साथ है co-founders उन सब के बाद एक अच्छी leadership quality है ऐसी leadership quality है दिरुबाई अमनी में देखने को बिलती थी जो अपने interpersonal skill के साथ लोगों के साथ relationship बना लिया करते थे leadership का role के implementation में अगर हमारा leader anticipate कर ले visionary हो, flexible हो तो वो क्या कर सकता है, चीजों को समझ के अच्छे से चीजों को लागू कर सकता है और उसमें competitive landscape को समझने की शमता होनी चाहिए और अपनी co-verskas की feeling की भी वो समझ रखता हो तो अच्छे डंग से चीजों को लागू कर पाएगा देखो दो फोटो आपके सामने नारण मूर्ती जी और दिरुबाई अम्मानी अच्छा कैसे होता मैंने PM Modi का एक्जामपल दिया था effective leadership जो है प्रदान मंतरी Modi में उनकी मंशा है कि भारत को विश्व गुरू बनाना है और इसके लिए उन्होंने mission रख रखा है 2047 तक विक्सित भारत मतलब नंबर एक economy दुनिया में त्रीके आप इसके लिए क्या करते हैं वो strategy formulate करते हैं तो diversify किया उन्होंने आप देख रहे हो mobile phone में हम इस समय बहुत सारे brand बना रहा है और भारत में दूसरे तीसरे नंबर के mobile निर्माता है पूरी दुनिया बर में इतने handset बनाते हैं automobile sector में हम कई शित्रों में नंबर वन है solar technology में 123 में आते हैं drone technology में 123 में आते हैं startups की दुनिया में हम लोग नंबर 4 पे आते हैं तो ऐसी कई सारी चीजे मोदी जी ने की है जिसकी वज़े से आज हम उन चीजों का execute करते हुए above average return प्राक कर रहे हैं और धीरे धीरे हमारी GDP बढ़ती चली जा रही है अब हम 4 नंबर की economy बन गए हैं बहुत जल्दी 3 बनेंगे और फिर 1 और 2 की तरफ भी चलेंगे तो यह है effective leadership का कमाल तो अगर आपको आज के competitive landscape में ध्यान देना हो तो leader के सामने कई सारे challenges है और तब उसको अपनी assumption और धारनाओं को बड़े carefully choose करना पड़ता है तब ही जाके वो result दे पाएगा तो एक strategic leader में कई सारी capabilities होनी चाहिए इस पर भी exam में सवाल आता है कि वो it should make strategic decision decision ले सके policies और action plan बना सके effective communicate करे human capital को manage करे organization में change के लिए आपको motivate करे और strong corporate culture design करे और साथ हमें high performance लगा था साल दर साल हर project by project देता चला जाए उसके बाद leadership skill में आ गया था हमारा कि हमारे पर जितने resources होते हैं उनकों कितना effectively use कर पाते हैं यह हमारे leadership skill से पता चलता है और day to day activities हों चाहिए long time हो सभी में काम करने के लिए दो style है एक को कहते है transformational एक को कहते है transactional यह जो transformational होती है इसमें हम charisma और enthusiasm नाम के दो शब्दों को बहुत उपयोग में लेते हैं क्योंकि हम लोगों को motivate करते हैं इंस्पायर करते हैं ताकि वो company के हित में काम कर सके है जनरली अगर आपका environment बड़ा turbulent है बदल रहा है और आपके product life cycle की या तो initial stage है and very start या end stage है वो decline पे चल रहा है poorly perform कर रही है organization वहाँ यह transformational तरीका बड़ा काम आता है क्योंकि तब हम excitement, vision, intellectual stimulation से लोगों से काम करवा लिया करते हैं motivation से काम करा लेते हैं और लोग अपनी ability से stretch करके काम करते हैं transactional leadership जो दूसरा तरीका है यह generally reward और punishment वाले system पे focus करता है यह system को design इस तरीके से किया जाता है कि एक authority के माध्यम से हम लोगों से काम करवाते हैं अच्छा काम करोगे, पेकेट incentive देंगे, नहीं काम करोगे, नौकरी से निकाल देंगे तो यह एक ज़्यादा फॉर्मलाइज अप्रोच है उसके बाद हमने इस strategy control की बात कहती है इस strategy control एक important function है किसी management का यह core process है किसी management का क्यों? कि यह आपके performance को plant activity के तौर पर बढ़ाने में मदद करता है इसका मुख्य मकसद regulate और check करना है लोगों के event, लोगों के behavior और होने वाले event सभी को यह नियंतरित करता है और कोई भी unwanted tendencies उनको restrain या कर्ब करता है और आपको norms पर रखता है ताकि आप वही काम करें जिसके लिए आपको कहा जाए यहाँ पर हम हर उसी चीज को plant करते हैं जिसका हम result चाते हैं और unplanned banner की चीज़ों को avoid करने की कोशिश करते हैं इस process of control में चार element होते हैं पहले objective of the system आपको पता होना चाहिए mechanism of monitoring and measuring बनाओ compare करो अपने result को actual result के साथ में और इस नई learning को अपने जो है वो आगे वाले कामों में डालो feedback और corrective action का method बनाओ यहाँ तीन प्रकार के control होते हैं organization control और और गरेशन कंट्रोल में तीन प्रकार के control होते हैं operational control, date to day activities, individual के लिए aggregative control, management control, पूरे division function के लिए और strategy control, strategy के लागू होने पर तो हम देख रहे हैं यहाँ तीन प्रकार के control को पहला control है operational control इसका मुख्य जोर individual task के transaction पे होता है जबकि पूरा aggregation या पूरे department और function के लगने वाले को management control कहा करते है operational control में आता है जैसे stock control मतलब stock within set parameter limits होना चाहिए production control मतलब कितना manufacturing करोगे quality control, product की quality किसकी बीच में रहनी चाहिए limits में, cost control हमारी cost as per the standard कितनी होनी चाहिए budgetary control कि हम budgets को exceed न करें management control उसके मुकाबले जो होता है वह aggregative होता है, यह more inclusive होता है पूरी organization या पूरे division या पूरे department पे लगा करता है और उसकी सब units पे भी लगता है यहां basic purpose जो होता है वो है कि चीजों को aggregation में पूरे control के तौर पे, पूरे unit के तौर पे देखा जाए तीसरा strategy control है शेंडल और hofer के शब्दों में strategy control का purpose dual चीजों को satisfied करना है दो चीजों को पहला, क्या strategy जैसी लागू की गई है, वैसी प्लान की गई थी, जड़ा चेक करें और number two क्या result जो हमें strategy को लागू करने से मिले है, उससे हम satisfied है, intended है जनरल यह देखा गया, formulation और implementation की बीच में time gap होता है इसलिए environment बदल जाता है जब तक हम condition लागू करते हैं, तो हमें strategy control से देखने में मदद बिलती है, कि क्या जैसा हमने plan किया था, वैसी strategy लागू हो गई, time gap का उसके उपर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, या time gap आया था, इस्ततियां बदली, लेकिन strategy control लागू था, इसलिए समय का अनुसार उसने अपना आपको परिवर्तित किया, और नहीं strategy यों को लागू करने के तरीकों को adopt करते वे strategy में परिवर्तन किया, ये चीज़ें strategy control में चेक करते हैं, strategy control चार परकार के होते हैं, promises control, मतलब आपकी basic assumption या धारना हैं क्या हैं, अगर तो वो दिल्ली में होता है क्योंकि commuting population बहुत है, बार से लोग खूब travel करके दिल्ली आते हैं, चाहे कहीं से हैं, जैपुर से हैं, हैं, हैधरबाद से हैं, मुंबई से हैं, कहीं से हैं, लखनव से हैं, तो एक systematic approach अपनानी पुड़े गया हमें, promises को चेक करने के लिए, कि वो आज की तारिक में भी valid है या नहीं है, तो यहां basic purpose हमारा डो factors है, पहला external environmental factor को समझ लो, economic factor जैसे inflation, liquidity, interest rate, technology बगर, यह सब चीजे हैं, आज किस assumption का नुसार सही है या नहीं है, दूसरा industry की factor, competitor, supplier, supplier, substitute, यह भी हमें, सही डंग से result दे रहें कि नहीं दे रहें, और हमारी assumption के अनुसार है या नहीं है, अब आपको यह देखना पड़ेगा, कि अगर आपके promises ही गलत है, assumption ही गलत है, तो फिर आपके आगे आने वाले control भी गलत होंगे, next is strategic surveillance, promises control की तरह है, यह unfocused होता है, यह unfocused होता है, वो focused होता है, इसमें हम general monitoring करते हैं, यह uncover करते हैं, un anticipated events को, इसके लिए हम क्या करते हैं, newspaper पढ़ते हैं, magazine पढ़ते हैं, business meetings में जाते हैं, conferences में जाते हैं, इदर उदर लोगों की बाते सुनते हैं, seminar attend करते हैं, इससे कई सारे uncovering information truth हमें पता चलते हैं, जो वैसे पता नहीं चलपाते हैं, तीसरा special alert है, जब कुछ unexpected event अचानक हो जाया करते हैं, जैसे अचानक government के policy में परिवर्थन होना, natural calamity का आना, terrorist attack हो जाना, यह unexpected murder acquisition का हो जाना, तो इस दोरान crisis management team काम करती है, और ऐसी situation को handle करती है, implementation control चौथा है, इसका purpose होता है यह देखना, कि हमारे जो major plan थे, क्या वो सही डंक से हमें result दे रहें कि नहीं दे रहें, जैसा हमने implementation चाहता था, वैसा हुआ है या नहीं हुआ है, यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा, कि दो basic purpose हमारे solve हो जाए, implementation control में, पहला, monitoring the strategic thrust, क्या मुख्य area जो implementation में हमें use करना था, वह उस point पे कर पाए या उस पे readjustment की जरूत पड़ी, और number two milestone review, मतलब क्या हमने छोटे छोटे जो target अचीव करने थे, छे महीने, एक साल, दो साल में, क्या वो समय पे हो पाए, इसके लिएक चितर भी हमने कल आपको बताया था, कि formulation and implementation, overall strategic management कहलाता है, तो हमारे जो strategic control के चार point है, उसमें premises control, formulation, implementation, one and ten दोनों पे लागू होता है, डागराम में आप देख रहे हो, और strategic surveillance भी, formulation पे और implementation दोनों पे लागू होता है, लेकिन आपका special alert control और implementation control केवल, strategic implementation पे लागू होता है, जैसे के आप चितर में देख रहे हो, तो premises control और strategic surveillance, formulation, implementation दोनों स्कतियों पे लागू होता है, लेकिन special alert control और implementation control केवल और केवल strategy implementation पे लागू होता है, इतना आपन पढ़ चुके थे last turn पे और फिर हमने strategic performance measures के बारे में एक basic सी चीज़ बताई थी आपको कि company की किसी भी performance को नापने के लिए कि strategy वहाँ सही डंग से execute हो रही है कि नहीं हो रही है हमें एक method की तलाश है जैसे आपन strategic performance measures कहा करते हैं जो कि basically key indicator से KPI है किसी भी industry के यह strategy implementation के जिससे पता चलता है कि अगर यह parameter मौजूद है तो हम कह सकते है strategy ने सही result दिये जैसे आपके financial ratio आपके favor में employee आप से satisfied है customer आपको अच्छा feedback देता है तो हम यह मान सकते हैं आपका काम ठीक चल रहा है इतना आपने last time पर discuss कर दिया था मैंने overall revise कर दिया है यहां तक किसी को कोई problem है तो बताए वरना मैं इस से आगे चलके आज इस पूरे unit को including all cover करने जा रहा हूँ so any problem up to this पूरा quickly मैंने revise कर दिया आपके सामने तो यह था आपके सामने breathless revision बत्रासर पढ़ाएंगे आप सांस रोक लेंगे तो बच्चे बच्चे ने कहा है no problem no problem no problem तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आपको strategic performance measures को दुबारा एक बार देखते हुए mcq उसके बाद summary चार्ट फिर case scenario और उसके बार descriptive question पढ़ाते हैं तो strategic performance measures इसको short में SPM कहते हैं एक बार फिर से देखें company's performance depends heavily on the execution of strategy company की performance strategy कैसे execute हो रही है उसके रिजल्ट पर निर्भर करती है अगर strategy अच्छे से execute हो गई तो आपकी performance बहुत बढ़ी आएगी आपको above average return मिलेंगे हम कहेंगे कि company ने outperform कर दिया अपने competitor को क्योंकि हमारी है strategy अच्छे से execute हुए executive in a variety of business should explore strategic performance measurement SPM SPM अपने आप में एक method है यह सब इसके keyword है जो मैं गोले बना रहा हूँ यह सारे इसके keyword है जो आप note करते जाना और अपनी अपनी copy में लिखते भी जाना ताकि आपको याद रहे SPM के उपर लिखते बात यह गोले वाले चीजे जने हम keyword कहते हैं यह जरूर आपकी answer में आएं इसी के basis में आपको number मिलेंगे लोग क्या करते हैं पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं फिर इसको अपने शब्दों में explain करते आई से नंबर नहीं देती है आई से नंबर देने का तरीका है कि जो उन्होंने keyword यूज किये हैं उनका प्रयोग आप भी करके अपने sentences बनाओ तो मैं जितने गोले बता रहा हूं आपको पूरे courses के दौरान आज यह हमारे course का 28 लेक्चर है और आज हम finish भी कर रहे हैं इसको roughly करीब करीब 55-60 गंटों के बीच में हमारे यह पूरा course होने जा रहा है मैंने कहा ही था 50-60 गंटे लगेंगे करीब 25-30 लेक्चर लगेंगे तो 28 लेक्चर लगें हमारे को और roughly 55-60 गंटों के बीच में हम इस course को finish कर रहे हैं सब जगे मैंने day 1 से आपको keyword बताएं गोले बना है जिससे पता चलता है कि जो executive थे हमारे जिन्होंने strategy को लागू किया था उनका result जो आ रहा है वो हमारे achievement का अनुसार है या नहीं है SPM helps to eliminate the silos, eliminate the silos यह एक phrase है जिसका मतलब होता है talk about the common goal between the team रोज मर्रा की जिन्दगी में अपने team के साथ बैड़ के क्या goal अचीव करना चाहते हो वो रोज discuss करो ताकि सब लोग एक mindset पे आ जाएं कि हमारी पूरी team का एक ही goal है हमारा mindset एक जासा हो जाए by establishing a common language among all the activities तो हम अगर eliminate silos मतलब common goal के बारे में रोज बात करेंगे तो सब का mindset आज नहीं तो कल एक level पर ले आएंगे strategic performance measures key indicators होते हैं ठीक है that used to track the effectiveness of the strategy and make informed decision तो इनके माध्यम से हम track कर सकते हैं कि हमारी effectiveness कितनी है strategy execution में और साथ साथ में हमारे decision कितने सही और खरे होतरे हैं अगर strategies को align किया जाए अपने goals और objective के साथ में तो हमें अपनी performance को improve करने का मौका मिल सकता है key performance measures और जो indicators होते हैं उनको हम पहले create करते हैं फिर हम select करते हैं फिर हम combine करते है report में और यह बताते हैं कि implementation में इनके current result आया नहीं आया है जैसे financial measures ROI अच्छा होना चाहिए employees fully satisfied होने चाहिए customer हमसे अच्छे जो है वो feedback review देने वाले होने चाहिए यह कुछ हम चीज़े लागू करेंगे clear cause and effect relationship बनाएंगे और KPI carefully आपको design करनी पड़ेगी अब next आता है managing the political aspect of implementing a strategy तो political aspect को सबसे पहले आपको manage करना है people जो involved होते है planning phase में वो दो तरीके के forces से पहले point यह है एक है लो आप ठीक है पहला political aspect की बात हो रही है आपके यहां जितने भी लोग strategy को लागू करने वाले हैं वो दो factor से effect करते हैं एक rational forces या factor जो की openness, communication और self analysis पर depend है दूसरा political forces जो की concern होता है कैसे आप अपनी empire बनाए रख सकते हैं और rivalry को खतम कर सकते हैं तो basically political aspect जो होता है managing the political aspect वो दो चीजों पर depend करता है पहला है rational forces और दूसरा है political forces पहला है rational forces और दूसरा है political forces managing the political aspect में दो चीजों पर ध्यान देना है rational forces और political forces पर rational forces का मतलब होता है आप logical reasoning और thinking से पता लगाओ ये चीज़ ठीक है या नहीं है और political forces में हम देखेंगे कि हमारे ideology हमारे people के ideology सब match खाती हो और हमारा कोई विरोध नहीं करे और उसे लागू करने में हमें दिक्कत ना आए on the other end there may be political force concerned with preserving the empire fostering the internal rivalry urge the knowledge retention selective communication and caution अगर दोनों टेक्नीक आपस में conflict करती है cohesion में नहीं होती है the politically acceptable aspect may end up with explicit strategy while sensitive elements may form an unspoken plan that contains implicit strategy तो अगर दोनों में conflict नहीं है तब तो result आपको मिल जाएगा लेकिन अगर दोनों में conflict हुआ तो कहीं नहीं हमें compromise करना पड़ेगा कुछ चीज़े loudly बोली जाएंगे और की जाएंगी और कुछ चीज़े unsaid rule की तरह से चुप चाप follow कर ली जाएंगी तो basically political aspect को handle करने के लिए हमें rational force को और political force दोनों को manage करना पड़ता है we have to manage these two हमें दोनों को manage करना पड़ेगा political aspect को manage करने के लिए rational forces को और political forces को manage करना पड़ेगा मतलब logic thinking reasoning यह सब चीजों को हमें check करना पड़ेगा और political forces में देखना पड़ेगा कि हमें कोई challenge न करे no challenge from anyone इतना आप लोगों को satisfy रखे बात आई के सब को समझ में is it clear, is it clear, is it clear बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ, बोलो जी हाँ तब ही बोलता न थी बोलो जी है, सब भी ने कहा कोई problem नहीं समझ में आ गया है नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं important question है आपका, मैं वैसे तो समय समय पर बताता रहा हूं पर एक official list भी जारी कर दूँगा जल्दी से तो बहुत सारे types होते हैं, various types होते है strategic performance measures के सबसे पहला होता है financial measures पे check करो अगर financial measures पूरे कर पा रहा है, तो हम कहेंगे कि SPM इसका अच्छा है, financial measures होते हैं जैसे revenue growth, return on investment, ROI, profit and margins अगर ये आपके favor में हैं तो हम कहेंगे financial measures पे हमारी strategy implementation खरी उतरी providing the understanding of the organization financial performance and its ability to generate profit तो अगर आपने revenue growth देख लिया, return on investment चेक कर लिया, profit margin देख लिया, favorable मिले तो हम कहेंगे सब काम ठीक चल रहा है, हमें कई intervene करने की दखल देने की ज़रूद नहीं है, performance is good Second है customer satisfaction measure, customer खुश है या नहीं है, अब customer के measures क्या है customer satisfaction, customer retention, customer loyalty, customer हम से satisfy है, customer बार बार हमारे से चीज़े ले रहा है और customer हमको छोड़ के कहीं नहीं जाता है, loyal है, इसका मतलब क्या है, customer satisfaction measure level पर हम लोग एक दम बिलकुल खरे होते हैं आपके बास जुड़ा हुआ है, आपको छोड़ के नहीं जाता है, तो loyalty भी इसकी check हो जाएगी तीसरा है market measures, market को नापना, आप उसके measures क्या है, market measures है, market share कितना है आपका, customer acquisition कितना है, customer referral कितना है इस सब चीज़े आप यहाँ पर देखा करते हो, इस competitive marketplace में, तो market measures में जाता है, market share कितने हैं, customer acquisition का तरीका क्या है, और उसके बाद customer referrals हमारे कैसे दिये जा रहे हैं, इन चीज़ों के आधार पर हम market को measure करते हैं, market का share कम है कि जादा है, customer acquisition cost कितनी आ रही है, customer द्वारा दिये referrals के द्वारा कितना business हा रहा है, इन सब चीज़ों से हमें competitiveness पता चलती है, कि हम कैसे, customer को अपनी तरफ attract और retain कर पा रहे हैं, next is employee measurement, employee measurement मतले, employee कितना satisfied है आप से, employee का turnover rate आपको छोड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ Employee आपको छोड़ के नहीं जाते है, employee engagement, company के साथ हर काम में जुढ़के काम करना है, तो इसका मतलब company attract कर रही है, retail कर रही है, staff को बनाए रख रही है, staff उसे छोड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ होशおお جए, तुर देंडर ले जाता है दूसरा सीखने समझने में जो हमारा खर्चा होता है वो unrecoverable हो जाता है और दूसरे आदमी को जो हमारा competitor है एक हमारी insight मिलती है दूसरा उसे सीखा सिखाया आदमी मिलता है काम करने के लिए तो हमारा हो जाता है double नुकसान इसलिए employee का measurement बड़ा important है कंपनियों में employee को अपने साथ बनाए रखने के लिए नेक्स्ट है innovation measures आप कितना कितना नया R&D पर काम करते हैं दूसरों के मुकाबले innovation measures such as research and development R&D spending कितनी आपकी patent application कितनी फाइल कि आपने या करने वाले हैं है मतलब यह company तरक्की करेगी क्योंकि इस company में कुछ नया करने की इच्छा शक्ति है वह innovate कर रही है वह creative है वह R&D कर रही है R&D में किस तरीके से में information collect करनी चाहिए जोर लगाना चाहिए नया product बनाना चाहिए funding इखटी करनी चाहिए सब चीजों से जड़ी भी है patent file करने चाहिए यह सब innovation method में आते हैं next है environmental method environmental method में आ जाते है energy consumption कम से कम होना चाहिए waste reduction होना चाहिए carbon emission कम होने चाहिए ये जनम दिया करते हैं कि हम environment को कितना effect कर सकते हैं या environment को कितना sustain करते हैं अगर हम environment को pollute नहीं करते हैं इंवार्मन को खराब और गंदा नहीं कर रहे हैं तो इसी बचत की बदोलत हम लंबे समय तक काम कर पाएंगे और हम लगातर अपने environment को pollute कर रहे हैं खराब कर रहे हैं त सब को oxygen का mask लेके चलना पड़ेगा और ऐसा दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों में fog के दिनों में हो ही गया है हमने देखा है नेक्स्ट साथमा टुवर्ड मोर holistic measure of strategic performance measure आप जानते हैं कोई भी चीज़ जब हम करते हैं तो हमारा एक angle नहीं होता है हम चाहते हैं यह चीज holistic हो holistic का मतलब होता है हर तरीके का benefit हमें मिले तो हर तरीके का benefit मिलने के लिए क्या करना चाहिए development of management thought and practice has persistently pushed the frontier of strategic performance beyond the financial metric केवल पैसे कई फायदा नहीं होना चाहिए thus the triple bottom line framework tbl वड़ा important है tbl framework वो कहता है तीन चीजों पर फायदा होना चाहिए आदमी पीपल को फायदा होना चाहिए कि वो knowledge में enrich करे planetary concern होना चाहिए कि आप वातावरां परियावरां खराब नहीं करो और profitability आपके लगातर बढ़नी चाहिए यह कहलाती है तीन पीज ठीक है इसको कहते है टीबी एल मतलब triple bottom line framework एक है पीपल मतलब आदमी को कुछ ने कुछ नया सीखने को मिलना चाहिए उसमें टीबील framework में और economic prosperity alone quadruple bottom line adds fourth P और वो है spiritual dimension purpose आपका purpose क्या है तो तीन पीज से टीबील बनता है और उसके बाद एक चौथा और आ जाता है जिसको हम कहते हैं purpose इसको और कहते हैं purpose तो एक हो गया people एक हो गया planetary एक हो गया profitability यह तो चलता ही था अब इसमें चौथा और जोड़ यह है अपने purpose आपके मंचा क्या आपका intent क्या आप क्या चीव करना चाहते हो तो यह चार चीजे जो है यह हमार को holistic measure की तरफ ले जाती है ताकि हम बढ़िया काम कर सकें मेर परीद कर रहा हां सर दिल्ली में तो बहुत pollution है बिलकुल बटा इतना pollution है कि आदमी cigarette ना भी पी रह हो तो इस धुए में उसे रोज कई cigarette पीने पड़ जाती है फैफडा खराब हो जाया उसका गुर्दा जिगर सब खराब हो जाया उसका चलिए तो देखिए diagram में people planet profit ये तो थे हमारे तीन पी टीबील की बड़ लाइन उसके साथ हमने जोड़ दिया fourth पी और वो है purpose तो fourth पी हमारा purpose जब इसके साथ जुड़ा है तो अब हमारा काम जो हो गया ना better हो गया है क्योंकि people profit और planet के साथ साथ हम purpose भी solve कर पा रहे हैं तो ये हमारा चौथा पी है जो क्या कर रहा है purpose हमें दे रहा है कि आप ये काम TBL framework का कर क्यो रहे हो बात आई क्या सब को समझ में तो आप देख लो तीन पी वो है people planet और profit और चौथा पी जुड़के है इसमें purpose तो अब होगी है बले बले बाकि सब होगी है थले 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 अब नेक्स आती है इसकी importance क्या है importance of strategic performance measure अगर आप SPM के फाइदे की बात करते हैं इससे फाइदे की बात करते हैं तो आपको समझना होगा what are the essential things for organization for several reasons पहला इससे आपको goal alignment करने मदद मिलती है मतलब पूरी company को एक common चीज समझाने के लिए हमें चाहिए strategic performance measures strategic performance measure help the organization align their strategy with their goals and objective ensuring that they are on track to achieve their desired outcome तो हमें यह ensure करना पड़ेगा कि वो सब चीज़ें अपने track पे चले जिन से हमें चीज़े achieve होनी है अच्छी लगनी है तो goal alignment का सीधा सीधा मतलब यह है कि strategy हमें ऐसी बनानी है जिन से हमारे goal और objective पूरे हो जाए अब वो किन से होंगे इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कौन व्यक्ति हमें ये करने में मदद कर सकता है उसी को हम implementation में कहेंगे मदद करने के लिए सेकेंड है resource allocation resource में आपको पता है manpower machine material money methodology इससे बहुत सारे factors हुआ करते हैं तो strategic performance measure provide the organization with the information they need to make informed decisions such as resource allocation enabling them to prioritize their effort and allocate resources to the area that will have the greatest impact of their performance to resource allocation का मतलब होता है आप informed decision लो कि आपको कौन से शित्र में कौन सा resource लगाना है manpower machine material money आपको लगाना है number 3 continuous improvement होना चाहिए बदा आप improvement रुकना नी चाहिए there should be continuous improvement strategic performance measures provide organization with the framework for continuous improvement enabling them to track their progress will make the adjustment to the improve their performance over a period time clear है तो continuous improvement आना चाहिए progress आनी चाहिए और हम आगे से आगे बढ़ते रहे और पांचमां इंपॉर्टन से external accountability होनी चाहिए strategic performance measure help the organization to demonstrate accountability to stakeholder जिसमें shareholder आ जाता है customer आ जाता है regulatory body आ जाती है by providing clear and transmit picture of the performance तो हम देख रहे हैं importance में हमारे को यहां पे पांच किते reason किनाएग है चार reason किनाएग है we have been given here the four reasons of importance of strategic performance measures पहला goal alignment करने में मदद करता है मतलब आप सबको एक track पे लाता है number two resource allocate करने में मदद करता है कि हम informed decision करते वे लोगों को बताते वे कौन सी चीज को कहा prioritize करना है उसके बारे में बात करते वे allocation करते हैं number three continuous improvement करते रहते हैं बदलते रहते हैं किसी चीज को जब तक वो final नहीं हो जाती और number चार external accountability shareholder customer regulatory body इस सब की जिम्मेदारी आपकी है परफॉर्म करने की ताकि accountability towards the stakeholder पतलब shareholder customer regulatory body शो की जा सके clear है चलिए अब हम आगे है last topic की तरफ choosing the right strategic performance measure हमें सबसे बढ़िया वाला performance measure चुबना है ताकि हमारी strategic execution और implementation के बारे में insight knowledge हमें मिले organization should choose strategic performance measures that are aligned with their goals and objective goal और objective से जुड़ा होना चाहिए they provide relevant and actionable information in selecting the right measure following factor तो हमें क्या करना है strategic performance measure में अपने goals और objective को ऐसा align करना है कि जो जानकर हम से मांगे रही है वो जानकर हम उपलब्त करा है और उसके माध्यम से हम कुछ सवाल भी पूछना चाहेंगे कुछ factors के आधार पर पहला factor हम पूछेंगे इसमें इसकी relevance क्या है data availability कैसी है data quality कैसी है और time liners कैसा है मतलब इस project के तहर हम जो चीज कर रहे है वो कितनी relevant है relevant मतलब measures should be taken which are relevant to the organization goals and objective and provide information that is actionable and meaningful जो हम काम कर रहे है वो हमारे लिए लावदायक होना चीए relevant होना चीए काम का होना चीए दूसरा data availability the measure should be based on data and readily available यह 24 by 7 available होगा which can be collected and analyzed in a timely manner यह आपको अपने time पर decide करके से प्राप करना होगा हमारी तरफ से data 24 by 7 available रहेगा data quality the measure should be based on high quality data जो कि accurate और reliable हो तो आपका basis होना चीए high quality और उसके लिए हम accurate और reliable database वालों को बेजेंगे चौता है data timeliness it is based on the data that is current and up to date enabling the organization to make informed decision in a timely manner हमें क्या करना है समय पर data का decision लेना है current होना चाहिए अप to date होना चाहिए और organization को informed decision लेने में मदद करने वाला होना चाहिए timely manner में करना चाहिए तो right performance measure को आपको चुनना पड़ेगा क्योंकि वही आपको align करेगा आपके goals और objective achievement में यहां कुछ factors है following factors जिसके हम बात कर रहे हैं यह आपको achievement करने में मदद करेंगे पहला information जो आप SPM ले रहे है वो relevant होना चाहिए आपके काम से संबंदित होना चाहिए किसी दूसरे से संबंदित नहीं होना चाहिए number two for example अगर मैं chartered accountancy course के बारे बात कर रहा हूँ तो मैं यहां पे मुझे रेलेवेंसी पर परफॉर्मेंस मैजर करने चाहिए नॉन रेलेवेंट तरीके के परफॉर्मेंस मैजर करने से कोई फायदा नहीं है number two data available होना चाहिए on time 24 by 7 collect हो और फिर उसका उपलब दो जाए तीसरा data की quality high standard की होनी चाहिए accurate or reliable ताकि हमारे decision गलत नहीं जाए और चौता data समय पर उपलब दोना चाहिए current और अप्डूइट रहना चाहिए क्योंकि उसी के basis में हमारे by the way of organization to assess the success of their strategy identify area of the improvement and make informed decision about how to allocate resources and adjust to strategy effective strategic performance measure should be relevant meaningful and easy to understand and should be regulatory lured and updated to ensure the continuous alignment with the organization goals and objective तो खास बात हमारी आ गई, effective जो हमारी होगी, strategic management measure वो हमारे लिए relevant होने चाहिए, meaningful होने चाहिए, easy to understand होने चाहिए और उसके साथ साथ ये ensure करें कि organization के goals और objective भी इससे अचीव हो रहे हैं तो कुल विला के हमने देखा, चार प्रकार के हमारे factors होते हैं वो चार factor क्या है, जितना भी आप काम कर रहे हो और relevant होना चाहिए जितना भी काम कर रहे हो वो एक data की availability 24 by 7 कराता हो data की quality high standard की होनी चाहिए, reliable होनी चाहिए और data timeline ने सुका मतलब होता है, data समय मांगने पर तुरद उपलब दोगा इसके लिए आपको इंतजार नहीं करवाया जाएगा, informed decision लेने के लिए तो यह था हमारा chapter number 5, यह हमने पढ़े थे 3P, TBL में और इसके साथ जुड़ गया है, यह 4th P, that is purpose clear है, clear है, clear है, so this completes our chapter number 5 chapter 5, finish, finish, finish finish